मत्ति रचित सु समाचार अध्याए एक इब्राहिम की संतान दाउद की संतान येशु मसीह की वन्शावली इब्राहिम से इसहाक उत्पन हुआ इसहाक से याकूब उत्पन हुआ और याकूब से यहूदा और उसके भाई उत्पन हुए यहूदा से फिरिस और यहूदा और तामार से जोरह उत्पन हुए फिरिस से हिस्रोन उत्पन हुआ और हिस्रोन से राम उत्पन हुआ राम से अम्मी नादाब उत्पन हुआ और अम्मी नादाब से नहशोन और नहशोन से सल्मोन उत्पन हुआ सल्मोन और राहब से बोज उत्पन हुआ बोज और रूट से उबेद उत्पन हुआ और उबेद से यिशे उत्पन हुआ यिशय से दाउद राजा उत्पन हुआ दाउद से सुलेमान उस स्त्री से उत्पन हुआ जो पहले उरियाह की पत्नी थी सुलेमान से रहबाम उत्पन हुआ और रहबाम से अभियाह उत्पन हुआ और अभियाह से आसा उत्पन हुआ आसा से यहुशाफात उत्पन हुआ और यहुशाफात से योराम उत्पन हुआ और योराम से उज्जियाह उत्पन हुआ उज्जियाह से योताम उत्पन हुआ और योताम से आहाज उत्पन हुआ और आहाज से हिजकिया उत्पन हुआ और योशिया उत्पन हुआ और बंदी होकर बाबूल जाने के समय में योशिया से यकुन्या और उसके भाई उत्पन हुए बंदी होकर बाबुल पहुँचाए जाने के बाद, यकुन्या से शालतियल उत्पन्न हुआ, और शालतियल से जरुब बाबिल उत्पन्न हुआ, जरुब बाबिल से अभिहूद उत्पन्न हुआ, और अभिहूद से इल्याकीम उत्पन्न हुआ, और इल्याकीम से अजोर उत्पन्न हुआ, अजोर से सदोक उत्पन्न हुआ, और सदोक से अखीम उत्पन्न हुआ, और अखीम से इलिहूद उत्पन्न हुआ, इलिहूद से इलियाजार उत्पन्न हुआ, और इलियाजार से मत्तान उत्पन्न हुआ, और मत्तान से याकूब उत उत्पन्न हुआ जो मर्यम का पती था जिस से यीशु जो मसीह कहलाता है उत्पन्न हुआ इबरहीम से दाउद तक सब चौधे पीड़ी हुई और दाउद से बाबुल को बंदी होकर पहुँचाए जाने तक चौधे पीड़ी और बंदी होकर बाबुल को पहुचाए जाने के समय से लेकर मसीह तक चौधे पीड़ी हुई अब यीशु मसीह का जन्म इस प्रकार से हुआ जब उसकी माता मर्यम की मंगनी यूसुफ के साथ हो गई तो उनके इकठा होने से पहले वो पवित्र आत्मा की और से गर्भवती पाई गई सो उसके पती यूसुफ ने जो धर्मी था और उसे बदनाम करना नहीं चाहता था उसे चुपके से त्याग देने का विचार किया जब वो इन बातों की सोच ही में था तो प्रभू का स्वर्ग दूत उसे स्वपन में दिखाई दे कर कहने लग क्योंकि जो उसके गर में है वो बवित्र आत्मा की ओर से है वो पुत्र जनेगी और तुम उसका नाम ये शुर रखना क्योंकि वो अपने लोगों का उनके पापों से उद्दार करेगा ये सब कुछ इसलिए हुआ कि जो वचन प्रभू ने भविश्वत द्वक्ता के द्वारा कहा था वो पूरा हो कि देखो एक कुमारी गर्धवती होगी और एक पुत्र जनेगी और उसका नाम इमानुवेल रखा जाएगा जिसका अर्थ ये है परमेश्वर हमारे सार सो यूसुफ नीन से जाग कर प्रभू के दूत की आज्या अनुसार अपनी पत्नी को अपने यहां ले आया और जब तक वो पुत्र न जनी तब तक वो उसके पास न गया और उसने उसका नाम येश्वर रखा अध्याए दो हेरो देस राजा के दिनों में जब यहूदिया के बैतल हम में यीशू का जन्म हुआ तो देखो पूर्व से कई जियोतिशी यरूशलेम में आकर पूछने लगे यहूदियों का राजा जिसका जनम हुआ है कहा है क्योंकि हमने पूरव में उसका तारा देखा है और उसको प्रणाम करने आये है ये सुनकर हेरोदेश राजा और उसके साथ सारा यरुशलेम खबरा गया और उसने लोगों के सब महायाजकों और शास्तियों को इकठा करके उनसे पूछा मसीही का जन्म कहा होना चाहिए उन्होंने उससे कहा यहुदिया के बैतलहम में क्योंकि भविश्य द्वक्ता के द्वारा यू लिखा गया है हे बैतलहम जो यहुदा के देश में है तु किसी रीती से यहुदा के अधिकारियों में सबसे छोटा नहीं क्योंकि तुझ में से एक अधिपती निकलेगा जो मेरी प्रजा इस्राइल की रखवाली करेगा तब हेरो देश ने जियोतिशियों को चुपके से बुला कर उनसे पूछा तारा ठीक किस समय दिखाई दिया था और उसने यह कहकर उन्हें बैतलहम भेजा कि जाकर उस बालक के विशे में ठेक ठेक मालूम करो और जब वो मिल जाए तो मुझे समाचार दो कि मैं भी आकर उसको प्रणाम करूँ वे राजा की बात सुनकर चले गए और देखो जो तारा उन्होंने पूर्व में देखा था वो उनके आगे आगे चला और जहां बालक था उस जगा के ऊपर पहुँचकर ठेहर गया उस तारे को देखकर वे अती आनन्दित हुए और उस घर में पहुँचकर उस बालक को उसकी माता मर्यम के साथ देखा और मूँ के बल गिरकर उसे प्रणाम किया और अपना अपना थैला खोलकर उसको सोना लोबान और गंधरस की भीट चड़ाए तब स्वप्न में ये चिताउनी पाकर कि हेरो देश के पास फिर न जाना वे दूसरे मार्ग से होकर अपने देश को चले गए उनके चले जाने के बाद प्रभू के एक दूत ने स्वप्न में यूसुफ को दिखाई दे कर कहा उट उस बालक को और उसकी माता को लेकर मिस्र देश को भाग जा जब तक मैं तुझ से ना कहूं तब तक वही रहना क्योंकि हेरो देश इस बालक को ढूंने पर है कि उसे मरवा डाले वो रात ही को उठकर बालक और उसकी माता को लेकर मिस्र को चल दिया हेरो देश के मरने तक वो वही रहा इसलिए कि वो वचन जो प्रभू ने भविश्व द्वक्ता के द्वारा कहा था कि मैंने अपने पुत्र को मिस्र से बुलाया पूरा हो जब हेरो देश ने देखा कि जियोतिशियों ने उसके साथ ठटा किया है तब वो क्रोज से भर गया और लोगों को भेज कर जियोतिशियों से ठीक ठीक पूछे हुए समय के अनुसार बैतल हम और उसके आसपास के सब लड़कों को जो दो वर्ष के वो उससे छोटे थे मरवा डाला तब जो वचन यिर्मियाह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था पूरा हुआ के रामाह में एक करुण नाद सुनाई दिया रोना और बड़ा विला राहेल अपने बालकों के लिए रो रही थी और शान्त होना न चाहती थी क्योंकि वे हैं नहीं हेरो देश के मरने के बाद प्रभु के दूत ने मिस्र में यूसुफ को सुप्न में दिखाई दे कर कहा कि जो बालक के पार लेना चाहते थी वे मर गए वो उठा और बालक और उसकी माता को साथ लेकर इस्राइल के देश में आया परन्तु ये सुनकर कि अर्खिला उस अपने पिता हेरो देश की जगा यहूदिया पर राज्य कर रहा है वहां जाने से डरा और सुप्न में चिताउनी पाकर गलेल देश में चला गया वो नासरत नाम नगर में चाबसा कि वो वचन पूरा हो जो भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा कहा गया था कि वो नासरी कहलाएगा अध्याय टीन उन दिनों में युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला आकर यहूदिया के जंगल में ये प्रचार करने लगा मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकाट आ गया है ये वही है जिसकी चर्चा यशा यह भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा की गई थी कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो उसकी सडकें सीधी करो ये युहन्ना उंट के रोम का वस्त्र पहने था और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे हुए था उसका भोजन टिड्डियां और बनमधु था तब यरूशलेम के और सारे यहूदिया के और यर्दन के आसपास के सारे देश के लोग उसके पास निकलाए और अपने अपने पापों को मानकर यर्दन नदी में उससे बब्तिस्मा लिया जब उसने बहुतेरे फरीसियों और सदूकियों को बब्तिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा कि हे साप के बच्चो तुम्हें किसने जता दिया के आने वाले क्रोध से भागो मन फिराओ के योग के फल लाओ अपने अपने मन में ये ना सोचो कि हमारा पिता इब्राहीम है क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ परमेश्वर इन पत्थरों से इब्राहीम के लिए संतान उत्पन कर सकता है अब कुलहडा पेडों की जड़ पर रखा हुआ है इसलिए जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में जोका जाता है मैं तो पानी से तुम्हें मन फिराओ का बप्तिस्मा देता हूँ परंतु जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे अधिक शक्तिशाली है मैं उसकी जूती उठाने के योग्य नहीं वो तुम्हें पवित्र आत्मा और आग से बप्तिस्मा देगा उसका सूप उसके हाथ में है वो अपना खलिहान अच्छी रीती से साफ करेगा और अपने ग्यों को तो खत्ते में कठा करेगा परंतु भूसी को उस आग में जलाएगा जो बुझने की नहीं उस समय येशु गलील से यर्दन के किनारे पर युहन्ना के पास उससे बप्तिस्मा लेने आया परंतु युहन्ना ये कहकर उसे रोखने लगा कि मुझे तेरी हाथ से बप्तिस्मा लेने की आवशकता है और तू मेरी पास आया है येशु ने उसको यह उत्तर दिया अभी तो ऐसा ही होने दे क्योंकि हमें इसी रीती से सब धार्मिक्ता को पूरा करना उचित है उसने उनकी बात मान ली और येशु बप्तिस्मा लेकर तुरंत पानी से उपर आया और देखो उसके लिए आगाश खुल गया और उसने परमेश्वर की आत्मा को कबूतर की नाई उतरते और अपने उपर आते देखा और ये आगाश्वानी हुई ये वेरा प्रिकुत्र है जिससे में अध्यंत प्रसन्न हूँ अध्याय चार तब परखने वाले ने पास आकर उससे कहा यदि तु परमेश्वर का पुत्र है तो कह दे कि ये पथर रोठिया बन जाए उसने उतर दिया लिखा है कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं परन्तु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा तब इबलीस उसे पवित्र नगर में ले गया और मंदिर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदी तो परमेश्वर का पुत्र है तो अपने आपको नीचे गिरा दे क्योंकि लिखा है कि वो तेरे विश्य में अपने स्वर्गदूतों को आज्या देगा और वे तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे येश्यो ने उससे कहा ये भी लिखा है कि तू परभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न कर फिर शैतान उसे एक बहुत उचे पहाड पर ले गया और सारे जगत के राज्य और उनका विभव दिखा कर उससे कहा यदि दू गिर कर मुझे प्रणाम कर तो मैं यह साब कुछ तुझे दे दूँगा तब येश्यो ने उससे कहा ये शैतान दूर हो जा क्योंकि लिखा है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपास न कर तब शैतान उसके पास से जला गया और देखो स्वर्ग दूद आकर उसकी सेवा करने लगे जब उसने ये सुना कि युहन्ना पकडवा दिया गया तो वो गलील को चला गया वो नासरत को छोड़कर कफर नहूम में जो जील के किनारे जबूलून और नप्ताली के देश में है जाकर रहने लगा कि जो यशाय यह बविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो जबूलून और नप्ताली के देश जील के मार्क से यर्दन के पार अन्य जातियों का गली जो लोग अंधकार में बैठे थे उन्होंने बड़ी जोती देखी और जो मृत्यू के देश और छाया में बैठे थे उन पर जोती चम्ती उस समय से हीशू ने प्रचार करना और ये कहना अरंप किया पन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है उसने गलील की जील के किनारे फिरते हुए दो भाईयों अर्थात शमावन को जो पतरस कहलाता है और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा वे मच्वे थे उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ मैं तुमको मनुष्यों के मच्वे बनाऊंगा वे तुरंत जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिये और वहां से आगे बढ़कर उसने और दो भाईयों अर्थात जब्दी के पुत्र याकूब और उसके भाई युहन्ना को अपने पिता जब्दी के साथ नाव पर अपने जालों को सुधारते देखा उन्हें भी बुल पाया वे तुरंत नाव और अपने पिता को छोड़कर उसके पीछे हो लिये यूशू सारे गलील में फिरता हुआ उनकी सभाव में उपदेश करता और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता और लोगों की हर प्रकार की बीमारी और दुर्बलता को दूर करता रहा सारे सूर्या में उसका यश फैल गया और लोग सब बीमारों को जो नाना प्रकार की बीमारियों और दुखों में पड़े हुए थे और जिन में दुश्ट आत्माई थी और निर्गी वालों और जोले के मारे हों को उसके पास लाए और उसने उन्हें चंगा किया और गलील और दिकापुलिस और यरुशलेम और यहूदिया से और यर्दन के पार से भीड की भीड उसके पीछे हो ली अध्याए पांच वो इस भीड को देखकर पहाड पर चड़ गया और जब बैठ गया तो उसके चेले उसके पास आये और वो अपना मुख खोल कर उन्हें ये उपदेश देने लगा धन्य हैं वे जो मन के दीन हैं क्योंकि स्वर्क का राज्य उन्हीं का है धन्य हैं वे जो शोक करते हैं क्योंकि वे शांती पाएंगे धन्य हैं वे जो नम्र हैं क्योंकि वे प्रित्वी के अधिकारी होंगे धन्य हैं वे जो धर्म के भूके और प्यासे हैं क्योंकि वे त्रिप्त किये जाएंगे धन्य हैं वे जो दयावंत हैं क्योंकि उन पर दया की जाएगी धन्य हैं वे जिनके मन शुद्ध हैं क्योंकि वे परमेश्वर को देखेंगे धन्य हैं वे जो मेल कराने वाले हैं क्योंकि वे परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे धन्य हैं वे जो धर्म के कारण सताए जाते हैं क्योंकि स्वर्क का राज्य उन्हीं का है धन्य हो तुम जब मनुष्य मेरे कारण तुम्हारी निंदा करें और सताएं और जूट बोल बोल कर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बाते कहें अहनन्दित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है इसलिए कि उन्होंने उन भविश्य द्वक्ताओं को जो तुम से पहले थे इसी रीती से सताया था तुम पृत्वी के नमक हो परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए तो वो फिर किस वस्तु से नमकीन किया जाएगा फिर वो किसी काम का नहीं केवल इसके की बाहर फैंका जाए और मनुश्यों के पैरों तले रौदा जाए तुम जगत की जोती हो जो नगर पहाड पर बसा हुआ है वो छिप नहीं सकता और लोग दिया जलाकर पैमाने के नीचे नहीं परन्तु दीवट पर रखते हैं तब उससे घर के सब लोगों को प्रकाश पहुशता है उसी प्रकार तुम्हारा उजियाला मनुश्यों के सामने चमके कि वे तुम्हारे भले कामों को देख कर तुम्हारे पिता की जो स्वर्ग में हैं बढ़ाई करें ये ना समझो कि मैं व्यवस्था या भविश्य द्वक्ताओं की पुस्तकों को लोब करने आया हूँ लोब करने नहीं परन्तु पूरा करने आया हूँ क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जब तक आकाश और पृत्वी तल न जाएं, तब तक व्यवस्ता से एक मात्रा या एक बिंदू भी बिना पूरा हुए नहीं टलेगा, इसलिए जो कोई इन छोटी से छोटी आग्याओं में से किसी एक को तोड़े और वैसा ही लोगों को सिखाए, वो स्वर्क के राज्य से सबसे छोटा कहलाएगा, परंतु जो कोई उनका पालन करेगा और उन्हें सिखाएगा, वही स्वर्क के राज्य में महान कहलाएगा, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, यदि तुम्हारी धार्मिक्ता, शास्त्रियों और फरीसियों की पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था हत्या न करना और जो कोई हत्या करे वो कचहरी में दंड के योग्य होगा परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ जो कोई अपने भाई पर क्रोध करे वो कचहरी में दंड के योग्य होगा और जो कोई अपने भाई को निकम्मा कहे वो माहसवा में दंड के योग्य होगा जो कोई कहे अरे मूर्क वो नर्क की आग के दंड के योग्य होगा इसलिए यदि तू अपनी भेंट वेदी पर लाए और वहां तू स्मरण करे कि तेरे भाई के मन में तेरी ओर से कुछ विरोध है तो अपनी भेंट वहीं वेदी के सामने छोड़ दे जाकर पहले अपने भाई से मेल कर तब आकर अपनी भेंट चड़ा जब तक तू अपने मुद्दई के साथ मारग ही में है उससे शिग्र मेल कर ले कहीं ऐसा ना हो कि मुद्दई तुझे हाकिम को सौपे और हाकिम तुझे सिपाई को सौप दे और तू बंदी ग्रह में डाल जाए मैं तुझसे सच कहता हूं जब तक तु कौडी-कौडी भर न दे तब तक वहां से छूटने न पाएगा तुम सुन चुके हो कहा गया था व्यभिचार न करना परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूं यदि कोई किसी स्त्री पर कूद्रिष्टी डाले वो अपने मन में उ ति चुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर फैंक दे क्योंकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए और यदि तेरा दाहिना हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसको काट कर फैंक दे योकि तेरे लिए यही भला है कि तेरे अंगों में से एक नाश हो जाए और तेरा सारा शरीर नरक में न डाला जाए ये भी कहा गया था जो कोई अपनी पत्नी को त्याग दे तो उसे त्याग पत्र दे परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई अपनी पत्नी को व्यभिचार के सिवा किसी और कारण से छोड़े तो वो उससे व्यविचार करवाता है और जो कोई उस त्यागी हुई से ब्याह करे वो व्यविचार करता है फिर तुम सुन चुके हो कि पूर्वकाल के लोगों से कहा गया था जूटी शपत न खाना परंतु प्रभु के लिए अपनी शपत को पूरी करना परंतु मैं तुम से ये कहता हूँ कभी शपत न खाना ना तो स्वर्ख की क्योंकि वो परमेश्वर का सिंगहासन है न धर्ती की क्योंकि वो उसके पावों की चौकी है ना यरुशलेम की क्योंकि वो महराजा का नगर है अपने सिर्की भी शपत न खाना प्योंकि तू एक बाल को भी न उजला न काला कर सकता है तुम्हारी बात हा की हा या नहीं की नहीं हो जो कुछ इससे अधिक होता है वो बुराई से होता है तुम सुन चुके हो कहा गया था आँख के बदले आँख और दान्थ के बदले दान्थ परन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ, बुरे का सामना न करना, परन्तु यदि कोई तेरे दाहिने गाल पर ठपड मारे, उसकी ओर दूसरा भी फेर दे, और यदि कोई तुझ पर नालिश करके तेरा कुर्ता लेना चाहे, तो उसे दोहर भी ले लेने दे, जो कोई तुझे कोस भर बेगार में ले जाए, उसके साथ दो कोस चला जा, जो कोई तुझ से मांगे, उसे दे, और जो तुझ से उधार लेना चाहे, उससे मुह न मोड़, तुम सुन चुके हो, कहा गया था, अपने पडोसी से प्रेम रखना, और अपने बैरी से बैर, बरन्तु मैं तुमसे ये कहता हूँ, अपने बैरियों से प्रेम रखो, और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो, जिससे तुम अपने स्वर्ग्य पिता की संतान ठहरोगे, क्योंकि वो भलों और बुरों दोनों पर अपना सूर्य उदे करता है, और धर्मियों और अधर्मियों दोनों उपर मेह बरसाता है, क्योंकि यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों ही से प्रेम रखो, तो तुमारे लिए क्या फल होगा, क्या महसूल लेने वाले भी ऐसा ही नहीं करते, और यदि तुम केवल अपने भाईयों ही को नमस्कार करो, तो कौन सा बड़ा काम करते हो, क्या अ तुम्हारा स्वर्ग्य पिता सिद्ध है, सावधान रहो, तुम मनुष्यों को दिखाने के लिए अपने धर्म के काम न करो, नहीं तो अपने स्वर्ग्य पिता से कुछ भी फल न पाओगे, इसलिए जब तु दान करे, तो अपने आगे तुर ही ना बजवा, जैसा कपटी सभाओं और गलियों में करते हैं, कि लोग उनकी बढ़ाई करें, मैं तुम से सच कहता हूँ, वे अपना फल पाचुके, जब तु दान करें, तो जो तेरा दाहिना हाथ करता है, उसे तेरा बाया हाथ न जानने पाए, कि तेरा दान गुपत रहे, और तब तेरा पिता जो गुपत में देखता है, तुझे प्रतिफल देगा, और जब तू प्रार्थना करे, तो कप्टियों के समान न हो, क्योंकि लोगों को दिखाने के लिए सभाओं में और सडकों के मोडों पर खड़े होकर प्रार्थना करना उनको अच्छा लगता है। मैं तुमसे सच कहता हूँ, वे अपना प्रतिफल पा चुके, परन्तु जब तू प्रार्थना करे, तो अपनी कोठरी में जा और द्वार बंद करके अपने पिता से जो गुप्त में हैं प्रार्थना कर, और तब तेरा पिता जो गुप्त में देखता है, तुझे प्रतिफल प्रार्थना करते समें अन्य जातियों की नाई बकबक ना करो, क्योंकि वे समझते हैं कि उनके बहुत बोलने से उनकी सुनी जाएगी, तुम उनकी नाई न बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है, कि तुम्हारी क्या आवशक्ता है, So, तुम इस रीती से प्रार्थना किया करो हे हमारे पिता तू जो स्वर्ग में है तेरा नाम पवित्र माना जाए तेरा राज्य आये तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में पूरी होती है वैसी ही पृटवी पर भी हो हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है वैसी ही तू हमारे अपराधों को भी क्षमा कर और हमें परिक्षा में नला परंतु बुराई से बचा क्योंकि राज्य पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं आवीन क्योंकि यदि तुम मनुश्यों के अपराध क्षमा करोगे तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हें क्षमा करेगा और यदि तुम मनुश्यों के अपराध क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी तुम्हारे अपराध क्षमा न करेगा जब तुम उपवास करो तो कप्टियों की नाई तुम्हारे मुह पर उदासी न चाही रहे क्योंकि वे अपना मुहु बनाए रहते हैं कि लोग उन्हें उपवासी जाने मैं तुमसे सच कहता हूँ वे अपना प्रतिफल पा चुके परंतु जब तू उपवास करे तो अपने सिर पर तेल मल और मुह धो कि लोग नहीं परंतु तेरा पिता जो गुप्त में है तुझे उपवासी जाने इस दशा में तेरा पिता जो गुप्त में देखता है तुझे प्रतिफल देगा अपने लिए प्रत्वी पर धन इकठा न करो जहां कीडा और काई बिगाडते हैं और जहां चोर सेंद लगाते और चुराते हैं अपने लिए स्वर्ग में धन इकठा करो जहां ना तो कीडा और ना काई बिगाडते हैं और जहां चोर न सेंद लगाते ना चुराते हैं क्योंकि जहां तेरा धन है, वहां तेरा मन भी लगा रहेगा, शरीर का दिया आँख है, यदि तेरी आँख निर्मल हो, तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला होगा, परन्तु यदि तेरी आँख बुरी हो, तो तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा, इस कारण वो उजियाला जो तुझ में है, यदि अंधकार हो तो वो अंधकार कैसा बड़ा होगा, कोई मनुष्य दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता, क्योंकि वो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा, वो एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुझ जानेगा, तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते मैं तुम से कहता हूँ अपने प्राण के लिए ये चिंता न करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे और ना अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे क्या भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर नहीं आकाश के पक्षियों को देखो वे ना बोते हैं न काटते हैं और ना खत्तों में बटोरते हैं तो भी तुम्हारा स्वर्ग्य पिता उनको खिलाता है क्या तुम उनसे अधिक मुल्ले नहीं रखते तुम में कौन है जो चिंता करके अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है और वस्त्र के लिए क्यों चिंता करते हो जंगली सोसनों पर ध्यान करो वे कैसे बढ़ते हैं वे ना तो परिश्रम करते न कातते हैं तो भी मैं तुम से कहता हूँ कि सुलेमान भी अपने सारे विभव में उन में से किसी के समान वस्त्र पहने हुए न था इसलिए जब परमेश्वर मैदान की खास को जो आज है और कल भाड में जोंकी जाएगी ऐसा वस्त्र पहनाता है तो हे अल्प विश्वासियो तुम को वो क्यों कर न पहनाएगा इसलिए तुम चिंता करके ये न कहना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे क्योंकी अन्य जाती इन सब वस्तूओं की खोज में रहते हैं और तुम्हारा स्वर्ग्य पिता जानता है कि तुम्हें ये सब वस्तूओं चाहिएं इसलिए पहले तुम उसके राज्य और धर्म की खोज करो तो ये सब वस्तूओं भी तुम्हें मिल जाएंगी सो कल के लिए चिंता न करो क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा आज के लिए आज ही का दुख बहुत है अध्याय साथ दोश मत लगाओ कि तुम पर भी दोश न लगाया जाए क्योंकि जिस प्रकार तुम दोश लगाते हो उसी प्रकार तुम पर भी दोश लगाया जाएगा और जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुमारे लिए भी नापा जाएगा तू क्यू अपने भाई की आख के तिनके को देखता है और अपनी आख का लठा तुझे नहीं सूजता जब तेरी ही आख में लठा है तो तू अपने भाई से कैसे कह सकता है ला मैं तेरी आख से तिनका निकाल दूँ हे कप्टी पहले अपनी आख में से लठा निकाल ले तब तू अपने भाई की आख का तिनका भली भांती देख कर निकाल सकेगा पवित्र वस्तु कुट्टों को न दो और अपने मोती सुवरों के आगे मत डालो ऐसा न हो कि वे उन्हें पावों तले रौंदें और पलट कर तुमको फाड डालें मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा धूंडो तो तुम पाओगे खट खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है जो ढूंडता है वो पाता है और जो खट खटाता है उसके लिए खोला जाएगा तुम मेंसे ऐसा कौन मनुष्य है कि यदि उसका पुत्र उससे रोटी मांगे तो वो उससे पत्थर दे वो मचली मांगे तो वो उससे साप दे सो जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी वस्तु में देना जानते हो तो तुम्हारा स्वर्गिय पिता अपने मांगने वालों को अच्छी वस्तु में क्यों न देगा इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो, कि मनुष्य तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसाही करो, क्योंकि व्यवस्था और भविश्य द्वक्ताओं की शिक्षा यही है सकेत भाटक से प्रवेश करो, क्योंकि चोड़ा है, वो भाटक और चाकल है, वो मार्ग जो विनाश को पहुचाता है, और बहुतेरे हैं, जो उससे प्रवेश करते हैं, क्योंकि सकेत है वो भाटक और सकरा है वो मार्ग जो जीवन को पहुँचाता है और थोड़े हैं जो उसे पाते हैं जूटे भविश्य द्वक्ताओं से सावधान रहो जो भेडों के भेश में तुम्हारे पास आते हैं परंतु अंतर में फारने वाले भेडिये हैं उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे क्या लोग जाडियों से अंगूर या उट कटारों से अंजीर तोड़ते हैं इसी प्रकार हर एक अच्छा पेड अच्छा फल लाता है और निकम्मा पेड बुरा फल लाता है अच्छा पेड बुरा फल नहीं ला सकता और ननिकम्मा पेड अच्छा ला सकता है जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाता है सो उनके फलों से तुम उन्हें पहचान लोगे जो मुझे हे प्रभु हे प्रभु कहता है उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा परन्तु वही जो मेरे स्वर्गिय पिता की च्छा पर चलता है उस दिन बहु तेरे मुझसे कहेंगे हे प्रभू, हे प्रभू, क्या हमने तेरे नाम से भविश्य द्वानी नहीं की और तेरे नाम से दुष्टात्माओं को नहीं निकाला और तेरे नाम से बहुत अचम्भे के काम नहीं किये तब मैं उनसे खुल कर कह दूँगा कुकर्म करने वालो मेरे पास से चले जाओ। इसलिए जो कोई मेरी ये बाते सुनकर उन्हें मानता है वो उस बुद्धिमान मनुष्य की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर चट्टान पर बनाया और मेह बरसा और बाड़े आई और आधिया चली और उस घर पर टक्करे परंतु वो नहीं गिरा क्योंकि उसकी नेव चट्टान पर डाली गई थी। परंतु जो कोई मेरी ये बाते सुनता है और उन्हें पर नहीं चलता वो उस निर्बुद्धी मनुष्य की नाई ठहरेगा जिसने अपना घर पालू पर बनाया और मेह बरसा और बाड़े आई और आधिया चली और उस घर पर टक्करे लगी और वो गिर कर सत्या नाश हो गया। जब हीशुष ये बातें कह चुका तो ऐसा हुआ कि भीड उसके उपदेश से चकित हुई क्योंकि वो उनके शास्त्रियों के समान नहीं परंतु अधिकारी की नाई उन्हें उपदेश द अध्याय आठ जब वो उस पहार से उत्रा तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और देखो एक कोड़ी ने पार्स आकर उसे प्रणाम किया और कहा हे प्रभु यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है यीशु ने हाथ बढ़ा कर उसे चुआ और कहा मैं चाहता हूँ तू शुद्ध हो जा और तुरंत वो कोड़ से शुद्ध हो गया यीशु ने उससे कहा देख किसी से न कहना परंतु जाकर अपने आपको याज को दिखला और जो चड़ावा मूसा ने ठहराया है उसे चड़ा ताकि उनके लिए गवाही हो और जब वो कफर नहूम में आया तो एक सूबेदार ने उसके पास आकर उससे बिनती की कि हे प्रभू मेरा सेवग घर में जोले का मारा बहुत दुखी पड़ा है उसने उससे कहा मैं आकर उसे चंगा करूँगा सूबेदार ने उत्तर दिया कि हे प्रभू मैं इस योगे नहीं कि तु मेरी छत के तले आए पर केवर मुख से कह दे तो मेरा सेवग चंगा हो जाएगा क्योंकि मैं भी पराधीन मनिश हूँ और सिपाई मेरे हाथ में हैं जब एक से कहता हूँ जा तो जाता है और दूसरे को आ तो वो आता है और अपने दास से कहता हूँ ये कर तो वो करता है ये सुनकर येशु ने अचंपा किया और जो उसके पीछे आ रहे थे उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ मैंने इसराइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया मैं तुमसे ये भी कहता हूँ कि बहुतेरे पूर्व और पश्चिम से जाकर इबराहिम और इसहाक और याकूब के साथ स्वर्क के राज्य में बैठेंगे परन्तु राज्य के संतान बाहर अंध्यारे में डाल दिये जाएंगे वहां रोना और दांत पीसना होगा येशु ने तब सूबेदार से कहा जा जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेर जाका हो गया और येशु ने पतरस के घर में आकर उसकी सास को ज्वर में पड़ी देखा उसने उसका हाथ चुआ और उसका ज्वर उतर गया और वो उठकर उसकी सेवा करने लगी जब संत्या हुई तब वो उसके पास बहुत से लोगों को लाए जिनमें दुश्ट आत्मा प्रविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो उसने आप हमारी दुर्बलताओं को ले लिया और हमारी बीमारियों को उठा लिया यीशू ने अपने चारों ओर एक बड़ी भीड देखकर उस पार जाने की आज्या दी और एक शास्त्री ने पास आकर उससे कहा हे गुरू जहां कहीं तु जाएगा मैं तेरे पीछे पीछे हो लूँगा यीशू ने उससे कहा लोमडियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं परन्तु मनुष्य के पुत्र के लिए सिरधरने की भी जगा नहीं है एक और चेले ने उससे कहा हे प्रभू मुझे जाने दे कि पहले अपने पिता को गाड़ दू यीशू ने उससे कहा तू मेरे पीछे हो ले और मुर्दों को अपने मुर्दे गाड़ने दे जब वो नाव पर चड़ा तो उसके चेले उसके पीछे हो लिए और देखो जील में एक ऐसा बड़ा दूफान उठा कि नाव लहरों से ठपने लगी और वो सो रहा था तब उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा ए प्रभू हमें बचा हम नाश हुए जाते हैं उसने उनसे कहा हे अल्प विश्वासियों क्यों डरते हो तब उसने उठकर आंधी और पानी को डाटा और सब शान्त हो गया और लोग अचमभा करके कहने लगे की आज्या मानते हैं जब वो उस पार गद्रेनियों के देश में पहुंचा तो दो मनुष्य जिन में दुश्ट आत्माएं थी कबरों से निकलते हुए उसे मिले वो इतने प्रचंड थे कि कोई उस मार्ग से जा नहीं सकता था और देखो उन्होंने चिल्ला कर कहा उनसे कुछ दूर बहुत से सुरों का एक जुंड चर रहा था दुश्ट आत्माओं ने उससे ये कहकर बिनती की कि यदि तू हमें निकलता है तो सुरों के जुंड में बेज दे उसने उनसे कहा जाओ वे निकलकर सुरों में बैठ गए और देखो सारा जुंड कडाडे पर से जपट कर पानी में जागिरा और डूब मरा जरवाहे भागे और नगर में जाकर ये सब बातें और जिन में दुश्ट आत्माएं थी उनका सारा हाल सुनाया और देखो सारे नगर के लोग येशु से भेंट करने को निकल आए और उसे देखकर बिनती की हमारे सिवानों से पाहर निकल चाए अध्याय नौ फिर वो नाव पर चढ़कर पार गया और अपने नगर में आया और देखो कई लोग एक जोले के मारे हुए को खाट पर रख कर उसके पास लाए येशु ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुत्र धाडस बान तेरे पाप ख्षमा हुए और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा के ये तो परमेश्वर की निंदा करता है येशु ने उनके मन की बाते मालूम करके कहा तुम लोग अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कहना कि उठ और चल फिर परंतु ये इसलिए है कि तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को प्रिथ्वी पर पाप ख्षमा करने का अधिकार है उसने जोले के मारे हुए से कहा उठ अपनी खाट उठा और अपने घर चला जा वो उठकर अपने घर चला गया लोग ये देखकर डर गए और परमेश्वर की महिमा करने लगे जिसने मनुष्यों को ऐसा अधिकार दिया है वहां से आगे बढ़कर येशू ने मत्ती नाम एक मनुष्य को महसूल की चौकी पर बैठा देखा उसने उससे कहा मेरे पीछे हो ले वह उठकर उसके पीछे हो लिया और जब वह घर में भोजन करने के लिए बैठा तो बहुतेरे महसूल लेने वाले और पापी आकर येशू और उसके चेलों के साथ खाने बैठे ये देखकर फरीसियों ने उसके चेलों से कहा तुमारा गुरू महसूल लेने वालूं और पापियों के साथ क्यों खाता है उसने ये सुनकर उनसे कहा वैद्य की आविशक्ता भाले चंगों को नहीं परन्तु बीमारों को होती है तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो कि मैं बलिदान नहीं परन्तु दया चाहता हूँ क्योंकि मैं धर्मियों को नहीं परन्तु पापियों को बुलाने आया हूँ तब यूहन्ना के चेलों ने उसके पास आकर कहा क्या कारण है कि हम और फरीशी इतना उपवास करते हैं पर तेरे चेले नहीं करते येशु ने उनसे कहा क्या बराती जब तक दुलहा उनके साथ है शोक कर सकते हैं पर वे दिन आएंगे जब दुलहा उनसे अलग किया जाएगा उस समय वे उपवास करेंगे कोरे कपड़े का पैवंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता क्योंकि नया पैवंद पहिरावन से कुछ और खीच लाता है और वो अधिक फट जाता है और नया दाखरस पुरानी मश्कों में नहीं भरते हैं क्योंकि ऐसा करने से मश्के फट जाती हैं और दाखरस बह जाता है और मश्के नाश हो जाती है नया दाखरस नई मश्कों में भरते हैं और वे दोनों बची रहती है वो उनसे ये बाते कर ही रहा था कि देखो एक सरदार ने आकर उसे प्रणाम किया और कहा मेरी पुत्री अभी मरी है पर तुछल कर अपना हाथ उस पर रख तो वह जिवित हो जाएगी येशु उठकर अपने चेलों समेत उसके पीछे हो लिया और देखो एक स्त्री ने जिसके बारा वर्ष से लहु बहता था उसके पीछे से आकर उसके वस्त्र के आंचल को चूलिया क्योंकि वो अपने मन में कहती थी कि यदि मैं उसके वस्त्र को ही चूलूँगी तो चंगी हो जाऊंगी येशु ने फिरकर उसे देखा और कहा पुत्री धाडस बांद तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है वो स्त्री चंगी हो गई जब हीशु उस सरदार के घर में पहुँचा उसने पांसली बजाने वालों और भीड को हुल्लड मचाती देखा उसने उनसे कहा हच जाओ लड़की मरी नहीं पर सोती है इस पर वो उसकी हसी करने लगे जब भीड निकाल दी गई तो उसने भीतर जाकर लड़की का हाथ पकड़ा और वो जी उठी और इस बात की चर्चा उस सारे देश में फैल गई जब यीशू वहां से आगे बढ़ा तो दो अंधे उसके पीछे ये पुकारते हुए चले हे दाउद की संतान हम पर दया कर जब वो घर में पहुचा तो वो अंधे उसके पास आए यीशू ने उनसे कहा क्या तुमें विश्वास है कि मैं ये कर सकता हूँ उन्होंने उससे कहा भाब रगु तब उसने उनकी आँखें छूख कर कहा तुमारे विश्वास के अनुसार तुमारे लिए हो और उनकी आँखें खुल गई यीशू ने उन्हें चिता कर कहा सावधान कोई इस बात को न जाने पर उन्होंने निकल कर सारे देश में उसका यश फैला दिया जब वे बाहर जा रहे थे तो देखो लोग एक गूंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी उसके पास लाए और जब दुष्टात्मा निकाल दी गई तो गूंगा बोलने लगा और भीर ने अचंभा करके कहा इसराइल में ऐसा कभी नहीं देखा गया परन्तु फरीसियों ने कहा ये तो दुष्टात्मा के सरदार की सायता से दुष्टात्मा को निकालता है और येशू सब नगरों और गाउं में फिरता रहा और उनकी सभाओं में उपदेश करता और राज्य का सुसमाचार प्रचार करता और हर प्रकार के बीवारी और दुरबलता को दूर करता रहा जब उसने भीर को देखा तो उसको लोगों पर तरसाया क्योंकि वे उन भेडों की नाई जिनका कोई रखवाला ना हो व्याकुल और भटके हुए से थे तब उसने अपने चेलों से कहा पक्के खेत तो बहुत हैं पर मजदूर थोड़े हैं इसलिए खेत के स्वामी से विनती करो कि वो अपने खेत काटने के लिए मजदूर भेज़ दें अध्याय दस फिर उसने अपने बारह चेलों को पास बुलाकर उन्हें अशुध आत्माओं पर अधिकार दिया कि उन्हें निकाले और सब प्रकार की बीमारियों और सब प्रकार की दुरबलताओं को दूर करें बारह प्रेतियों के नाम ये हैं पहला शमौन जो पतरस कहलाता है और उसका भाई अंद्रियास जब्दी का पुत्र याकूब और उसका भाई युहन्ना फिलिप्पुस और बर्तुलमे धोमा और महसूल लेने वाला मत्ती हल्फे का पुत्र याकूब और तद्दै शमौन कनानी और यहूदा इसक्रियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया इन बारहों को येशू ने ये आग्या देकर भेजा कि अन्य जातियों की ओर न जाना और सामरियों के किसी नगर में प्रवेश न करना परन्तु इसराइल के घराने ही की खोई हुई भेडों के पास जाना चलते चलते प्रचार कर कहो स्वर्ख का राज्य निकट आ गया है बीमारों को चंगा करो मरे हुओं को जिलाओ कोडियों को शुद्ध करो दुष्टात्माओं को निकालो तुमने सेंत मेंत पाया है सेंत मेंत दो अपने पटुकों में न सोना न रूपा और न तामा रखना मार्ग के लिए न जोली रखो न दो कुर्ते न जूते और न लाठी लो क्योंकि मजदूर को उसका भोजन मिलना चाहिए जिस किसी नगर या गाओं में जाओ पता लगाओ कि वहां कौन योग्य है जब तक वहां से न निकलो उसी के यहां रहो और घर में प्रवेश करते हुए उसको आशीश देना यदि उस घर के लोग योग्य होंगे तो तुम्हारा कल्यान उन पर पहुँचेगा परन्तु यदि वे योग्य न हों तो तुम्हारे पास लोट आएगा जो कोई तुमें ग्रहन न करे और तुम्हारी बाते न सुने उस घर या उस नगर से निकलते हुए अपने पाउं की धूल जाड डालो मैं तुमसे सच कहता हूँ न्याय के दिन उस नगर की दशा से सदोम और अमोरा के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी देखो मैं तुम्हें भेडों की नाई भेडियों के बीच में भेशता हूँ सो सांपों की नाई बुद्धीमान और कबूत्रों की नाई भोले बनो परंतु लोगों से सावधान रहो क्योंकि वे तुम्हें महा सभाओं में सौंपेंगे और अपनी पंचायतों में तुम्हें कोडे मारेंगे तुम मेरे लिए हाकिमों और राजाओं के सामने उन पर और अन्य जातियों पर गवाह होने के लिए पहुचाये जाओगे जब वे तुम्हें पकड़वाएं तो ये चिंता न करना कि हम किस रीती से या क्या कहेंगे क्योंकि जो कुछ तुमको कहना होगा वो उसी घड़ी तुम्हें बता दिया जाएगा क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं हो परन्तु तुम्हारे पिता का आत्मा तुम में बोलता है भाई भाई को और पिता पुत्र को घात के लिए सौपेंगे और बच्चे माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे पर जो अंत तक धीरज धरे रहेगा उसी का उध्धार होगा जब वे तुम्हें एक नगर में सताएं तो दूसरे को भाग जाना मैं तुमसे सच कहता हूँ तुम इसराइल के सब नगरों में न फिर चुकोगे कि मनुष्य का बुत्र आ जाएगा चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं और नदास अपने स्वामी से चेले का गुरू के और दास का स्वामी के बराबर होना ही बहुत है जब उन्होंने घर के स्वामी को शैतान कहा तो उसके घरवालों को या ना कहेंगे सो उनसे मत डरना क्योंकि कुछ ढपा नहीं जो खोला न जाएगा और न कुछ छिपा है जो जाना न जाएगा जो मैं तुमसे अंधियारे में कहता हूँ उसे उजियाले में कहो और जो कानों कान सुनते हो उसे कोठों पर से प्रचार करो जो शरीर को घात करते हैं पर आत्मा को घात नहीं कर सकते उनसे मत डरना पर उसी से डरो जो आत्मा और शरीर दोनों को नरक में नाश कर सकता है क्या पैसे में दो गरईयें नहीं बिक्ती, तो भी तुम्हारे पिता की इच्छा के बिना, उनमें से एक भी भूमी पर नहीं गिर सकती, तुम्हारे सिर के बाल भी गिने हुए हैं, इसलिए धरो नहीं, तुम बहुत गरईयों से बढ़कर हो, जो कोई मनुश्यों के सामने इनकार करेगा, उसका मैं भी अपने स्वर्गिय पिता के सामने इनकार करूँगा, ये ना समझो कि मैं पृत्वी पर मिलाप कराने को आया हूँ, मैं मिलाप कराने को नहीं, पर तलवार चलवाने आया हूँ, मैं तो आया हूँ, कि मनुश्य को उसके पिता से, और बेटी को उसकी मा से और बहु को उसकी सास से अलग कर दूँ मनुष्य के बैरी उसके घर ही के लोग होंगे जो माता या पिता को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वो मेरे योग्य नहीं और जो बेटा या बेटी को मुझसे अधिक प्रिय जानता है वो मेरे योग्य नहीं वो उसे पाएगा जो तुमें ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है जो भविश्य द्वक्ता को भविश्य द्वक्ता जानकर ग्रहन करे वो भविश्य द्वक्ता का बदला पाएगा और जो धर्मी जानकर धर्मी को ग्रहन करे वो धर्मी का बदला पाएगा जो कोई इन छोटों में से एक को चेला जानकर केवल एक कटोरा ठंडा पानी पिलाए मैं तुमसे सच कहता हूँ वो किसी रीती से अपना प्रतिफल न खोएगा जब येशु अपने बारहत चेलों को आग्या दे चुका तो वो उनके नगरों में उपदेश और प्रचार करने को वहां से चला गया यूहन्ना ने बंदी ग्रह में मसीह के कामों का समाचार सुनकर अपने चेलों को उससे ये पूछने भेजा कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बाट जो हैं येशु ने उतर दिया जो कुछ तुम सुनते हो और देखते हो वो सब जाकर यूहन्ना से कह दो कि अंधे देखते और लंगडे चलते फिरते हैं कोडी शुद किये जाते हैं और बहिरे सुनते हैं मुर्दे जिलाए जाते हैं और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है और धन्य है वो जो मेरे कारण ठोकर न खाए जब वे वहां से चल दिये तो यूहन्ना के विशय में लोगों से कहने लगा तुम जंगल में क्या देखने गए थे क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को फिर तुम क्या देखने गए थे क्या कोमल वस्त्र पहिने हुए मनुष्य को देखो जो कोमल वस्त्र पहिनते हैं वे राज भवनों में रहते हैं, फिर क्यों गए थे? क्या किसी भविश्य द्वक्ता को देखने? हाँ, मैं तुम से कहता हूँ, वरन भविश्य द्वक्ता से भी बड़े को, ये वही है, जिसके विशे में लिखा है, देख, मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूँ, जो तेरे आगे तेरा मार्ग तयार करेगा, मैं तुम से सच कहता हूँ, जो स्त्रियों से जन्मे हैं, उनमें से युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले से कोई बड़ा नहीं हुआ, पर जो स्वर्ग के राज्य में छोटे से छोटा है, वो उससे बड़ा है, युहन्ना बप्तिस् सारे भविश्य द्वक्ता और व्यवस्था भविश्य द्वानी करते रहे और चाहो तो मानू एलिया जो आने वाला था वो यही है जिसके सुनने के कान हो वो सुन ले मैं इस समय के लोगों की उपमा किस से दूँ वे उन बालकों के समान हैं जो बाजारों में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं हमने तुमारे लिए बांसली बजाई और तुम ना नाचे हमने विलाप किया और तुमने च्छाती नहीं पीटी क्योंकि युहन्ना न खाता आया और न पीता और वे कहते हैं कि उसमें दुष्टात्मा है मनुष्य का पुत्र खाता पीता आया और वे कहते हैं देखो पेटू प्यक्कड मनुष्य महसूल लेने वालों और पापियों का मित्र पर ग्यान अपने कामों से सच्चा ठहराया गया है तब वो उन नगरों को उलाहना देने लगा जिन में उसने बहुतेरे सामर्थ के काम किये थे क्यूंकि उन्होंने अपना मन नहीं पिराया था हाए खुरा जीन, हाए बैच सैदा जो सामर्थ के काम तुम में किये गए यदि वे सूर और सैदा में किये जाते तो ताट ओड़कर और राख में बैठकर वे कब के मन फिरा लेते परन्तु मैं तुमसे कहता हूँ कि न्याय के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा अधिक सहने योग्य होगी और हे कफर नहूं क्या तू स्वर्ग तक उँचा किया जाएगा तू तो अधो लोक तक नीचे जाएगा जो सामर्थ के काम तुझ में किये गए हैं यदि सदोम में किये जाते तो वो आज तक बना रहता पर मैं तुमसे कहता हूँ न्याय के दिन तेरी दशा से सदोम के देश की दशा अधिक सहने योग्य होगी उसी समय येशु ने कहा हे पिता स्वर्ग और प्रिथ्वी के प्रभू तेरा मैं धन्यवात करता हूँ कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रगट किया है हाँ हे पिता क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौपा है और कोई पुत्र को नहीं जानता केवल पिता और कोई पिता को नहीं जानता केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहे हे सब ठके और बोज से दबे हुए लोगो मेरे पास आओ मैं तुमें विश्राम दूँगा मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो क्योंकि मैं नम्र और मन में दीन हूँ और तुम अपने मन में विश्राम पाओगे क्योंकि मेरा जुआ सहज और मेरा बोज ह अध्याय 12 उस समय यीशु विश्राम के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेलों को भूख लगी सो वे बाले तोड़ तोड़ कर खाने लगे फरीसियों ने ये देखकर यीशु से कहा देख तेरे चेले वो काम कर रहे हैं जो विश्राम के दिन करना उचित नहीं उसने उनसे कहा क्या तुमने नहीं पड़ा कि दाउद ने जब वो और उसके साथ ही भूके हुए तो क्या किया वो परमेश्वर के घर में गया और भेंट की रोटियां खाई जिन्हें खाना न तो उसे और ना उसके साथियों को पर केवल याजकों को उचित था या तुमने विवस्था में नहीं पड़ा कि याजक विश्राम के दिन मंदिर में विश्राम के दिन की विधी को तोड़ने पर भी निर्दोश ठहरते हैं पर मैं तुमसे कहता हूँ यहां वो है जो मंदिर से भी बड़ा है यदि तुम इसका अर्थ जानते कि मैं दया से प्रसन्न हूँ, बलिदान से नहीं, तो तुम निर्दोश को दोशी न ठहराते। मनुष्य का पुत्र तो विश्राम के दिन का भी प्रभू है। वहां से चल कर वो उनकी सभा के घर में आया, और देखो, एक मनुष्य था, जिसका हाथ सूखा हुआ था, और उन्होंने उस पर दोश लगाने के लिए उससे पूछा कि, क्या सब के दिन चंगा करना उचीत है। उसने उनसे कहा, तुम में ऐसा कौन है, जिसकी एक ही भेड हो, और वो सब्द के दिन गड़े में गिर जाए, तो वो उसे पकड़ कर ना निकाले, मनुष्य का मुल्य भेड से कितना बढ़ कर है, इसलिए सब्द के दिन भलाई करना उचित है। तब उसने उस मनुष्य से कहा, अपना हात बढ़ा, उसने बढ़ाया, और वो फिर दूसरे हात की नाई अच्छा हो गया। तब फरीसियों ने बाहर जाकर येशु के विरोध में सम्मति की, कि उसे किस प्रकार नाश करें। ये जानकर येशु वहां से चला गया। और बहुत लोग उसके पीछे हो लिये, और उसने सब को चंगा किया। और उन्हें चिताया कि उसे प्रकट न करें। कि जो वचन ये शाय या भविश्व द्वक्ता के द्वारा कहा गया था, वो पूरा हो कि, देखो ये मेरा सेवक है, जिसे मैंने चुना है। मेरा प्रेय, जिससे मेरा मन प्रसन्न है, मैं अपना आत्मा उस पर डालूँगा, और वो अन्य जातियों को न्याय का समाचार देगा। वो न जगडा करेगा, और न धूम मचाएगा, और न बाजारों में कोई उसका शब्द सुनेगा। वो कुचले हुए सरकंडे को न तोड़ेगा, और धूमा देती हुई बत्ती को न बुझाएगा, जब तक न्याय को प्रबल न कराए, और अन्य जातियां उसके नाम पर आशा रखेंगी। तब लोग एक अंधे गुंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी, उसके पास लाए और उसने उसे अच्छा किया, और वो गुंगा बोलने और देखने लगा। इस पर सब लोग चकित होकर कहने लगे। ये क्या दवत के संतान है? परंतु फरीसियों ने कहा, ये तो दुष्टात्माओं के सरदार शैतान की सहायता के बिना, दुष्टात्माओं को नहीं निकालता। उसने उनके मन की बात जानकर उनसे कहा, जिस किसी राज्य में फूट होती है, वो उजड़ जाता है, और कोई नगर या घराना जिसमें फूट होती है, बनाना रहेगा। और यदि शैतान ही शैतान को निकाले तो वो अपना ही विरोधी हो गया है फिर उसका राज्य क्यों कर बना रहेगा और यदि मैं शैतान की सहायता से दुष्ट आत्माओं को निकालता हूं तो तुम्हारे वंश किसकी सहायता से निकालते हैं इसलिए वे ही तुम्हारा नयाय पर यदि मैं परमेश्वर के आत्मा की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ, तो परमेश्वर का राज्य तुमारे पास आ पहुंचा है। मनुष्य का सब प्रकार का पाप और निन्दा क्षमा की जाएगी, पर आत्मा की निन्दा क्षमा न की जाएगी। जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात करेगा, उसका ये अपराद क्षमा किया जाएगा। परंतु जो कोई पवित्र आत्मा के विरोध में कुछ कहे उसका आपराद ना तो इस लोक में और ना परलोक में क्षमा किया जाएगा यदि पेड को अच्छा कहो तो उसके फल को भी अच्छा कहो या पेड को निकम्मा कहो तो उसके फल को भी निकम्मा कहो क्योंकि पेड फल ही से पहचाना जाता है हे साप के बच्चो तुम बुरे होकर क्यों कर अच्छी बात कह सकते हो क्योंकि जो मन में भरा है वही मुह पर आता है भला मनुष्य मन के भले भंडार से भली बाते निकालता है और बुरा मनुष्य बुरे भंडार से बुरी बाते निकालता है और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो भी निकम्मी बाते मनुष्य कहेंगे न्याय के दिन एक-एक बात का लेखा देंगे क्योंकि तू अपनी बातों के कारण निर्दोश और अपनी बातों ही के कारण दोशी ठहराया जाएगा इस पर कितने शास्त्रियों और फरीसियों ने उससे कहा हे गुरू हम तुसे एक चिन देखना चाहते हैं उसने उत्तर दिया कि इस युक के बुरे और व्यभिचारी लोग चिन ढूंडते हैं परन्तु युनुस भविश्य द्वक्ता के चिन को छोड़ कोई और चिन उनको न दिया जाएगा युनुस तीन रात दिन जल जन्तू के पेट में रहा वैसे ही मनुष्य का पुत्र तीन रात दिन प्रिथवी के भीतर रहेगा नीनवे के लोग नियाए के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएंगे क्योंकि उन्होंने युनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया और देखो यहां वो है जो युनुस से भी बड़ा है दखिन की रानी नियाय के दिन इस युक के लोगों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी क्योंकि वो सुलेमान का ज्यान सुनने के लिए पृत्वी की छोड से आई और देखो यहां वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है जब अशुद्ध आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगहों में विश्राम ढूंटती फिरती है और जब नहीं पाती तब वो कहती है मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाऊंगी वो आकर उसे सूना ज़ाडा बुहारा और सजा सजाया पाती है तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है और वे उसमें पैठ कर वहां वास करती है और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है इस युक के बुरे लोगों की दशा भी ऐसी ही होगी जब वो भीर से बाते कर ही रहा था तो देखो उसकी माता और भाई बाहर खड़े थे और उससे बात करना चाहते थे किसी ने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हैं और तुससे बात करना चाहते हैं ये सुन उसने कहने वाले को उत्तर दिया कौन है मेरी माता और कौन है मेरे भाई और अपने चेलों की ओर अपना हाथ बढ़ा कर कहा मेरी माता और मेरे भाई ये है क्योंकि जो कोई मेरे स्वर्गिय पिता की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहन और माता है अध्याय ते रह उसी दिन येशु घर से निकल कर जील के किनारे जा बैठा और उसके पास ऐसी बड़ी भीड इकठी हुई कि वो नाव पर चड़ गया और सारी भीड किनारे पर खाड़ी रही और उसने उनसे द्रिश्टान्तों में बहुत सी बातें कही उसने कहा एक बोने वाला बीज बोने निकला बोते समय कुछ मार्क के किनारे गिरे और पक्षियों ने आकर उन्हें चुग लिया कुछ पतरीली भूमी पर गिरे जहां उन्हें मिट्टी न मिली और गहरी मिट्टी न मिलने के कारण वे जल्द उगाए पर सूरज निकलने पर वे जल गए और जड़ ना पकड़ने से सूख गए कुछ ज़ाडियों में गिरे और ज़ाडियों ने बढ़कर उन्हें दवा डाला पर कुछ अच्छी भूमी पर गिरे और फल लाए कोई सौ गुना, कोई साथ गुना, कोई तीस गुना जिसके कान हों वो सुन ले और जेलों ने पास आकर उससे कहा तु उनसे द्रिष्टानतों में क्यों बाते करता है? उसने उत्तर दिया तुमको स्वर्ग के राज्य भेदों की समझ दी गई है पर उनको नहीं क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा पर जिसके पास कुछ नहीं है उससे जो कुछ उसके पास है वो भी ले लिया जाएगा मैं उनसे द्रिष्टानतों में इसलिए बातें करता हूं कि वे देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते और नहीं समझते और उनके विशे में यशया की भविश्यद्वानी पूरी होती है कि तुम कानों से तो सुनोगे पर समझोगे नहीं और आखों से तो देखोगे पर तुमें न सुझेगा क्योंकि इन लोगों का मन मोटा हो गया है और वे कानों से उंचा सुनते हैं और उन्होंने अपनी आखें मूद ली हैं कहीं ऐसा न हो कि वे आखों से देखें और कानों से सुनें और मन से समझें और फिर जाएं और मैं उन्हें चंगा करूं पर धन्य है तुम्हारी आखें की वे देखती हैं और तुम्हारे कान की सुनते हैं क्यूंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बहुत भविश्यद वकताओं ने और धर्मियों ने चाहा कि जो बातें तुम देखते हो, देखें, पर न देखीं, और जो बातें तुम सुनते हो, सुने, पर न सुनी, सो तुम बोने वाले का दृष्टांत सुनो, जो कोई राज्ये का वचन सुनकर नहीं समझता, उसके मन में जो कुछ बोया गया था, उसे वो दुष्ट आकर छीन ये वो है जो मार्ग के किनारे बोया गया था और जो पत्रीली भूमी पर बोया गया ये वो है जो वचन सुनकर तुरंत आनंद के साथ मान लेता है पर अपने में जड़ना पकड़ने के कारण वो थोड़े ही दिन का है और जब वचन के कारण कलेश या उपद्रव होता है तो तुरंत ठोकर खाता है, जो जाडियों में बोया गया, ये वो है, जो वचन को सुनता है, पर इस संसार की चिंता और धन का धोका वचन को दबाता है, और वो फल नहीं लाता, जो अच्छी भूमी में बोया गया, ये वो है, जो वचन को सुनकर समझता है, और फल लाता है, जे उस मनुष्य के समान है, जिसने अपने खेत में अच्छा बीज बोया, पर जब लोग सो रहे थे, तो उसका बैरी आकर गेहूं के बीच जंगली बीज बोकर चला गया, जब अंकुर निकले और बाले लगी, तो जंगली दाने भी दिखाई दिये, इस पर ग्रहस्त के दास है, दासों ने उससे कहा, क्या तेरी इच्छा है कि हम जाकर उनको बटोर ले, उसने कहा, ऐसा नहीं, न हो कि जंगली दाने के पौधे बटोरते हुए, उनके साथ गेहूं भी उखाड़ लो, कटनी तक दोनों को एक साथ बढ़ने दो, और कटनी के समय मैं काटने वालों से कहूंगा, पहले जंगली दाने के पौधे बटोर कर, जलाने के लिए उनके गठे बांद लो, और गेहूं को मेरे खत्ते में इकठा करो, उसने उन्हें एक और दिश्टांत दिया, स्वर्ग का राजे राई के एक दाने के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने लेकर अपने खे उसकी डालियों पर बसेरा करते हैं, उसने एक और दिश्टांत उन्हें सुनाया, स्वर्ग का राज्य खमीर के समान है, जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिला दिया, और होते होते वो सब खमीर हो गया, ये सब बाते येश्य ने दिश्टांतों में लोग पूरा हो कि मैं दिश्टांत कहने को अपना मूह खोलूंगा, उन बातों को जो जगत की उत्पत्ति से गुप्त रही हैं, प्रकट करूंगा, तब वो भीड को छोड़कर घर में आया और उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा, खेत के जंगली दाने का दिश्टांत हमें राज्य के संतान और जंगली बीज दुष्ट के संतान हैं, जिस बैरी ने उनको बोया वो शैतान है, कटनी जगत का अंत है और काटने वाले स्वर्ग दूत हैं, सो जैसे जंगली दाने बटोरे जाते और जलाये जाते हैं, वैसे ही जगत के अंत में होगा, मनुष्य का करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे वहां रोना और दांद पीसना होगा उस समय धर्मी अपने पिता के राज्य में सूर्य की नाई चमकेंगे जिसके कान हूँ वो सुन ले स्वर्ग का राज्य खेत में छिपे हुए धन के समान है जिसे किसी मनुष्य ने पाकर छिपा दिया और मारे आनंद के जाकर अपना सब कुछ बेच कर उस खेत को मोल लिया फिर स्वर्ग का राज्य एक व्यपारी के समान है जो अच्छे मोतियों की खोज में था जब उसे एक बहुमुल्य मोती मिला तो उसने जाकर अपना सब कुछ बेच डाला और उसे मोल ले लिया फिर स्वर्ग का राज्य उस बड़े जाल के समान है जो समुद्र में डाला गया और हर प्रकार की मचलियों को समेट लाया और जब भर गया तो उसको किनारे पर खीच लाए और बैठकर अच्छी अच्छी तो बरतनों में कठी की और निकम्मी फिंग दी जगत के अंत में ऐसा ही होगा स्वर्ग दूत आकर दुष्टों को धर्मियों से अलग करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे वहां रोना और दात पीसना होगा क्या तुमने ये सब बातें समझी उन्होंने उससे कहा हाँ उसने उनसे कहा इसलिए हर एक शास्त्री जो स्वर्ग के राज्य का चेला बना है उस ग्रहस्त के समान है जो भंडार से नई और पुरानी वस्तुएं निकालता है जब हीशु ये सब द्रिष्टांत कह चुका तो वहां से चला गया और अपने देश में आकर उनकी सभा में उन्हें ऐसा उबदेश देने लगा कि वो चकित होकर कहने लगे इसको ये ज्यान और सामर्थ के काम कहां से मिले? क्या ये बढ़ाई का बेटा नहीं? क्या इसकी माता का नाम मर्यम और इसके भाईयों का नाम याकूब, यूसुफ, शमान और यहुदा नहीं? क्या इसकी सब बहने हमारे बीच में नहीं रहती? फिर इसको ये सब कहां से मि उन्हों ने उसके कारण ठोकर खाई पर यीशु ने उनसे कहा भविश्य द्वक्ता अपने देश और अपने घर को छोड़ और कहीं निरादर नहीं होता और उसने वहां उनके अविश्वास के कारण सामर्थ के अनेक काम नहीं किये अध्याई चोड़ उस समय चोथाई देश के राजा हेरो देश ने यीशु की चर्चा सुनी और अपने सेवकों से कहा ये यहुना बाप्तिस्मा देने वाला है वो मरे हो में से जी उठा है इसलिए उससे सामर्थ के काम प्रकट होते हैं हेरो देश ने अपने भाई फिलिप्पुस की पत्नी हेरो दियास के कारण यूहना को पकड़ कर बाढ़ा और जेल खाने में डाल दिया था क्योंकि यूहना ने उससे कहा था इसको रखना तुझे उचित नहीं है और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे और वो उसे मार डालना चाहता था पर लोगों से डरता था क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता जानते थे पर जब हेरो देश का जन्म दिन आया तो हेरो द्यास की बेटी ने उच सब में नाच दिखा कर हेरो देश को खुश किया इसलिए उसने शपत खा कर वचन दिया कि वो अपनी माता की उसकाई हुई बोली युहन्ना बप्तिस्मा देने वाले का सिर थाल में यही मुझे मंगवा दी राजा दुखित हुआ पर अपनी शपत के और साथ बैटने वालों के कारण आग्या दी दे दिया जाए और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहन्ना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मा के पास ले गई और जेल खाने में लोगों को भेज कर युहन्ना का सिर कटवा दिया उसका सिर थाल में लाया गया और लड़की को दिया गया वो उसको अपनी मां के पास ले गई उसके चेलों ने आकर उसकी लोथ को ले जाकर गार दिया और येशू को इसका समाचार दे दिया जब येशू ने ये सुना तो नाव पर चड़कर वहां से किसी सुनसान जगा एक आंत में चला गया लोग ये सुनकर नगर से पैदल उसके पीछे हो लिये उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया और उसने उनके बीमारों को चंगा किया जब सांच हुई तो उसके चेलों ने उसके पास आकर कहा ये तो सुनसान जगे है और देर हो रही है लोगों को विदा किया जाए कि वे बस्तियों में जाकर अपने लिए बोजन मोल ले येशू ने उनसे कहा उनका जाना आवशक नहीं तुम ही इन्हें खाने को दो उन्होंने उससे कहा यहां हमारे पास पाँच रोटी और दो मचलियों को चोड़ और कुछ नहीं है उसने कहा उनको यहां मेरे पास लिया तब उसने लोगों को घास पर बैठने को कहा और उन पांच रोटियों और दो मचलियों को लिया और स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोड़ तोड़ कर चेलों को दी और चेलों ने लोगों को और सब खाकर त्रिप्त हो गए और उन्होंने बचे हुए डुकडों से भरी हुई बारे टोकरियां उठाई और खाने वाले स्थ्रियों और बालकों को छोड़ कर पांच हजार पुरुशों के अटकल थे और उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चड़ाया कि वो उससे पहले बार चले जाएं इतने में वो लोगों को विदा करते वो लोगों को विदा करके प्रार्थना करने अलग पहाड पर चड़ गया और सांच को अकेला था उस समय नाव जील के बीच लहरों से डगमगा रही थी क्योंकि हवा सामने की थी और वो रात के चौथे पहर जील पर चलते हुए उनके पास आया चेले उसको जील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे वो भूत है और डर के मारे चिला उठे यीशु ने तु पर प्रभू यदि तु ही है तो मुझे अपने पास पानी पर चल कर आने की आज्या दे उसने कहा तब पत्रस नाव पर से उतर कर यीशु के पास जाने को पानी पर चलने लगा पर हवा को देखकर डर गया और जब दोबने लगा तो चिला कर कहा ये प्रभू पुझे बचा येशु ने तुरंत हाथ बढ़ा कर उसे धाम लिया और उसे कहा ये अल्प विश्वासी तुने क्यों संदेह किया जब वे नाव पर चड़ गए तो हवा थम गए इस पर जो नाव पर थे उन्होंने उसे दंडवत करके कहा सच मुझ तु परमिश्वर का पुत्र है वे पार उतर कर गन्य सरत देश में पहुचे और वहा की लोगों ने उसे पहचान कर आसपास के सारे देश में कहला भेजा और सब बीमारों को उसके पास लाए और उससे बिनती करने लगे कि वो उन्हें अपने वस्त्र के आचल ही को छूने दे जितनों ने उसे चुआ वे चंगे हो गए अध्याय पंद्रह तब यरुशलेम से कितने फरीसी और शास्त्री यीशू के पास आकर कहने लगे तेरे चेले पुरियों की रीतियों को क्यों टालते हैं वे बिना हाथ धोए रोटी खाते हैं उसने उनको उत्तर दिया तुम भी अपनी रीतियों के कारण परमेश्वर की आज्या क्यों टालते हो क्योंकि परमेश्वर ने कहा था अपने पिता और अपनी माता का आदर करना और जो कोई पिता या माता को बुरा कहे वो मार डाला जाए पर तुम कहते हो यदि कोई अपने पिता या माता से कहे जो कुछ तुझे मुझसे लाब पहुँच सकता था वो परमेश्वर को अर्पित किया जा चुका है तो वो अपने माता पिता का आदर न करे सो तुमने अपनी रीतियों के कारण परमेश्वर का वचन टाल दिया हे कप्टियो यशायाह ने तुमारे विशे में ये भविश्यद्वानी ठीक ही की है ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है और ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं क्योंकि मनुश्यों की विधियों को धर्मों पदेश करके सिखाते हैं और उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा सुनो और समझो जो मुह में जाता है वो मनुष्य को अशुद्ध नहीं करता पर जो मुह से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है तब चेलो ने आकर उससे कहा क्या तु जानता है कि फरीशियों ने ये वचन सुनकर ठोकर खाई हैं? उसने उत्तर दिया हर पौधा जो मेरे स्वर्गिय पिता ने नहीं लगाया उखाड़ा जाएगा उनको जाने दो वे अंधे मार्ग दिखाने वाले हैं अंधा यदि अंधे को मार्ग दिखाए तो दोनों गढ़े में गिर पड़ेंगे ये सुनकर पतरस ने उससे कहा ये दृष्टांत हमें समझा दे उसने कहा क्या तुम भी अब तक ना समझ हो क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुह में जाता वो पेट में पड़ता है और संडास में निकल जाता है पर जो कुछ मुह से निकलता है वो मन से निकलता है और वही मन जो मनुष्य को अशुद्ध करती हैं, परंतु हाथ बिना धोए, भोजन करना मनुष्य को अशुद्ध नहीं करता। यीशु वहां से निकल कर सूर और सैदा के देशों की ओर चला गया, और देखो, उस देश से एक कनानी स्त्री निकली, और चिल्ला कर कहने लगी पर उसने उसे कुछ उत्तर ना दिया, उसके चेलों ने आकर उससे बिनती कर कहा, इसे विदा कर, क्योंकि वो हमारे पीछे चलाती आती है, उसने उत्तर दिया, इसराइल के घराने की खोई हुई भेडों को छोड़, मैं किसी के पास नहीं भेजा गया, पर वह आई और उसे प्रणाम कर कहने लगी, हे प्रभू, मेरी सहायता कर, उसने उत्तर दिया, लड़कों की रोटी लेकर कुट्टों के आगे डालना अच्छा नहीं, उसने कहा, सत्ते है प्रभू, पर कुट्टे भी वो चूरचार खाते हैं, जो उनके स्वामियों की मेच से गिरते हैं, इस पर हीशू ने उसको उतर दे कर कहा, हे स्त्री, तेरा विश्वास बड़ा है, जैसा तू चाहती है, तेरे लिए वैसा ही हो, और उसकी बेटी, उसी घड़ी जंगी हो गई, यीशू वहां से चलकर, गलील की जील के पास आया, और पहाड पर चलकर, वहां बैठ गया, और एक बड़ी भीड, लंगडों, अंधों, गूंगों, तुंडों, और बहुत औरों को लेकर, उसके पास आई, और उन्हें उसक लंगा किया, सो सब लोगों ने देखा, कि गूंगे बोलते, और टुंडे चंगे होते, और लंगडे चलते, और अंधे देखते हैं, तो अचमभा करके, इस्रायल के परमेश्वर की बढ़ाई की, यीशू ने अपने चेलों को बुला कर कहा, मुझे इस भीड़ पर तरस आता है, क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ हैं, और उनके पास कुछ खाने को नहीं है, मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता, कहीं ऐसा नहों कि मार्ग में ठक कर रह जाएं, चेलों ने उससे कहा, हमें इस चंगल में कहां से इतनी रोटिया मिलेगी, कि हम इतनी बड़ी भीड को त्रिप्त कर सकें, यीशू ने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं, उन्होंने कहा, साथ और थोड़ी सी छोटी मचलिया, तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी, और उन साथ रोटियों और मचलियों को ले, धन्यबाद करके तोड़ा, और अपने चेलों को देता गया, और चेले लोगों को, सो सब खा कर त्रिप्त हो गए, और बचे हुए टुकणों से भरे हुए साथ तोकरे उठाए, और खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़, चार हजार पुरुष थे, तब वो भीड को फिदा कर नाव पर चड़ गया, और मगदन देश के सिवानों में आया, अध्याई 16 और फरीसियों और सदूकियों ने पास आकर उसे परखने के लिए उससे कहा, हमें आकाश का कोई चिन्ध दिखा, उसने उनको उत्तर दिया, सांच को तुम कहते हो कि खुला रहेगा, क्योंकि आकाश लाल है, और भोर को कहते हो कि आज आंधी आएगी, क्योंकि आकाश लाल और धुमला है, तुम आकाश का लक्षन देखकर भेद बता सकते हो, पर समयों के चिन्हों का भेद नहीं बता सकते, इस युक के बुरे और व्यभिचारी लोग चिन ढूंडते हैं पर यूनुस के चिन को छोड़ कोई और चिन उन्हें न दिया जाएगा और वो उन्हें छोड़ कर चला गया चेले पार जाते समय रोटी लेना भूल गए थे यीशु ने उनसे कहा देखो फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना वे आपस में विचार करने लगे हम तो रोटी नहीं लाए ये जानकर यीशु ने उनसे कहा हे अल्प बिश्वासियों तुम आपस में क्यों विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं क्या तुम अब तक नहीं समझे क्या उन पाँच हजार की पाँच रोटी समरण नहीं करते और ना ये कि कितनी टोकरियां उठाई थी और ना उन चार हजार की साथ रोटी और ना ये कि कितने टोकरे उठाई गए थे तुम क्यों नहीं समझते कि मैंने तुम से रोटियों के विशे में नहीं कहा फरीसियों और सदूकियों के खमीर से चौकस रहना तब उनकी समझ में आया कि उसने रोटी के खमीर से नहीं पर फरीसियों और सदूकियों की शिक्षा से चौकस रहने को कहा था येशु कैसरिया फिलिप्पी के देश में आकर अपने चेलों से पूछने लगा लोग मनुष्य के पुत्र को क्या कहते हैं? उन्होंने कहा कितने तो योहना बबतिस्मा देने वाले कहते हैं और कितने एलिया और कितने इर्मिया या भविश द्वक्ताओं में ऐसे कोई एक कहते हैं? उसने उनसे पूछा परंतु तुम मुझे क्या कहते हो? शमावन पत्रस ने उत्तर दिया तु जीवते परमेश्वर का पुत्र मसी है येशु ने उसको उत्तर दिया हे शमोन योना के पुत्र तु धन्य है क्योंकि मास और लोहुने नहीं परंतु मेरे पिता ने जो स्वर्ग में है ये बात तुझ पर प्रकट की है और मैं भी तुझ से कहता हूँ तु पत्रस है और मैं इस पत्थर पर अपनी कलिस्या बनाऊंगा और अधुलोक के फाटक उस पर प्रबल न होंगे मैं तुझे स्वर्ग के राज्य की कुंजिया दूँगा और जो कुछ तु प्रित्वी पर बांधेगा वो स्वर्ग में बंधेगा और जो कुछ तु प्रित्वी पर खोलेगा वो स्वर्ग में खोलेगा तब उसने चेलों को चिताया कि किसी से न कहना कि मैं मसी हूँ. उस समय से यीशू अपने चेलों को बताने लगा कि अवश्य है कि मैं यरुशलेम को जाओं और पुर्णियों और महायाज को और शास्त्रियों के हाथ से बहुत दुक उठाओं और मार डाला जाओं और तीसरे जी उठूँ इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जड़कने लगा हे प्रभु परमेश्वर न करे तुझ पर ऐसा कभी न होगा उसने फिरकर पत्रस से कहा हे शैतान मेरे सामने से दूर हो तू मेरे लिए ठोकर का कारण है क्योंकि तू परमेश्वर की बाते नहीं पर मनुश् दिलों से कहा मनुश्य का पुत्र अपने स्वर्ग दूतों के साथ अपने पिता की महिमा में आएगा और उस समय वो हर एक को उसके कामों के अनुसार प्रतिफल देगा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कितने ऐसे हैं कि जब तक मनुश्य के पुत्र को उसके राज्य में आते हुए न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कभी ना चकेंगे अध्याय सत्रह छे दिन के बाद यीशू ने पत्रस और याकूब और उसके भाई युहन्ना को साथ लिया और उन्हें एकांत में किसी उचे पहाड पर ले गया और उनके सामने उसका रूपांतर हुआ और उसका मू सूर्य की नाई चमका और उसका वस्त्र जियोती की नाई उजला हो गया और देखो मूसा और एलिया उसके साथ बातें करते हुए उन्हें दिखाई दिये इस पर पत्रस ने येशू से कहा हे प्रभू हमारा यहां रहना अच्छा है इच्छा हो तो यहां तीन मंडब बनाओ एक तेरे लिए एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए वो बोल ही र बादल ने उन्हें चा लिया और देखो उस बादल में से यह शब्द निकला ये मेरा प्रिये पुत्रे जिससे मैं प्रसंद हूँ इसकी सुनो चेले ये सुनकर मुह के बल गिर गए और अत्यांत डर गए येशू ने पास आकर उन्हें चुआ और कहा उठो डरो मत तब उन चोड़ और किसी को न देखा जब वे पहार से उतर रहे थे तब येशू ने उन्हें ये आग्या दी जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुँ में से नजी उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है किसी से न कहना और उसके चेलों ने उससे पूछा फिर शास्त्री क्यों कह कि एलिया का पहले आना अवश्य है उसने उतर दिया एलिया तो आएगा और सब कुछ सुधारेगा परन्तु मैं तुमसे कहता हूं कि एलिया आ चुका और उन्होंने उसे नहीं पहचाना परन्तु जैसा चाहा वैसा ही उसके साथ किया इसी रीती से मनुष्य का पुत्र भी उनके हाथ से दुख उठाएगा तब चेलो ने समझा कि उसने हमसे युहना बबतिस्मा देने वाले के विशय में कहा है जब वे भीड के पास पहुँचे तो एक मनुष्य उसके पास आया और घुटने टेक कर कहने लगा हे प्रभू मेरे पुत्र पर दया करे क्योंकि उसको मिर्गी आती है और वो बहुत दुख उठाता है और बार बार आग में वो पानी में गिर पड़ता है मैं उसको तेरे चेलों के पास लाया था पर वो उसे अच्छा नहीं कर सके जीशु ने उत्तर दिया हे अविश्वासी और हटीले लोगो मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूँगा कब तक तुम्हारी सभूँगा उसे यहां मेरे पास लाओ तब यीशु ने उसे घुलका और दुश्टात्मा उसमें से निकल गया और लड़का उसी घड़ी अच्छा हो गया तब चेलो ने एकांथ में ईशु के पास आकर कहा हम मेंसे क्यों नहीं निकल सके उसने उन से कहा तुम्हारे विश्वास की घटी के कारण क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूँ यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो तो इस पहार से कह सकोगे कि यहां से सरक कर वहां चला जा तो वो चला जाएगा और कोई बात तुम्हारे लिए अन्होनी न होगी। जब वे गलील में थे, तो यीशु ने उनसे कहा, मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा। और वे उसे मार डालेगे, और वो तीसरे दिन जी उठेगा। इस पर वे बहुत उदास हुए। जब वे कफर नहूम में पहुँचे, तो मंदिर के लिए कर लेने वालों ने पत्रस के पास आकर पूछा, क्या तुम्हारा गुरू मंदिर का कर नहीं देता? उसने कहा, हाँ, देता तो है। जब वो घर में आया, तो यीशु ने उसके पूछने से पहले उससे कहा, हे शमोन, तु क्या समझता है? पृथवी के राजा महसूल या कर किन से लेते हैं? अपने पुत्रों से या परायों से? पत्रस ने उनसे कहा, परायों से, यीशु ने उससे कहा, तो फृत्र बच गए, तो भी इसलिए कि हम उन्हें ठोकर ना खिलाएं, तु जील के किनारे जाकर बंसी डाल, और जो मचली पहले निकले, उसे ले, और उसका मूँ खोलने पर, तुझे एक सिक्का मिलेगा, उसी को लेकर मेरे और अपने बदले उन्हें दे देना, अध्याय 18 इस बालक के समान छोटा करेगा, वो स्वर्ग के राज्य में बढ़ा होगा, और जो कोई मेरे नाम से, एक ऐसे बालक को ग्रहन करता है, वो मुझे ग्रहन करता है, पर जो कोई इन छोटों में से, जो मुझ पर विश्वास करते हैं, एक को ठोकर खिलाए, उसके लिए भला होता, कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाता, और वो गहरे समुद्र में डुबोया जाता ठोकरों के कारण संसार पर हाए, ठोकरों का लगना तो अवश्य है, पर हाए उस मनुष्य पर जिसके द्वारा ठोकर लगती है यदि तेरा हाथ या तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए, तो काट कर फेंक दे, तुंडा या लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है, कि दो हाथ या दो पाउं रहते हुए, तु अनन्त आग में डाला जाए और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए, तो उसे निकाल कर फेंक दे, काना होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है, कि दो आँख रहते हुए, तु नरक के आग में डाला जाए देखो, तुम इन छोटों में से किसी को तुछ न जानना, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, स्वर्ग में उनके दूत, मेरे स्वर्गिय पिता का मुह सदा देखते हैं, तुम क्या समझते हो, यदि किसी मनुष्य की सौ भेडे हूँ, और उनमें से एक भटक जाए, तो क्या उन निनानवे भेडों के लिए, जो भटकी नहीं थी, इतना आनंद नहीं करेगा, जितना की इस भेड के लिए करेगा, ऐसा ही तुमारे पिता की, जो स्वर्ग में हैं, ये इच्छा नहीं कि इन छोटों में से एक भी नाश हो, यदि तेरा भाई तेरा अपराद करे, तो और अकेले में बातचीत करके उसे समझा, यदि वो तेरी सुने तो तूने अपने भाई को पा लिया, और यदि वो ना सुने, तो और एक दो जन को अपने साथ ले जा, कि हर एक बात दो या तीन गवाहों के मुह से ठहराई जाए, यदि वो उनकी भी नमाने, तो कलीसिया स कह दे, परन्तु यदि वो कलीसिया की भी नमाने, तो तू उसे अन्य जाती, और मैसूल लेने वाले के समान जान, मैं तुम से सच कहता हूँ, जो कुछ तुम प्रिथवी पर बांधोगे, वो स्वर्ग में बंदेगा, और जो कुछ तुम प्रिथवी पर खोलोगे, वो फिर मैं तुम से कहता हूँ, यदि तुम में से दो जन प्रिथवी पर किसी बात के लिए जिसे वे मांगे, एक मन के हों, तो वो मेरे पिता की ओर से, जो स्वर्ग में हैं, उनके लिए हो जाएगी, क्योंकि जहां दो या तीन मेरे नाम पर इकठे होते हैं, वहां मैं उनके बीच में होता हूँ, तब पत्रस ने पास आकर उससे कहा, हे प्रभु, यदि मेरा भाई अपरात करता रहे, तो मैं कितनी बार उससे शमा करूँ, क्या साथ बार तक? यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता, कि साथ बार, वरन साथ बार के सत्तर गुने तक, इसलिए स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है, जिसने अपने दासों से लेखा लेना चाहा, जब वो लेखा लेने लगा, तो एक जन उसके सामने लाया गया, जो दस हजार तोड़े का रिनी था, जब चुकाने को उसके पास कुछ न था, तो उसके स्वामी ने कहा, ये और इसकी पतनी और लड़के वाले और जो कुछ इसका है, सब बेचा जाए, और वो कर्ज चुका दिया जाए, इस पर उस दास ने गिरकर उसे प्रणाम किया, और कहा, ह ये स्वामी धीरजधर, मैं सब कुछ भर दूँगा, तब उस दास के स्वामी ने तरस खाकर उसे छोड़ दिया, और उसका रिन ख्रमा किया, परन्तु जब वो दास बाहर निकला, तो उसके संगी दासों में से एक उसको मिला, जो उसके सौ दिनार धारता था, उसने उसे पकड़ कर उसका गला घोंटा, और कहा, जो कुछ तेरे उपर रिन है, भर दे, इस पर उसका संगी दास गिर कर उससे विनती करने लगा, धीरजधर, मैं सब भर दूँगा, उसने न माना, परन्तु जाकर उसे बंदी ग्रह में डाल दिया, कि जब तक कर्ज भर न दे, तब तक वहीं रहे, उसके संगी दास ये जो हुआ था, देखकर बहुत उदास हुए, और जाकर अपने स्वामी को पूरा हाल बता दिया, तब उसके स्वामी ने उसको बुला कर उससे कहा, ये दुश्ट दास, तुने जो मुझसे विनती की, तो मैंने तो तेरा वो पूरा क्षमा किया, सो जैसा मैंने तुझ पर दया की, वैसी ही क्या तुझे भी अपने संगी दास पर दया करना नहीं चाहिए था, और उसके स्वामी ने क्रोध में आकर उसे दंड देने वालों के हाथ में सौप दिया, कि जब तक वो सब कर्ज भर न दे, तब तक उनके हाथ में रहे, इसी प्रकार यदि तुम में से हर एक अपने भाई को मन से शमा न करे, तो मेरा पिता जो स्वार्ग में है, तुम से भी वैसा ही करेगा अध्याय उन्निस जब येशू ये बातें कह चुआ, तो गलील से चला गया, और यहूदिया के देश में यर्दन के पार आया, और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली, और उसने उन्हें वहाँ चंगा किया, तब फरीसी उसकी परीक्षा करने के लिए पास आकर कहने लगे, क्या हरेक कारण से अपनी पत्नी को त्यागना उजी थे? उसने उत्तर दिया, क्या तुमने नहीं पड़ा कि जिसने उन्हें बनाया, उसने आरंब से नर और नारी बना कर कहा, इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा, और वे दोनों एक तन होंगे, सो वे अब दो नहीं, परन्तु एक तन है, इसलिए जिसे परमेश्वन ने जोड़ा है, उसे मनुष्य अलग न करे, उन्हों ने उससे कहा, फिर मूसा ने क्यों यह ठहराया, कि त्याग पत्र दे कर उसे छोड़ दे, उसने उनसे कहा, मूसा ने तुम्हारे मन की कठोरता के कारण, तुम्हें अपनी अपनी पत्न को छोड़ देने की आज्यादी, परन्तु आरंब से ऐसा नहीं था, और तुमसे कहता हूं, जो कोई व्यभिचार को छोड़ और किसी कारण से अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से विवाह करे, वो व्यभिचार करता है, और जो उस छोड़ी हुई से विवाह करे, वो भी व्यभिचार करता है, चेलो ने उससे कहा, यदि पुरुष का इस तरी के साथ ऐसा संबन्ध है, तो विवाह करना अच्छा नहीं, उसने उनसे कहा, सब ये वचन ग्रहन नहीं कर सकते, केवल वे जिनको ये दान दिया गया है, क्योंकि कुछ नपुनसक ऐसे हैं, जो माता के गर्भ ही से ऐसे जन में, और कुछ नपुनसक ऐसे हैं, जिन्हें मनुष्य ने नपुनसक बनाया, और कुछ नपुनसक ऐसे हैं, जिन्होंने स्वर्ग के राज्य के लिए अपने आपको नपुनसक बनाया है, जो इसको ग्रहन कर सकता है, वो ग्रहन करे, तब लोग बालको को उसके पास लाए कि वो उन पर हात रखे और प्राथ्ना करे पर चेलों ने उन्हें डाटा जीशु ने कहा बालकों को मेरे पास आने दो उन्हें मना न करो क्योंकि स्वार्क का राज्य ऐसों ही का है और वो उन पर हात रख कर वहां से चला गया और देखो एक मनुष्य ने पास आकर उससे कहा, हे गुरू, मैं कौन सा भला काम करों की अनन्त जीवन पाऊं। उसने उससे कहा, तू मुझसे भलाई के विशय में क्यों पूछता है, भला तो एक ही है, पर यदि तू जीवन में प्रवेश करना चाहता है, तो आज्याओं को माना कर, उसने उससे कहा, कौन सी अग्याएं? येशू ने कहा, ये की हत्या न करना, फ्यविचार न करना, चोरी न करना, जूटी गवाई न देना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, और अपने पडोशी से अपने समान प्रेम रखना, उस जवान ने उससे कहा, इन सब को तो मैंने माना है, अब मुझ में किस बात की घटी है? येशू ने उससे कहा, यदि तू सिद्ध होना चाहता है, तो जा, अपना माल बेचकर, कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर, मेरे पीछे हो ले, परन्तु वो जवान ये बात सुन उदास होकर चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था, तब येशू ने अपने चेलों से कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि धन्वान का स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करना कठिन है, फिर तुमसे कहता हूँ, कि परमेश्वर के राज्य में धन्वान के प्रवेश करने से, उट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है, ये सुनकर चेलों ने बहुत जकित होकर कहा, फिर किसका उधार हो सकता है, येशू ने उनकी ओर देख कर कहा, मनुष्यों से तो ये नहीं हो सकता, परन्तु परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है, इस पर पत्रस ने उससे कहा, देख, हम तो सब कुछ छोड़ कर तेरे पीछे हो लिये हैं, तो हमें क्या मिलेगा? येशू ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, नई उत्पत्ती में जब मनुष्य का पुत्र अपनी महिमा के सिंगहासन पर बैठेगा, तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिये हो, बारह सिंगहासनों पर बैठकर, इसराइल के बारह गोत्रों का न्याय करोगे, और जिस किसी ने घरों, या भाईयों, या बहिनों, या पिता या माता, या लड़के वालों, या खेतों को मेरे नाम के लिए छोड़ दिया है, उसको सौ गुना मिलेगा, और वो अनन्त जीवन का अधिकारी होगा, परन्तु, बहु तेरे जो पहले हैं पिछले होंगे, और जो पिछले हैं पहले होंगे। स्वर्ग का राज्य किसी ग्रहस्त के समान है, जो सवेरे निकला कि अपनी दाग की बारी में मजदूरों को लगाए, और उसने मजदूरों को एक दिनार रोज पर ठहरा कर, उन्हें अपनी दाग की बारी में भेजा। फिर पहर एक दिन चड़े निकल कर, और अनेकों को बाजार में बेकार खड़े देख कर, उनसे कहा, तुम भी दाग की बारी में जाओ, और जो कुछ ठीक है, तुम्हें दूँगा। सो वे भी गए, फिर उसने दूसरे और तीसरे पहर के निकट निकल कर, वैसा ही किया, और एक घंटा दिन रहे, फिर निकल कर औरों को खड़े पाया, और उनसे कहा, तुम क्यूं यहां दिन भर बेकार खड़े रहे, उन्होंने उससे कहा, इसलिए कि किसी ने हमें मजदूरी पर नहीं लगाया, उसने उनसे कहा, तुम भी दाग की बारी में जाओ, सांज को दाग की बारी के स्वामी ने, अपने भंडारी से कहा, मजदूरों को बुला कर, पिछलों से लेकर पहिलों तक उन्हें मजदूरी दे दे, सो जब वे आए, जो घंटा भर दिन रहे लगाये गए थे, तो उन्हें एक एक दिनार मिला, जो पहिले आए, उन्होंने ये समझा, कि हमें अधिक मिलेगा, परन्तु, उन्हें भी एक ही एक दिनार मिला, जब मिला, तो वे ग्रिहस्त पर कुड़कुडा कर कहने लगे, इन पिछलों ने एक ही घंटा काम किया, और तूने हमारे बराबर कर दिया, जिनोंने दिन भर का भार उठाया, और धूप सही, उसने उन्हें से एक को उत्तर दिया, हे मित्र, मैं तुझसे कुछ अन्याय नहीं करता, क्या तूने मुझसे एक दिनार नठहराया था, जो तेरा है, उठा ले, और चला जा, मेरी इच्छा ये है, कि जितना तुझे उतना ही इस पिछले को भी दूँ, क्या उचित नहीं कि मैं अपने माल से जो चाहूं सो करूँ, क्या तू मेरे भले होने के कारण बुरी द्रिष्टी से देखता है, इसी रीती से, जो पिछले हैं, वे पहले होंगे, और जो पहले हैं, वे पिछले होंगे, येशू यरूशलेम को जाते हुए, बाराय चेलों को एकांत में ले गया, और मार्ग में उनसे कहने लगा, देखो, हम यरूशलेम को जाते हैं, और मनुश्य का पुत्र, महायाजकों, और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा, और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे, और उसको अन्य जातियों के हाथ सौपेंगे, कि वे उसे ठटों में उड़ाएं, और कोडे मारें, और क्रूस पर चड़ाएं, और वो तीसरे दिन जिलाया जाएगा, तब जबदी के पुत्रों की माता ने अपने पुत्रों के साथ, उसके पास आकर प्रणाम किया, और वो उससे कुछ मांगने लगी, उसने उससे कहा, तू क्या चाहती है? वो उससे बोली, ये कहे कि मेरे ये दो पुत्र, तेरे राज्ये में, एक तेरे दाहिने और एक तेरे बाई बैठे, जीशो ने उत्तर दिया, तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो, जो कटोरा मैं पीने पर हूँ, क्या तुम पी सकते हो? उन्होंने उससे कहा, पी सकते हैं? उसने उनसे कहा, तुम मेरा कटोरा तो पियोगे, पर अपने दाहिने बाएं, किसी को बेठाना मेरा काम नहीं, पर जिनके लिए मेरे पिता की ओर से तयार किया गया, उन्हीं के लिए है, ये सुनकर, दसों चेले उन दोनों भाईयों पर कुरुथ हुए, ये शुने उन्हें पास बुला कर कहा, तुम जानते हो कि अन्य जातियों के हाकिम उन पर प्रभुता करते हैं, और जो बड़े हैं, वे उन पर अधिकार जताते हैं, परन्तु तुम में ऐसा न होगा, जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे, वो तुम्हारा सेवक बने, और जो तुम में प्रधान होना चाहे, वो तुम्हारा दास बने, जैसे कि मनुष्य का पुत्र, वो इसलिए नहीं आया, कि उसकी सेवा टहल की जाए, परन्तु इसलिए आया, कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे जब वे यरीहु से निकल रहे थे तो एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और देखो दो अंधे जो सड़क के किनारे बैठे थे ये सुनकर कि येशु जा रहा है पुकारकर कहने लगे लोगोंने उन्हें डाटा के चुप रहे पर वे और भी चिलाकर बोले ये प्रभू ये के हमारी आँखे खुल जाएं ये शुने तरस खाकर उनकी आँखे चुई और वे तुरंद देखने लगे और उसके पीछे हो लिए अध्याई 21 जब वे यरुशलेम के निकट पहुँचे और जैतून पहाड पर बैत फगे के पास आए तो यीशु ने दू चेलों को ये कहकर भेजा अपने सामने के गाओं में जाओ वहाँ पहुँचते ही एक गधी बंदी हुई और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ यदि तुमसे कोई कुछ कहे तो कहो प्रभु को इनका प्रयोजन है तब वो तुरंद उन्हें भेज देगा ये इसलिए हुआ कि जो वचन भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हो शियोन की बेटी से कहो देख तेरा राजा तेरे पास आता है वो नम्र है और गधे पर बैठा है वरन लादू के बच्चे पर चेलों ने जाकर जैसा हीशो ने उनसे कहा था वैसा ही किया और गध ही और बच्चे को लाकर उन पर अपने कपड़े डाले और वो उन पर बैठ गया और बहुतेरे लोगों ने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और और लोगों ने पेडों से डालियां काट कर मार्ग म और जो भीड आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी दाऊद की संतान को होशाना धन्न है वो जो प्रभु के नाम से आता है आकाश में होशाना जब उसने यरुशलेम में प्रवेश किया तो सारे नगर में हलचल मच गई और लोग कहने लगे ये कौन है लोगों ने कहा ये गलील के नासरत का भविश्य दुरक्ता येशू है येशू ने परमेश्वर के मंदिर में जाकर उन सब को जो मंदिर में लेंदेन कर रहे थे नि जगर प्रार्थना का घर कहलाएगा परन्तु तुम उसे डाकों की खोव बनाते हूँ और अंधे और लंगडे मंदिर में उसके पास आए और उसने उन्हें चंगा किया परन्तु जब महायाजकों और शास्त्रियों ने इन अध्भुत कामों को जो उसने किये और लड़को को मंदिर में दाऊद की संतान को होशाना पुकारते हुए देखा तो क्रोधित होकर उससे कहने लगे क्या तु सुनता है कि ये क्या कहते हैं यीशु ने उनसे कहा हां क्या तुमने ये कब नहीं पड़ा कि बालकों और दूद पीते बच्चों के मुह से तुने इस तुती स जिंद कराई तब वो उन्हें छोड़कर नगर के बाहर बैत नियाह को गया और वहां रात बिताई भोर को जब वो नगर को लोट रहा था तो उसे भूख लगी और अंजीर का एक पेड़ सड़क के किनारे देखकर वो उसके पास गया और पत्तों को छोड़ उसमें और कु जलना लगे और अंजीर का पेड़ तुरंत सूख गया यह देखकर चेलों ने अचमभा किया और कहा यह अंजीर का पेड़ क्योंकर तुरंत सूख गया यीशू ने उनको उत्तर दिया मैं तुम से सच कहता हूं यदि तुम विश्वास रखो और संदेह न करो तो नकेवल ये करोगे जो इस अंजीर के पेड़ से किया गया है, परंतु यदि इस पहाड से भी कहोगे कि उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ तो ये हो जाएगा, और जो कुछ तुम प्रार्थना में विश्वास से मांगोगे, वो सब तुमको मिलेगा। वो मंदिर में जाकर उपदेश कर रहा था, कि महायाजकों और लोगों के पुर्णियों ने उसके पास आकर पूछा, तु ये काम किस अधिकार से करता है और तुझे ये अधिकार किस ने दिया है। येश्व ने उनको उत्तर दिया, मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ, यदि वो मुझे बतलाओगे, तो मैं भी तुमें बताओँगा, कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ। युहन्ना का बबतिस्मा कहां से था? स्वर्क की ओर से या मनुश्यों की ओर से था? तब वे आपस में विवाद करने लगे। यदी हम कहें सुर की ओर से, तो वो हमसे कहेगा, फिर तुमने उसकी प्रतिती क्यों ना की, और यदी कहें मनुष्य की ओर से, तो हमें भीड का डर है, क्योंकि वे सव यहुन्ना को भाविशिदुखता जानते हैं। तो उन्होंने येशु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते। उसने भी उनसे कहा, तो मैं भी तुम्हें नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ, तुम क्या समझते हो। किसी मनुश्य के दो पुत्र थे, उसने पहले के पास जाकर कहा, हे पुत्र, आज दाख की बारी में काम कर। उसने उत्तर दिया, मैं नहीं जाओंगा, परंतु पीछे पच्टा कर गया। फिर दूसरे के पास जाकर ऐसा ही कहा, उसने उत्तर दिया, जी हां, जाता हूँ, परंतु नहीं गया। इन दोनों में से किसने पिता की इच्छा पूरी की? उन्होंने कहा। पहले ने। येश्यों ने उनसे कहा। और वेश्याओं ने उसकी प्रतीती की। और तुम ये देखकर पीछे भी न पच्छताए कि उसकी प्रतीती कर लेते। एक और दृष्टांत सुनो। एक ग्रिहस्त था जिसने दाख की बारी लगाई। और उसके चारों ओर बाड़ा बांधा। और उसमें रस का कुंड निकट आया तो उसने अपने दासों को उसका फल लेने के लिए किसानों के पास भेजा। पर किसानों ने उसके दासों को पकड़ कर किसी को पीटा और किसी को मार डाला और किसी को पत्थर वाह किया। फिर उसने और दासों को भेजा जो पहिलों से अधिक थे। और उन्हो उसने अपने पुत्र को उनके पास ये कहकर भेजा कि वे मेरे पुत्र का आधर करेंगे परंतु किसानों ने पुत्र को देखकर आपस में कहा ये तो वारिस है आओ उसे मार डाले और उसकी मिरास ले ले और उन्होंने उसे पकड़ा और दाक की बारी से बाहर निकाल कर मार डाला इसलिए जब दाक की बारी का स्वामी आएगा तो उन किसानों के साथ क्या करेगा उन्होंने उससे कहा वो उन बुरे लोगों को बुरी रीती से नाश करेगा और दाक की बारी का ठीका अन्य किसानों को देगा जो समय पर उसे फल दिया करेंगे इशु ने उनसे कहा, क्या तुमने कभी पवित्र शास्त्र में ये नहीं पड़ा कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था, वही कोने के सिरे का पत्थर हो गया, ये प्रभु की ओर से हुआ, और हमारे देखने में अधभुत है, इसलिए मैं तुमसे कह कहता हूं कि परमेश्वर का राज्य तुमसे ले लिया जाएगा, और ऐसी जाती को जो उसका फल लाए दिया जाएगा, जो इस पत्थर पर गिरेगा, वो चकना चूर हो जाएगा, और जिस पर ये गिरेगा, उसको पीस डालेगा, महायाजक और फरीसी उसके द्रिष्टान परन्तों को सुनकर समझ गए, कि वो उनके विशे में कहता है, और उन्होंने उसे पकड़ना चाहा, परन्तु लोगों से डर गए, क्योंकि वो उसे भविश्य द्वक्ता मानते थे। अध्याय बाइस इस पर येशु फिर उनसे द्रिष्टान्तों में कहने लगा, स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है, जिसने अपने पुत्र का विवाह किया, और उसने अपने दासों को भीजा, कि नेवता हारियों को विवाह के भोज में बुलाएं, परन्तु उन्होंने आना न चाहा, फिर उसने और दासों को ये कहकर भीजा, कि नेवता हारियों से कहो, देखो मैं भोज तयार कर चुका हूँ, और मेरे बैल और पले हुए पशु मारे गए हैं, और सब कुछ तयार है, विवाह के भोज में आओ, परन्तु वे उपेक्षा करके चल दिये, कोई अपने खेत को, कोई अपने व्यपार को, औरों ने जो बच रहे थे, उसके दासों को पकड़ कर, उनका अनादर किया और मार डाला, राजा ने क्रोध किया, और अपनी सेना भेज कर, उन हत्यारों का नाश किया, और उनके नगर को फूँक दिया, तब उसने अपने दासों से कहा, विवाह का भोज तो तयार है, परन्तु नेवता हारी योग्य नहीं ठहरे, इसलिए चोराहों में जाओ, और जितने लोग तुम्हें मिले, सब को विवाह के भोज में बुला लाओ, सो उन दासों ने सडकों पर जाकर क्या बुरे, क्या भले, जितने मिले, सब को इकठे किया, और विवाह का घर जेवन हारों से भर गया जब राजा जेवन हारों को देखने को भीतर आया तो उसने वहाँ एक मनुश्य को देखा जो विवाह का वस्त्र नहीं पहने था उसने उससे पूछा हे मित्र तू विवाह का वस्त्र पहने बिना यहां क्यूं आ गया? उसका मुह बंध हो गया तब राजा ने सेवकों से कहा इसके हाथ पाउं बांध कर उसे बाहर अंधिहारे में डाल दो वहां रोना और दाथ पीसना होगा क्यूंकि बुलाए हुए तो बहुत परंतु चुने हुए थोड़े हैं तब फरीशियों ने जाकर आपस में विचार किया कि उसको किस प्रकार बातों में फसाएं सो उन्होंने अपने चेलों को हे रोधियों के साथ उसके पास ये कहने को भेजा हे गुरू हम जानते हैं कि तू सच्चा है और परमेश्वर का मार्ग सच्चाई से सिखाता है और किसी की परवाह नहीं करता क्योंकि तू मनुश्यों का मुँद देखकर बाते नहीं करता इसलिए हमें बता तू क्या समझता है कैसर को कर देना उचीत है कि नहीं येशु ने उनकी दुष्टता जानकर कहा, हे कपटियो, मुझे क्यूं परकते हो, करका सिक्का मुझे दिखाओ. तब वे उसके पास एक दीनार ले आए, उसने उनसे पूछा, ये मुर्ती और नाम किसका है? उन्होंने उससे कहा, कैसर का, तब उसने उनसे कहा, जो कैसर का है, वो कैसर को, और जो परमेश्वर का है, वो परमेश्वर को दो. ये सुनकर उन्होंने अचमभा किया, और उसे छोड़ कर चले गए. उसी दिन, सदूकी, जो कहते हैं, कि मरे हुआं का पुनरुथान है ही नहीं, उसके पास आए और उससे पूछा, हे गुरू, मुसा ने कहा था, कि यदि कोई बिना संतान मर जाए, तो उसका भाई उसकी पत्नी से विवाह करके, अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे, अब हमारे यहां साथ भाई थे, पहला विवाह करके मर गया, और संतान ना होने के कारण, अपनी पत्नी को अपने भाई के लिए छोड़ गया, इसी प्रकार दूसरे और तीसरे ने भी किया, और सातों तक यही हुआ, सब के बाद वो इस्तरी भी मर गई, सो जी उठने पर, वो उन सातों में से किसकी पत्नी होगी, क्योंकि वो सब की पत्नी हो चुकी थी, जीशु ने उन्हें उत्तर दिया, तुम पवित्र शास्त्र और परमेश्वर की सामर्थ नहीं जानते, इस कारण भूल में पड़ गए हो, क्योंकि जी उठने पर विवाह शादी न होगी, परन्तु वे स्वर्ग में परमेश्वर के दूतों की नाई होंगे, मरे हूँ के जी उठने के विशय में, क्या तुमने ये वचन नहीं पड़ा, जो परमेश्वर ने तुम से कहा, कि मैं इबराहिम का परमेश्वर, और इस हाग का परमेश्वर, और याकूब का परमेश्वर हूँ, वो तो मरे हूँ का नहीं, परन्तु जीवतों का परमेश्वर है, ये सुनकर लोग उसके उपदेश से चकित हुए, जब फरीश्यों ने सुना, कि उसने सदूकियों का मुह बंद कर दिया, तो वो इकठे हुए, और उन में से एक व्यवस्थापक ने परखने के लिए उससे पूछा, हे गुरू, व्यवस्था में कौन सी आज्या बड़ी है? उसने उससे कहा, तू परमेश्वर अपने, प्रभू से अपने सारे मन, और अपने सारे प्राण, और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख, बड़ी और मुख्य आज्या तो यही है, और उसी के समान ये दूसरी भी है, कि तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख, यही दो आज्याएं सारी विवस्था और भविश्य द्वक्ताओं का आधार है, जब फरीसी इकठे थे, तो येश्यू ने उनसे पूछा, मसीह के विशे में तुम क्या समझते हो, वो किसकी संतान है, उन्होंने उससे कहा, दाउद की, उसने उनसे पूछा, तो दाउद आत्मा में होकर, उसे प्रभू क्यों कहता है, कि प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा, मेरे दहीने बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैरियों को, तेरे पावों के नीचे न कर दूँ, भला जब दाउद उसे प्रभु कहता है तो वो उसका पुत्र क्यों कर ठैरा उसके उत्तर में कोई भी एक बात न कह सका पर उस दिन से किसी को फिर से उससे कुछ पूछने का हियाव ना हुआ तईस्वा अध्याए तब यीशो ने भीड से और अपने चेलों से कहा शास्त्री और फरीसी मूसा की गद्धी पर बैठे हैं इसलिए वे तुम से जो कुछ कहीं वो करना और मानना परन्तु उनके से काम मत करना क्योंकि वे कहते तो हैं पर करते नहीं वे एक ऐसे भारी बोज को जिसका उठाना कठिन है बांध कर मनुश्यों के कंधों पर रखते हैं परन्तु आप उन्हें अपनी उंगली से भी सरकाना नहीं चाहते वे अपने सब काम लोगों को दिखाने के लिए करते हैं वे अपने तावीजों को चोड़ा करते और अपने वस्त्रों की कोरें बढ़ाते हैं जेवनारों में मुख्य मुख्य जगहें और सभा में मुख्य मुख्य आसन और बाजारों में नमसकार और मनुश्य में रब्वी कहलाना उन्हें भाता है परंटु तुम रब्वी ना कहलाना क्योंकि तुमारा एक ही गुरु है और तुम सब भाई हो और पृत्वी पर किसी को अपना पिता न कहना क्योंकि तुम्हारा एक ही पिता है जो स्वर्ग में है और स्वामी भी न कहलाना क्योंकि तुम्हारा एक ही स्वामी है अर्थात मसीह जो तुम में बड़ा हो वो तुम्हारा सेवक बने जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा, वो छोटा किया जाएगा. न तो आप ही उसमें प्रवेश करते हो और न उसमें प्रवेश करने वालों को प्रवेश करने देते हो. हे कपटी शास्त्रियों और फरीस्यों तुम पर हाए। तुम एक जन को अपने मत में लाने के लिए सारे जल और थल में फिरते हो। और जब वो मत में आ जाता है तो उसे अपने से दूना नर्किय बना देते हो। हे अंधे अगवो तुम पर हाए। जो कहते हो कि यदि कोई मंदिर की शपत खाए तो कुछ नहीं। परंतु यदि कोई मंदिर के सोने की सौगंद खाए तो उससे बन्ध जाएगा। हे मुर्खो और अंधो कौन बड़ा है? सोना या मंदिर जिससे सोना पवित्र होता है। फ ये अंधो कौन बड़ा है? भेंट या वेदी जिससे भेंट पवित्र होती है। इसलिए जो वेदी की शपत खाता है वो उसकी और जो कुछ उसपर है उसकी भी शपत खाता है। और जो मंदिर की शपत खाता है वो उसकी और उसमें रहने वालों की भी शपत खाता है। और कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम पोदीने और सौफ जीरे का दस्वा अंश देते हो, परन्तु तुमने विवस्था की गंभीर बातों को अर्थात, न्याय, दया और विश्वास को छोड़ दिया है, चाहिए था कि तुम इन्हें भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते, हे अंधे अगवो, तुम मच्छड को तो छान डालते हो, परन्तु उट को निगल जाते हो, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम कटोरे और थाली को उपर उपर से तो माझते हो, परन्तु वे भीतर, अंधेर और असंयम स भरे हुए हैं, हे अंधे फरिसी, पहले कटोरे और थाली को भीतर से माझ, कि वे बाहर से भी स्वच्छ हो, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम चूना फिरी हुई कबरों के समान हो, जो उपर से तो सुन्दर दिखाई देती हैं, परन्तु भीतर, मुर्दों की हड्डियों और सब प्रकार की मलिंता से भरी हैं, इसी रीती से तुम भी उपर से मनुष्यों को धर्मी दिखाई देते हो, परन्तु भीतर, कपट और अधर्म से भरे हुए हो, हे कप्ती शास्त्रियों और फरिस्यों तुम पर हाए, तुम भविश्य द्वकत की कबरें समारते और धर्मियों की कबरें बनाते हो, और कहते हो कि यदि हम अपने बाप दादों के दिनों में होते, तो भविश्य द्वकताओं की हत्या में उनके साजी न होते, इससे तो तुम अपने पर हाप ही गवाई देते हो, कि तुम भविश्य द्वकताओं के घात की संतान हो, सो तुम अपने बाप दादों के पाप का घड़ा भर दो, हे सांपो, हे करैतों के बच्चो, तुम नरक के दंट से कैसे बचोगे, इसलिए देखो, मैं तुम्हारे पास भविश्य द्वक्ताओं और बुद्धी मानों और शास्त्रियों को भेजता हो, और तुम उनमें से कितनों को मार डालोगे, और क्रूस पर चड़ाओगे, और कितनों को अपनी सभाओं में कोडे मारोगे, और एक नगर से दूसरे नगर में खदेडते फिरोगे, धर्मी हाबील से लेकर बिरियाह के पुत्र, जकर्याह तक, जिसे तुमने मंदिर और वेदी के वो सब तुम्हारे सिर पर पड़ेगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, ये सब बातें इस समय के लोगों पर आ पड़ेंगी, हे यरुशलेम, हे यरुशलेम, तु जो भविश्य द्वक्ताओं को मार डालता है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें पत्थर वाह करता है, कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंकों के नीचे इकठे करती है, वैसे ही मैं भी तेरे बालकों को इकठे कर लूँ, परन्तु तुमने न चाहा, देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजाड छोड़ा जाता है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, अब से ज अध्याय चौबीस भी न छूटेगा, जो ढाया न जाएगा, और जब वो जैतून पहाड पर बैठा था, चेलो ने अलग उसके पास जाकर कहा, हमसे कहे के ये बातें कब होंगी, और तेरे आने का, और जगत के अंध का क्या चिन होगा, येशु ने उनको उत्तर दिया, सावधान रहो, कोई तुमें न भर्माने पाए, क्योंकि बहुत से ऐसे होंगे, जो मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं मसीह हूँ, और बहुतों को भर्माएंगे, तुम युद्ध और लड़ाईयों की चर्चा सुनोगे, देखो घबरा न जाना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परन्तु उस समय अंत न होगा, क्योंकि जाती पर जाती, और राज्य पर राज्य चड़ाई करेंगे, और जगह जगह अकाल पड़ेंगे, और भुई डोल होंगे, ये सब बातें पीडाओं का आरंब होंगी, तब वे खलेश दिलाने के लिए तुम्हें पकड़वाए और तुम्हें मार डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब जातियों के लोग तुमसे बैर रखेंगे, तब बहुतेरे ठोकर खाएंगे, और एक दूसरे को पकड़वाएंगे, और एक दूसरे से बैर रखेंगे, और बहुत से जूटे भविश्य द्वक्ता उठ खड़े हों उसी का उध्धार होगा और राज्ये का ये सुसमाचार सारे जगत में प्रचार किया जाएगा कि सब जातियों पर गवाही हो तब अंत आ जाएगा सो जब तुम उस उजाडने वाली घ्रनित वस्तू को जिसकी चर्चा दानियल भविश्य द्वक्ता के द्वारा हुई थी पवित्र स्थान में खड़ी हुई देखो जो पड़े वो समझे तब जो यहूदिया में हो वे पहाड़ों पर भाग जाएं जो कोठे पर हो वो अपन के लिए हाए हाए और प्रार्थना किया करो कि तुम्हें जाड़े में या विश्राम के दिन भागना न पड़ी क्योंकि उस समय ऐसा भारी क्लेश होगा जैसा जगत के आरंब से ना अब तक हुआ और न कभी होगा यदि वे दिन घटाए न जाते तो कोई प्राणी न बश परन्तु चुने हुओं के कारण वे दिन घटाए जाएंगे उस समय यदि कोई तुमसे कहे देखो मसीह यहाँ है या वहाँ है तो प्रतीती न करना क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्य द्वक्ता उठ खड़े होंगे और ऐसे बड़े चिन और अधभुत काम इसलिए यदि वे तुम से कहें देखो वो जंगल में है तो बाहर न निकल जाना देखो वो कोठरियों में है तो प्रतीती न करना क्योंकि जैसे बिजली पूर्व से निकल कर पश्चिम तक चमक जाती है वैसा ही मनुष्य के पुत्र का भी आना होगा जहां लोथ हो वहीं गिद्ध इकठे होंगे उन दिनों के कलेश के बाद तुरंत सूर्य अंधिहारा हो जाएगा और चान का प्रकाश जाता रहेगा और तारे आकाश से गिर पड़ेंगे और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएंगी तब मनुष्य के पुत्र का चिन आकाश में दिखाई देगा और तब पृत्वी के सब कुलों के लोग चाती पीटेंगे और मनुष्य के पुत्र को बड़ी सामर्थ और एश्वर्य के साथ आकाश के बादनों पर आते देखेंगे और वो तुरही के बड़े शब्द के साथ अपने दूतों को भीजेगा और वे आकाश के इस छोर से उ उसके चुने हूँ को इकठा करेंगे अंजीर के पेड़ से ये दृष्टांत सीखो जब उसकी डाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है इसी रीती से जब तुम इन सब बातों को देखो तो जान लो कि वो निकट है वरंद्वार ही पर है मैं तुमसे सच कहता हूँ जब तक ये सब बातें पूरी न हो ले तब तक ये पीड़ी जाती न रहेगी आकाश और पृत्वी तल जाएंगे परन्तु मेरी बातें कभी न टलेंगी उस दिन और उस घड़ी के विशय में कोई नहीं जानता नस्वर के दूत और न पुत्र परन्तु केवल पिता जैसे नूह के दिन थे वैसा ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा क्योंकि जैसे जल प्रलय से पहले के दिनों में जिस दिन तक की नूह जाहाज पर न चड़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें शादी होती थी और जब तक जल प्रलय आकर उन सब को बहा न ले गया, तब तक उनको कुछ भी मालूम न पड़ा, वैसे ही मनुष्य के पुत्र का आना भी होगा, उस समय दो जन खेत में होंगे, एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा, दो स्त्रियां चक्की पीस्ती र परंतु ये जान लो, कि यदि घर का स्वामी जानता हो, कि चोर किस पहर आएगा, तो जागता रहता और अपने घर में सेंद लगने न देता, इसलिए तुम भी तयार रहो, क्योंकि जिस घड़ी के विशय में तुम सोचते भी नहीं हो, उसी घड़ी मनुष्य का पुत्र जाएगा, सो वो विश्वास योग्य और बुद्धिमान दास कौन है, जिसे स्वामी ने अपने नौकर चाकरों पर सरदार ठहराया, कि समय पर उन्हें भोजन दे, धन्य है वो, जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए, मैं तुम से सच कहता हूँ, वो उसे अपनी सार पर सरदार ठहराएगा, परन्तु यदि वो दुष्ट दास सोचने लगे कि मेरे स्वामी के आने में देर है, और अपने साथी दासों को पीठने लगे, और प्यक्कडों के साथ खाए पिये, तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन आएगा, जब वो उसकी बाट न जोहता हो, और उसे भारी ताड़ना देकर उसका भाग कप्टियों के साथ ठहराएगा, वहां रोना और दात पीसना होगा। अपनी मशालें लेकर दुले से भेंट करने को निकली, उनमें पांच मूर्ख और पांच समझदार थी, मूर्खों ने अपनी मशालें तो ली, परन्तु अपने साथ तेल नहीं लिया, परन्तु समझदारों ने अपनी मशालों के साथ अपनी कुपियों में तेल भी भर लि जब दूले के आने में देर हुई तो वे सब उंगने लगी और सो गए आधी रात को धूम मची कि देखो दूला आ रहा है उससे भेंट करने के लिए चलो तब वे सब कुमारिया उठकर अपनी मशालें ठीक करने लगी और मुर्खों ने समझदारों से कहा अपने तेल में से कुछ हमें भी दो क्योंकि हमारी मशालें बुजी जाती हैं परंतु समझदारों ने उत्तर दिया कि संभव है हमारे और तुमारे लिए पूरा न हो भला तो ये है कि तुम बेचने वालों के पास जाकर अपने लिए मोल ले लू जब वे मोल लेने को जा रही थी तो दुलहा आ पहुँचा और जो तयार थी वे उसके साथ विवाह के घर में चली गई और द्वार बंद किया गया इसके बाद वे दूसरी कुवानिया भी आकर कहने लगी हे स्वामी हे स्वामी हमारे लिए द्वार खोल दे उसने उत्तर दिया मैं तुम से सच कहता हूँ मैं तुम्हे नहीं जानता इसलिए जाकते रहो क्योंकि तुम न उस दिन को जानते हो न उस घड़ी को क्योंकि ये उस मनुष्य कीसी दशा है जिसने परदेश को जाते समय अपने दासों को बुला कर अपनी संपत्ती उनको सौप दी उसने एक को पांच तोड़े दूसरे को दो और तीसरे को एक अर्थात हर एक को उसकी सामर्थ के अनुसार दिया और तब परदेश चला गया तब जिसको पांच तोड़े मिले थे उसने तुरंत जाकर उनसे लेन देन किया और उससे पांच तोड़े और कमाए इसी रीती से जिसको दो मिले थे उसने भी दो और कमाए परंतु जिसको एक मिला था, उसने जाकर मिट्टी खो दी और अपने स्वामी के रूपए छिपा दिये बहुत दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा जिसको पांच तोड़े मिले थे, उसने पांच तोड़े और लाकर कहा तुने मुझे पांच तोड़े सौपे थे, देख मैंने पांच तोड़े और कमाए हैं उसके स्वामी ने उससे कहा धन्य हे अच्छे और विश्वास योग्य दास तु थोड़े समय में विश्वास योग्य रहा मैं तुझे बहुत वस्तों का अधिकारी बनाऊंगा अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो और जिसको दो तोड़े मिले थे उसने भी आकर कहा हे स्वामी तुने मुझे दो तोड़े स्वाँपे थे देख मैंने दो तोड़े और कमाए उसके स्वामी ने उससे कहा धन्य हे अच्छे और विश्वास योग्य दास तु थोड़े में विश्वास योग्य रहा मैं तुझे बहुत वस्तूओं का अधिकारी बनाऊंगा अपने स्वामी के आनंद में संभागी हो तब जिसको एक तोड़ा मिला था उसने आकर कहा हे स्वामी मैं तुझे जानता था कि तु कठोर मनुश्य है तु जहां कहीं नहीं बोता वहां काटता है और जहां नहीं छीनता वहां से बटोरता है सो मैं डर गया और जाकर तेरा तोड़ा मिट्टी में छिपा दिया देख जो तेरा है वो ये है उसके स्वामी ने उसे उत्तर दिया हे दोश्ट और आलसी दास जब तु ये जानता था कि जहां मैंने नहीं बोया वहां से काटता हूँ और जहां मैंने नहीं छीन्टा वहां से बटोरता हूँ तो तुझे चाहिए था कि मेरा रूपया सर्राफों को दे देता तब मैं आकर अपना धन ब्याज समेत ले लेता इसलिए वो तोड़ा उससे ले लो और जिसके पास दस तोड़े हैं उसको दे दो क्योंकि जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा परन्तु जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा और इस निकम्मे दास को बाहर के अंधेरे में डाल दो जहां रोना और दांत पीसना होगा जब मनुश्य का पुत्र अपनी महिमा में आएगा और सब स्वर्ग दूत उसके साथ आएंगे तो वो अपनी महिमा के सिंहासन पर विराजमान होगा और सब जातियां उसके सामने इकठी की जाएंगी जैसा रखवाला भेडों को बकरियों से अलग कर देता है वैसा ही वो उन्हें एक दूसरे से अलग करेगा वो भेडों को अपनी दहिनी और बकरियों को बाई और खड़ी करेगा तब राजा अपनी दहिनी और वालों से कहेगा हे मेरे पिता के धन्ने लोगो आओ उस राज्ये के अधिकारी हो जाओ जो जगत के आदी से तुम्हारे लिए तैयार किया हुआ है क्योंकि मैं भूका था और तुमने मुझे खाने को दिया मैं प्यासा था और तुमने मुझे पानी पिलाया मैं परदेशी था तुमने मुझे अपने घर में ठहराया मैं नंगा था तुमने मुझे कपड़े पहिनाए मैं बिमार था तुमने मेरी सुधी ली मैं बंदी ग्रह में था तुम मुझसे मिलने आए तब धर्मी उसको उत्तर देंगे कि हे प्रभु हमने कब तुझे भूका देखा और खिलाया या प्यासा देखा और पिलाया हमने कब तुझे परदेशी देखा और अपने घर में ठहराया या नंगा देखा और कपड़े पहनाये हमने कब तुझे बिमार या बंदी ग्रह में देखा और तुझसे मिलने आए, तब राजा उन्हें उत्तर देगा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुमने जो मेरे इन छोटे से छोटे भाईयों में से किसी एक के साथ किया, वो मेरे ही साथ किया, तब वो बाई ओर वालों से कहे गई है, क्योंकि मैं भूका था और तुमने मुझे खाने को नहीं दिया, मैं प्यासा था और तुमने मुझे पानी नहीं पिलाया, मैं परदेशी था और तुमने मुझे अपने घर में नहीं ठहराया, मैं नंगा था और तुमने मुझे कपड़े नहीं पहिनाए, बीमार औ और बंदी ग्रह में था और तुमने मेरी सुधी न ली तब वे उत्तर देंगे। अनन्तु धर्मी अनन्त जीवन में प्रवेश करेंगे। पुत्र क्रूस पर चड़ाय जाने के लिए पकड़वाया जाएगा। तब महायाजक और प्रजा के पुर्निय काइफा नाम महायाजक के आंगन में इकठे हुए। और आपस में विचार करने लगे कि यीशु को चल से पकड़ कर मार डाले। परंतुवे कहते थे कि परव के समय नहीं कहीं ऐसा ना हो के लोगों में बलवा मत जाए। जब यीशु बैत नियाह में शमावन कोड़ी के घर में था, तो एकस्त्री संग मरमर के पात्र में बहु मोल इत्र लेकर उसके पास आई। और जब वो भोजन करने बैठा था, तो उसके सिर पर उंडेल दिया। ये देखकर उसके चेले, रिसियाए और कहने लगे। इसका क्यों सत्यानाश किया गया। ये तो अच्छे दाम पर बिककर कंगालों को बांटा जा सकता था। जगत में जहां कहीं ये सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम का वरणन भी उसके स्मरण में किया जाएगा। तब यहूदा इस क्रियोती नाम पारह चेलों में से एक ने महायाजकों के पास जाकर कहा। यदी मैं उसे तुम्हारे हाथ पकडवा दूँ, तुम मुझे क्या दोगे। उन्होंने उसे तीस जान्दी के सिक्के दौल कर दे दिये। और वो उसी समय से उसे पकडवाने का अफसर ढूंड में लगा। अख मीरी रोटी के पर्व के पहले दिन, चेले यीशू के पास आकर पूछने लगे, तु कहा चाहता है कि हम तेरे लिए फसर खाने की तयारी करें। उसने कहा, नगर में फुलाने के पास जाकर उससे कहो, गुरू कहता है, मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ ते के लिए बैठा, जब वे खा रहे थे, तो उसने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम में से एक मुझे पकडवाएगा। इस पर वे बहुत उदास हुए, और हर एक उससे पूछने लगा, हे गुरू, क्या वो मैं हूँ? उसने उत्तर दिया, जिसने मेरे साथ थाली में ह हाथ डाला है, वही मुझे पकडवाएगा, मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य के लिए शोक है, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकडवाया जाता है, यदि उस मनुष्य का जन ना होता, तो उसके लिए भल तब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने कहा ए रब्भी क्या वो मैं हूँ उसने उससे कहा तू कह चुका जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और चेलों को दे कर कहा लोग खाओ ये मेरी देह है फिर उसने कटोरा लेकर धन्यव मेरा वो लोहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित बहाया जाता है मैं तुमसे कहता हूँ कि दाख का ये रस उस दिन तक कभी ना पीऊंगा जब तक तुम्हारे साथ अपने पिता के राज्य में नया ना पीऊंगा फिर वे भजन गाकर जैतून पहाड़ पर गए तब हीशु ने उनसे कहा तुम सब आज ही रात को मिरे विशय में ठोकर खाओगे क्योंकि लिखा है मैं चरवाहे को मारूंगा और जुंड की भेडें तितर बितर हो जाएंगी परन्तु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊंगा इस पर पत्रस ने उससे कहा यदि सब तेरे विशय में ठोकर खाएं तो खाएं परन्तु मैं कभी भी ठोकर न खाऊंगा येशु ने उससे कहा मैं तुझ से सच कहता हूँ आज ही रात को मुर्गे के बांग देने से पहले तु तीन बार मुझसे मुकर जाएगा पत्रस ने उससे कहा यदि मुझे तेरे साथ मरना भी हो तो भी मैं तुझ से कभी नम कुरूँगा ऐसा ही सब चेलों ने भी कहा तब हीशु अपने चेलों के साथ गत समनी नाम एक स्थान में आया और अपने चेलों से कहने लगा यहीं बैठे रहना जब तक की मैं वहाँ जाकर प्रार्थना करूँ और वो पत्रस और जब्दी के दोनों पुत्रों को साथ ले गया और उदास और व्याकुल होने लगा तब उसने उनसे कहा मेरा जी बहुत उदास है यहां तक की मेरे प्राण निकला चाहते हैं तुम यहीं ठहरो और मेरे साथ जाकते रहो फिर वो थोड़ा और आगे बढ़कर मुझे बल गिरा और यह प्रार्थना करने लगा हे मेरे पिता यदी हो सके तो ये कटोरा मुझे से डल जाए तो भी जैसा मैं चाहता हूं वैसा नहीं परन्तु जैसा तू चाहता है वैसा ही हो फिर जेलों के पास आकर उन्हें सोते पाया और पत्रस से कहा क्या तुम मेरे साथ एक घड़ी भी न जाग सके जागते रहो और प्रार्थना करते रहो कि तुम परिक्षा में न पड़ो आतमा तो तैयार है परन्तु शरीर दुर्बल है फिर उसने दूसरी बार जाकर ये प्रार्थना की हे मेरे पिता यदि ये मेरे पिये बिना नहीं हट सकता तो तेरी इच्छा पूरी हो तब उसने आकर उन्हें फिर सोते पाया क्योंकि उनकी आँखें नीन से भरी थी और उन्हें छोड़कर फिर चला गया और वही बात फिर कहकर तीसरी बार प्रार्थना की तब उसने चेलों के पास आकर उनसे कहा अब सोते रहो और विश्राम करो देखो घड़ी आ पहुँची है और मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है उठो चले देखो मेरा पकड़वाने वाला निखटा पहुचा है वो ये कहे ही रहा था कि देखो यहूदा जो बारहों में से एक था आया और उसके साथ महायाजकों और लोगों के पुर्नियों की और से बड़ी भीड तलवारें और लाठियां लिये हुए आई उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था जिसको मैं चूम लूँ वही है उसे पकड़ लेना और तुरंत येशू के पास आकर कहा हे रब्बी नमस्कार और उसको बहुत चूमा येशू ने उससे कहा हे मित्र जिस काम के लिए तू आया है उसे कर ली तब उन्होंने पास आकर येशू पर हाथ डाले और उसे पकड़ लिया और देखो येशू के साथियों में से एक ने हाथ बढ़ा कर अपनी तलवार खीच ली और महायाजक के दास पर चलाकर उसका कान उड़ा दिया तब येशू ने उससे कहा अपनी तलवार काठी में रख ले क्योंकि जो तलवार चलाते हैं वे सब तलवार से नाश किये जाएंगे क्या तू नहीं समझता कि मैं अपने पिता से बिनती कर सकता हूँ और वो स्वर्ग दूतों की बारह बल्टन से अधिक मेरे पास अभी उपस्थित कर देगा परन्तु पवित्र शास्त्र की वे बातें कि ऐसा ही होना आवश्य हैं क्योंकर पूरी होगी उसी घड़ी येशू ने भीड से कहा क्या तुम तलवारे और लाठियां लेकर मुझे डाकू के समान पकड़ने के लिए निकले हो मैं हर दिन मंदिर में बैठकर उपदेश दिया करता था और तुमने मुझे नहीं पकड़ा परन्तु ये सब इसलिए हुआ है कि भविश्य द्वक्ताओं के वचन पूरे हो तब सब जेले उसे छोड़ कर भाग गए और येशू के पकड़वाने वाले उसको काईफा नाम महायाजक के पास ले गए जहां शास्त्री और पुर्णिये इकठे हुए थे और पतरस दूर से उसके पीछे महायाजक के आंगन तक गया और भीतर जाकर अंत देखने को प्यादों के साथ बैठ गया महायाजक और सारी महासभा येशू को मार डालने के लिए उसके विरोध में जूटी गवाही की खोज में थे परंतु बहुत से जूटे गवाहों के आने पर भी न पाई अंत में दो जनों ने आकर कहा इसने कहा है मैं परमेश्वर के मंदर को ढ़ा सकता हूँ और उससे तीन दिन में पना सकता हूँ तब महायाजक ने खड़े होकर उससे कहा तू कोई उत्तर नहीं देता ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं परंतु यीश्व चुप रहा महायाजक ने उससे कहा मैं तुझे जीवते परमेश्वर की शपत देता हूँ यदि तू परमेश्वर का पुत्र मसी है तो हमसे कह दे यीश्व ने उससे कहा तूने आप ही कह दिया वरन मैं तुमसे ये भी कहता हूँ कि अब से तुम मनुष्य के पुत्र को सर्व शक्ति मान की दाहिनी और बैठे और आकाश के बादलों पर आते देखोगे तब महायाजक ने अपने वस्त्र फाड़ कर कहा इसने परमेश्वर की निंदा की है अब हमें गवाहों का क्या प्रयूजन देखो तुमने अभी ये निंदा सुनी है तुम क्या समझते उन्होंने उत्तर दिया ये वद होने के योग्य है तब उन्होंने उसके भूँ पर थूका और उसे घूसे मारे और उन्हे थपड मार कर कहा यह मसी हमसे भविशवानी करके कहें किसने तुझे मारा और पत्रस बाहर आंगन में बैठा हुआ था कि एक लॉंडी ने उसके पास आकर कहा तू भी इशु गलीली के साथ था देखकर उनसे जो वहां थे कहा यह भी तो यीशु नासरी के साथ था उसने शपत खाकर फिर इंकार किया थोड़ी देर के बाद जो वहां खड़े थे उन्होंने पत्रस के पास आकर उससे कहा तू भी उनमें से एक है क्योंकि तेरी बोली तेरा भेत खोल देती है तब वो धिकार देने और शपत खाने लगा मैं उस मनुष्य को नहीं जानता और तुरंत मुर्ग ने बाद दी तब पत्रस को यीशु की कही हुई बात समरण आई कि मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वो बाहर जाकर फूट फूट कर रोने लगा अध्याय सत्ताइस जब भोर हुई तो सब महायाजकों और लोगों के पुर्णियों ने यीशु के मार डालने की सम्मती की और उन्होंने उसे बांधा और ले जाकर पीला तुस हाकिम के हाथ में सौप दिया जब उसके पकड़वाने वाले यहूदा ने देखा कि वो दोशी ठहराया गया है तो वो पस्ताया और वे तीस चांदी के सिक्के महायाजकों और पुर्णियों के पास भेर लाया और कहा मैंने निर्दोशी को गात के लिए पकड़वा कर पाप किया है उन्होंने कहा आमे क्या तू ही जान तब वो उन सिक्कों को मंदिर में फेंक कर चला गया और जाकर अपने आप को भासी दी महायाजकों ने उन सिक्कों को लेकर कहा इन्हें भंडार में रखना उचित नहीं क्योंकि ये लहू का दाम है सो उन्होंने सम्मति करके उन सिक्कों से परदेशियों के गाड़ने के लिए कुमहार का खेत वो ले लिया इस कारण वो खेत आज तक लहू का खेत कहलाता है तब जो वचन यिर्मियाह भविश्य द्वक्ता के द्वारा कहा गया था वो पूरा हुआ कि उन्होंने वे तीस सिक्के अर्थात उस ठहराए हुए मूल्य को जिसे इस्राइल की संतान में से कितनों ने ठहराया था ले लिया और जैसे प्रभु ने मुझे आज्या दी थी वैसे ही उन्हें कुमहार के खेत के मूल्य में दे दिया जब यीशू हाकिम के सामने खड़ा था तो हाकिम ने उससे पूछा क्या तू यहुद्यों का राजा है यीशू ने उससे कहा तू आप ही कह रहा है जब महायाजक और पुर्निये उस पर दोश लगा रहे थे तो उसने कुछ उत्तर नहीं दिया इस पर पीला तुस ने उससे कहा क्या तू नहीं सुनता कि ये तेरे विरोध में कितनी गवाईयां दे रहे हैं परन्तु उसने उसको एक बात का भी उत्तर नहीं दिया यहां तक कि हाकिम को बड़ा आश्चरे हुआ और हाकिम की ये रीति थी कि उस पर्व में लोगों के लिए किसी एक बढ़ुए को जिसे वे चाहते थे छोड़ देता था उस समय बरब्बा नाम उनहीं में का एक नामी बढ़ुआ था सो जब वे इकठे हुए तो पीला तुस ने उनसे कहा तुम किसको चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए छोड़ दू पर अब्बा को या यिशु को जो मसी कहलाता है क्योंकि वो जानता था कि उन्होंने उसे डाह से पकड़वाया था जब वो न्याय की गद्दी पर बैठा हुआ था तो उसकी पत्नी ने उसे कहला बेजा तु उस धर्मी के मामले में हाथ ना डाला क्योंकि मैंने आज सौपन में उसके करण बहुत दुख उठाया है महायाजकों और पुर्णियों ने लोगों को उभारा कि वे वे बरब्बा को मांग लें और यिशु को नाश कराएं हाकिम ने उनसे पूछा इन दोनों में से किसको चाते हो कि तुम्हारे लिए छोड़ दू उन्होंने कहा पुर्बा को पीलत उसने उनसे पूछा फिर यिशु को जो मसी कहलाता है क्या करूँ सबने उससे कहा तो ग्रूस पर चढ़ाया जाए हाकिम ने कहा परंतु वे और भी चिला कर कहने लगी वो ग्रूस पर चढ़ाया जाए जब पीलत उसने देखा कि कुछ बन नहीं पड़ता परंतु इसके विप्रीत बुल्लड होता जाता है तो उसने पानी लेकर भीड के सामने अपने हाथ दोए और कहा सब लोगों ने उत्तर दिया इसका लोगों हम पर और हमारी संतान पर हो इस पर उसने परब्बा को उनके लिए छोड़ दिया और यिशू को गोड़े लगवा कर सौप दिया कि कुरूस पर चढ़ाया जाए तब हाकिम के सिपाहियों उनके यिशू को गिले में ले जाकर सारी पल्टन उसके जहू को इकट्टी की और उसके कमड़े उतारकर उसे किर्मजी बागा पहनाई और कांटों का मुकुत खूथ कर उसके सिर्पर रखा और उसके दाहिने हाथ में सरकंडा दिया और उसके आगे घुटने टेक कर उसे धट्टे में उड़ाने लगे ए यहूदियों के राजा नमस्कार और उसपर थूका और वही सरकंडा लेकर उसके सिर्पर बारने लगे जब वे उसका धट्टा कर चुके तो वो बागा उसपर से उतार कर फिर उसी के कपड़े उसे पहनाए और क्रूस पर चड़ाने के लिए ले चले बाहर जाते हुए उन्हें शमावन नाम एक कुरैनी मनुष्य मिला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि उसका क्रूस उठा ले चले और उस स्थान पर जो गुलगुता नाम की जगा अर्थात खोपड़ी का स्थान कहलाता है पहुँचकर उन्होंने पित मिलाया हुआ दाख रस उसे पीने को दिया परंतु उसने चक कर पीना न चाहा तब उन्होंने उसे क्रूस पर चड़ाया और चिठ्थियां डाल कर उसके कपड़े बाट लिये और वहां बैठकर उसका पहरा देने लगे और उसका दोश पत्र उसके सिर के उपर लगाया ये यहूदियों का राजा यीशु है तब उसके साथ दो डाकू एक दाहिने और एक बाए कुरूसों पर चड़ाये गए और आने जाने वाले सिर हिला हिला कर उसकी निंदा करते थे और ये कहते थे ए मंदिर के ढाने वाले और तीन दिन में बनाने वाले अपने आपको तो बचा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो कुरूस पर से उतरा इसी रीती से महायाजक भी और अपने को नहीं बचा सकता ये तो इसराइल का राजा है कुरूस पर से उतराए तो हम उस पर विश्वास करें उसने परमेश्वर पर भरोसा रखा है यदि वो इसको चाहता है तो आप इसे छुडा ले क्योंकि इसने कहा था मैं परमेश्वर का पत्र ही इसी प्रकार डाकू भी जो उसके साथ कुरूसों पर चड़ाए गए थे उसकी निंदा करते थे दो पहर से लेकर तीसरे पहर तक उस सारे देश में अंधेरा चाया रहा तीसरे पहर के निकट यीशु ने बड़े शब्दों से पुकार कर कहा अर्थात ए मेरे परमेश्वर ए मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया जो वहां खड़े थे उन में से कितनों ने ये सुन कर कहा वो थो एलिया को पुकारता है उन में से एक तुरंत दोड़ा और स्पंज लेकर सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रख कर उसे चुसाया और उने कहा रह जाओ देखें एलिया उसे बचाने आता है कि नहीं तब यीशु ने फिर बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये और देखो मंदिर का पर्दा उपर से नीचे तक भटकर दो टुपड़े हो गया और धर्ती डोल गई और चटाने दड़क गई और कबरे खुल गई और सोय हुए पवित्र लोगों की बहुत लो थे जी उठी और उसके जी उठने के बाद वे खबरों में से निकलकर पवित्र नगर में गए और पहतों को दिखाई दिये तब सूबेदार और जो उसके साथ यीशू का पहरा दे रहे थे धुई डोल और जो कुछ हुआ था देखकर अत्यंत डर गए और कहा सच मुझ ये परमेश्वर का पुत्र था वह बहुत सी स्त्रियां जो गलील से यीशू की सेवा करती हुई उसके साथ आई थी दूर से ये देख रही थी उनमें मरियम मगतलीदी और याकूब और योसेस की माता मरियम और जब्दी के पुत्रों की माता थी जब सांज हुई तो यूसूफ नाम अरियम तिहा का एक धनी मनुश्य जो आप ही यीशू का चेला था आया उसने पीलात उसके पास जाकर यीशू की लाश मांगी इस पर पीलात उसने दे देने की आग्या दी यूसूफ ने लाश को लेकर उसे उज्जवल चादर में लपेटा और उसे अपनी नई कबर में रखा जो उसने चट्टान में खुदवाई थी और कबर के द्वार पर बड़ा पत्थर लुड़का कर चला गया और मर्यम मगद लीनी और दूसरी मर्यम वहां कबर के सामने बैठी थी दूसरे दिन जो तैयारी के दिन के बाद का दिन था महाँ याजकों और फरीसियों ने पीला तुसके पास इकठे होकर कहा हे महाराज हमें स्मरण है कि उस भर्माने वाले ने अपने जीते जी कहा था मैं तीन दिन के बाद जी उठूंगा तो आग्या दे कि तिसरे दिन तक कबर की रखवाली की जाए ऐसा नो हो कि उसके चेले आकर उसे चुरा ले जाए और लोगों से कहने लगें कि वह मरे हुँ में से जी उठा है तब पिछला धोका पहले से भी बुरा होगा पीरत उसने उनसे कहा सो वे पहरों को साथ लेकर गए और पत्थर पर मुहर लगा कर कबर की रखवाली की अध्याय अठाइस सब्द के दिन के बाद सब्दा के पहले दिन पहपढ़ते ही मर्यम मगदलीनी और दूसरी मर्यम कबर को देखने आई और देखो एक बड़ा भूई डोल हुआ क्योंकि प्रभू का एक दूद स्वर्ग से उतरा और पास आकर उसने पत्थर को लुड़ा दिया और उस पर बैठ गया उसका रूप बिजली कासा और उसका वस्त्र पाले की नाई उज्वल था उसके भय से पहरुए काप उठे और मृतक समान हो गए स्वर्ग दूद ने इस द्रियों से कहा तुम मट डरो मैं जानता हूँ कि तुम ये शुकुत जो कूस पर चड़ाय गया था रूप की हो वो यहाँ नहीं है पर तुम अपने वचल के अनुसा जी उठाए आवा ये स्थान देखो जहा प्रभर पड़ा था और शिगर जाकर उसके चेलों से खाओ वो मर्त कोमे से जी उठाए और देखो वो तुम से भेह में गलील को जाता है वहाँ उसका दर्शित पाओ देखो मैं तुम से कह दिया और वे भय और बड़े आनंद के साथ कबर से शीकर लोट कर उसके चेलों को समाचार देने के लिए दोड़ गई और देखो येशु उन्हें मिला और कहा सलाम और उन्होंने पास आकर और उसके पाओ पकड़ कर उसको दंडवत किया तब येशु ने उनसे कहा मत डरो मेरे भाईयों से जाकर कहो कि गलील को जले जाएं वहाँ मुझे देखेंगे वे जाही रही थी कि देखो पहरूं में से कितनों ने नगर में आकर पूरा हाल महा याजकों से कह सुनाया तब उन्होंने पुर्णियों के साथ इकठे होकर सम्मती की और सिपाहियों को बहुत चांदी देकर कहा ये कहना के रात को जब हम सो रहे थे तो उसके चेले आकर उसे चुरा ले गए और यदि ये बात हाकिम के कान तक पहुँचेगी तो हम उसे समझा लेंगे और तुम्हें जोखिम से बचा लेंगे सो उन्होंने रुपई लेकर जैसा सिखाए गए थे वैसा ही किया और ये बात आज तक यहूदियों में प्रचलित है और ग्यार है चेले गलील में उस पहाड़ पर गए जिसे येशु ने उन्हें बताया था और उन्होंने उसके दर्शन पाकर उसे प्रणाम किया पर किसी किसी को संदे हुआ येशु ने उनके पास आकर कहा स्वर्ग और प्रिथ्वी का सारा अलिकार मुझे दिया गया है इसलिए तुम जाकर सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता और पुत्र और पवित्रात्मा के नाम से बप्तिस्मा दो और उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्या दी है मानना सिखाओ और देखो मैं जगत के अंत तक सदय तुम्हारे संग हूँ मर्कुस रचित सुसमाचार पहला अध्याए परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह के सुसमाचार का आरंभ जैसे यशा याह भविश्य द्वक्ता की पुस्तक में लिखा है देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो और उसकी सड़कें सीधी करो युहन्ना आया जो जंगल में बप्तिस्मा देता और पापों की क्षमा के लिए मन फिराव के बप्तिस्मा का प्रचार करता था और सारे यहूदिया देश के और यरुशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास कए और अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बप्तिस्मा लिया युहन्ना उट के रोम का वस्त्र पहने और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे रहता था और टिड्डियां और बन मधु कहाया करता था और ये प्रचार करता था मेरे बाद वो आने वाला है जो मुझसे शक्तिमान है मैं इस योग्य नहीं कि जुक कर उसके जूतों का बंध खोलू मैंने तो तुम्हें पानी से बप्तिस्मा दिया है पर वो तुम्हें पवित्र आत्मा से बप्तिस्मा देगा उन दिनों येशु ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में युहन्ना से बप्तिस्मा लिया और जब वो पानी से निकल कर उपर आया तो तुरंट उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कभूतर की नाई अपने उपर उतरते देखा और ये आकाश वानी हुई तु मेरा प्रिये पुत्र है तुझसे मैं प्रसल्दू हूँ तब आत्मा ने तुरंट उसको जंगल की और भेजा और जंगल में चालीस दिन तक शैतान ने उसकी परीक्षा की और वो वन पशुओं के साथ रहा और स्वर्ग दूत उसकी सेवा करते रहे युहन्ना के पकड़वाय जाने के बाद यिशु ने गलील में आकर परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार प्रचार किया और कहा समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज्य निकट आगया है मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो गलील की जील के किनारे जाते हुए उसने शमौन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा क्योंके वे मचुए थे और यीशु ने उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ, मैं तुमको मनुश्यों के मचुए बनाऊंगा वे तुरंट जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिये और कुछ आगे बढ़कर उसने जबदी के पुत्र याकूब और उसके भाई युहन्ना को नाव पर जालों को सुधारते देखा उसने तुरंट उन्हें बुलाया और वे अपने पिता जबदी को मजदूरों के साथ नाव पर छोड़कर उसके पीछे चले गए और वे कफरन हूम में आए और वो तुरंट सब्द के दिन सभा के घर में जाकर उपदेश करने लगा लोग उसके उपदेश से चकित हुए क्योंकि वो उन्हें शास्तियों की नाई नहीं परन्तु अधिकारी की नाई उपदेश देता था और उसी समय उनकी सभा के घर में एक मनुष्य था जिसमें अशुध आत्मा थी उसने चिला कर कहा एई एशु नास्री हमें तुस्से क्या का या तु अबे नाश करने आया है मैं तुझे चानता हूँ तु काउन है परमेश्वर का पावित्रचन येशु ने उसे डाट कर कहा चुप रह और उसमें से निकल जा तब अशुध आत्मा उसको मरोड कर और बड़े शब्द से चिला कर उसमें से निकल गई इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए हापस में वाद विवात करने लगे ये क्या बात है ये तो कोई नया उतीश है वो अधिकार के साथ अशुध आत्माओं को भी आग्या देता है और वे उसकी आग्या मानती है सो उसका नाम तुरंथ गलील के आसपास के सारे देश में हर जगह फैल गया और वो तुरंथ आराधनालय में से निकल कर याकूब और यूहन्ना के साथ शमौन और अंद्रियास के घर आया और शमौन की सास जवर से पीडित थी और उन्होंने तुरंथ उसके विशय में उससे कहा तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़ कर उसे उठाया और उसका जवर उतर गया और वो उनकी सेवा टहल करने लगी संध्या के समय जब सूर्य डूग गया तो लोग सब बीमारों को और उन्हें जिन में दुश्टात्माई थी उसके पास लाए और सारा नगर द्वार पर इकठा हुआ और उसने बहुतों को जो नाना प्रकार की बीमारियों से दुखी थे चंगा किया और बहुत दुश्टात्माओं को निकाला और दुश्टात्माओं को बोलने न दिया क्योंकि वे उसे पहचानती थी और भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वो उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा तब शमौन और उसके साथ ही उसकी खोज में गये जब वो मिला तो उससे कहा सब लोग तुझे ढून रहे हैं उसने उनसे कहा आओ, हम कहीं और आसपास की बस्तियों में जाएं कि मैं वहां भी प्रचार करूँ क्योंकि मैं इसी लिए निकला हूँ सो वो सारे गलील में उनकी सभाओं में जा जाकर प्रचार करता और दुष्ट आत्माओं को निकालता रहा और एक कोड ही ने उसके पास आकर उससे बिनती की और उससे कहा वो यदि तू चाहे तो मुझे शुद्ध कर सकता है उसने उसपर तरस खाकर हात बढ़ाया और उसे चुगर कहा मैं चाहता हूं तू शुद्ध हो जा और तुरंट उसका कोड जाता रहा और वो शुद्ध हो गया तब उसने उसे चिता कर तुरंद विदा किया और उसे कहा देख किसी से कुछ मत कहना परंतु जाकर अपने आपको याजक को दिखा और अपने शुद्ध होने के विशय में जो कुछ मूसा ने ठहराया है उसे भेंट चड़ा कि उस पर गवाही हो। परंतु वो बाहर जाकर इस बात को बहुत प्रचार करने और यहां तक फैलाने लगा के यीशु फिर खुलम खुला नगर में न जा सका परंतु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चहु और से लोग उसके पास आते रहे। दूसरा अध्याय कई दिन के बाद वो फिर कफरन हूम में आया और सुना गया कि वो घर में है। फिर इतने लोग इकठे हुए कि द्वार के पास भी जगहें नहीं मिली। वो उन्हें वचन सुना रहा था और लोग एक जोले के मारे हुए को चार मनुश्यों से उठवा कर उसके पास ले आये। जब वे भीड के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्होंने उस छत को जिसके नीचे वो था खोल दिया। और जब उसे उधेर चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था नीचे लटका दिया। यीश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा। ये पुद्र तेरे बाप शमा हुए। तब कई एक शास्त्री जो वहां बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे। ये मनुश्य क्यों ऐसा कहता है। ये तो परमेश्वर की निंदा करता है। परमेश्वर को छोड़ और कौन पाप शमा कर सकता है। ये शुने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे हैं। और उनसे कहा, तुम अपने अपने मन में ये विचार क्यों कर रहे हो, सहज क्या है, क्या जोले के मारे से ये कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए, या ये कहना कि उठ अपनी खाट उठा कर चल फिर, परन्तु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप क्षमा करने का भी अधिकार है, उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझ से कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठा कर घर चला जा, वो उठा और तुरंत खाट उठा कर सब के सामने से निकल कर चला गया, इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढाई करके कहने और वो उन्हें उपदेश देने लगा, जाते हुए उसने हलफई के पुत्र को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और से कहा मेरे पीछे हो ले और वो उठकर उसके पीछे हो लिया, जब वो उसके घर में भुजन करने बैठा और बहुत से चुंगी लेने वाले और इसियों ने ये देख कर के वो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है उसके चेलों से कहा वो तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खाता पीता है येशु ने ये सुन कर उनसे कहा भले चंगों को वैद्य की आविशक्ता नहीं, परन्तु बीमारों को है, मैं धर्मियों को नहीं, परन्तु पापियों को बुलाने आया हूँ यूहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे, सो उन्होंने आकर उससे कहा यूहन्ना के चेले और फरीसियों के चेले क्यों उपवास रखते हैं? परन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते येशू ने उनसे कहा जब तक दुल्हा बरातियों के साथ रहता है क्या वे उपवास कर सकते हैं? सो जब तक दुलहा उनके साथ है तब तक वे उपवास नहीं कर सकते परन्तु वे दिन आएंगे जब दुलहा उनसे अलग किया जाएगा उस समय वे उपवास करेंगे कोरे कपड़े का पैवंद पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता नहीं तो वे पैवंद उसमें से कुछ खीच लेगा अर्थात नया पुराने से और वो और भी फट जाएगा नए दाखरस को पुरानी मश्कों में कोई नहीं रखता नहीं तो दाखरस मश्कों को भाड़ देगा और दाखरस और मश्कें दोनों नश्ट हो जाएंगी परन्तु दाख का नया रस नई मश्कों में भरा जाता है और ऐसा हुआ कि वो सब्द के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बाले तोड़ने लगे तब फरीसियों ने उससे कहा ये सब के दिन वह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं उसने उनसे कहा क्या तुमने कभी नहीं पड़ा कि जब दाउद को आवशकता हुई और जब वो और उसके साथी भूके हुए तब उसने क्या किया था उसने क्यों कर अभियातार महायाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भेंट की रोटियां खाई जिनका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी और उसने उनसे कहा सब्द का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है नकि मनुष्य सब्द के दिन के लिए इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्द के दिन का भी स्वामी है तीसरा अध्याय और वो आराधनालय में फिर गया वहाँ एक मनुष्य था जिसका हाथ सूक गया था वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे थे कि देखें वो सब्द के दिन में उसे चंगा करता है अत्वा नहीं उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा बीच में खड़ा हो और उनसे कहा क्या सब्द के दिन भला करना उचित या बुरा करना प्राण को बचाना या मारना वे चुप रहे और उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर क्रोध से चारों ओर देखा और उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बाहर जाकर तुरंक हेरोधियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और यीशु अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भीर उसके पीछे हो ली और यहूदिया और यरुशलेम और इदूमिया से यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीर ये सुनकर के वो कैसे आश्चर्य के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीर के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे कि वे मुझे दबा न सके उसने बहुतों को चंगा किया था और जितने लोग रोग से क्रसित थे उसे चूने के लिए उस पर गिर पड़ते थे अशुद्ध आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पड़ती थी और चिला कर कहती थी तू परमेश्वर का पुत्र है और उसने उन्हें बहुत चिताया कि वे उसे प्रगट ना करें फिर वो पहाड पर चढ़ गया और जिन्हें वो चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुरुषों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वो उन्हें भेजे के प्रचार करें और दुश्टात्माओं के निकालने का अधिकार रखें और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जबदी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई युहन्ना जिनका नाम उसने बु अनर्गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा और अंद्रियास, फिलिपुस, बर्तुलमई, मत्ती, धोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन का नानी और यहूदा, सकरियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया और वो घर में आया और ऐसी भीड इकठी हो गई कि वे रोटी भी न खा सके जब उसके कुटुम्बियों ने ये सुना तो उसे पकड़ने के लिए निकले क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे ये कहते थे उसमें शैतान है और ये भी कि वो दुष्टात्माओं के सरदार की सहायता से दुष्टात्माओं को निकलता है और वो उन्हें पास बुलाकर उनसे दृश्टानतों में कहने लगा शैतान क्यों कर शैतान को निकाल सकता है यदि किसी राज्य में भूट पड़े तो वो राज्य कैसे स्थिर रह सकता है यदि किसी घर में फूट पड़े, तो वो घर क्यों कर स्थिर रह सकेगा? और यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले, तो वो कैसे बना रह सकता है? उसका तो अंत ही हो जाता है. कोई मनुष्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर, उसका माल लूट नहीं सकता. जब तक कि वो पहले उस बलवन्त को न बांध ले और तब उसके घर को लूट लेगा. मैं तुमसे सच कहता हूँ, मनुष्यों की संतान के सब पाप निंदा जो वे करते हैं, क्षमा की जाएगी. परन्तु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद निंदा करे, वो कभी भी क्षमा न किया जाएगा. वरन वो अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है. क्योंकि वे ये कहते थे कि उसमें अशुद्ध आत्मा है. और उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा. भीर उसके आसपास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा, देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूंडते हैं. उसने उन का, देखो मेरी माता और मेरे भाई ये हैं, क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले, वही मेरा भाई और बहिन और माता है. चौथा अध्याए उसने अपने उपदेश में उनसे कहा, सुनो, एक बोने वाला बीच बोने के लिए निकला, बोते समय कुछ तो मारक के किनारे गिरा, और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया, कुछ पथरीली भूमी पर गिरा, जहां उसको बहुत मिटी न मिली, गहरी मिटी न मिलने के क जल दूगाया, और जब सूर्य निकला, तो जल गया, और जड न पकड़ने के कारण सूख गया, और कुछ तो जाडियों में गिरा, और जाडियों ने बढ़कर उसे दबा लिया, और वो फल न लाया, परन्तु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा, वो उगा और बढ़कर फल कोई 30 गुणा, कोई 60 गुणा, और कोई 100 गुणा फल लाया, और उसने कहा, जिसके पास सुनने के लिए कान हो, वो सुन ले, जब वो अकेला रह गया, तो उसके साथियों ने उन 12 समेत उससे इन दृष्टांतों के विशय में पूछा, उसने उनसे कहा, तुमको तो पिश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है, परंतु बाहर वालों के लिए सब बातें दृष्टांतों में होती हैं, इसलिए कि वे देखते हुए देखें, और उन्हें सुझाई न पड़े, और सुनते हुए सुने भी, और न समझें, ऐसा नहो कि वे फिरें और क्ष पिर उसने उनसे कहा, क्या तुम ये दृष्टांत नहीं समझते, तो फिर और सब दृष्टांतों को कैसे समझोगे, बोने वाला वचन बोता है, जो मारक के किनारे के हैं, जहां वचन बोया जाता है, ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना, तो शैतान तुरंत आकर वचन को जो उन्होंने बोया गया था, उठा ले जाता है, वैसे ही जो पथरीली भूमी पर बोय जाते हैं, ये वे हैं, जो वचन को सुनकर तुरंत आनंद से ग्रहन कर लेते हैं, परन्तु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण, वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं, इसके जब वचन के कारण, उन पर कलेश्था उपद्रव होता है, वे तुरंत ठोकर खाते हैं, और जो छाडियों में बोय गए, ये वे हैं, जिन्होंने वचन सुना, और संसार की चिंता, और धन का धोका, और और वस्तुओं का लोब, उनमें समा कर वचन को दबा देता है, और वो निश्फल रह जाता है, और जो अच्छी भूमी में बोय गए, ये वे हैं, जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं, कोई तीस गुणा, कोई साट गुणा, और कोई सौ गुणा, और उसने उन से कहा, क्या दिये को इसलिए लाते हैं, कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए, क्या इसलिए नहीं, कि दीवट पर रखा जाए, क्योंकि कोई वस्तू छिपी नहीं, जो प्रकाश में न लाई जाए, और न कुछ गुपत है, जो प्रकट न किया जाए, यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले फिर उसने उनसे कहा चौकस रहो कि क्या सुनते हो जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुमको अधिक दिया जाएगा क्योंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा परंतु जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमी पर बीज छीटे और रात को सोए और दिन को जागे और वो बीज ऐसे उगे और बढ़े कि वो न जाने पृत्वी आप से आप फल लाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तैयार दाना परन्तु जब दाना पक जाता है तब वो तुरंत हंसिया लगाता है क्योंकि कटनी आ पहुँची है फिर उसने कहा हम परमेश्वर के राज्य की उपमा किस से दें और किस द्रिष्टांत से उसका वरणन करें वो राई के दाने के समान हैं जब वो भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है परंतु जब बोया गया तो उग कर सब सागपाथ से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती है कि आकाश के पक्षी उसकी चाया में बसेरा कर सकते हैं और वो उन्हें इस प्रकार के बहुत दिर्ष्टांत दे दे कर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था और बिना दिर्ष्टांत कहे उन से कुछ नहीं कहता था परंतु एकांत में वो अपने निजचेलों को सब बातों का अर्थ बताता था उसी दिन जब सांज हुई तो उसने उनसे कहा आओ हम पार चलें और वे भीड को छोड़ कर जैसा वो था वैसा ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावे थी तब बड़ी आँधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी कि वो अब बानी से भरी जाती थी और वो आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे कहा ए गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम नाश हुए जाते हैं तब उसने उठकर आँधी को डाटा और पानी से कहा शांत रह थम जा और आँधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यूं डरते हो क्या तुमें अब तक विश्वास नहीं और वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले ये कौन है? क्या आँधी और पानी भी उसकी आज्या मानते हैं? पांचमा अध्याय और वे जील के पार गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जब वो नाव पर से उत्रा तो तुरंत एक मनुष्य जिसमें अशुध आत्मा थी कबरों से निकल कर उसे मिला वो कबरों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बांध सकता था वो बार बार बेडियों और सांकलों से बांधा गया था पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेडियों के तुकडे तुकडे कर दिये थे और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था वो लगातार रात दिन कबरों और पहाडों में चिलाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था वो ईशु को दूर ही से देख कर दोड़ा और उसे प्रणाम कर उचे शब्द से चिला कर बोला क्योंकि उसने उससे कहा था हे अशु दात्मा इस मनुष्य में से निकला उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने उससे कहा मेरा नाम सिना है क्योंकि हम बहुत है और उसने उससे बहुत बिनती की हमें इस देश से बाहर ना भेज वहां पहार पर सुवरों का एक बड़ा जुम्ड चर रहा था और उन्होंने उससे बिनती कर कहा हमें उन सुवरों में बेज़ते कि हम उनके बीतर जाए सो उसने उन्हें आग्या दी और अशुद्ध आत्मा निकल कर सुवरों के बीतर पैठ गई और जुन्ड जो कोई दो हजार का था कडाडे पर से छपट कर छील में जा बड़ा और दूब मरा और उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गामों में समाचार सुनाया और जो हुआ था लोग उसे देखने आए और ईशु के बास आकर तो उसको जिसमें दुश्टात्माई थी अर्थात जिसमें सेना समाई थी कपड़े पहने और सचेत बैठे देखकर दर गए और देखने वालों ने उसका जिसमें दुश्टात्माई थी और सुवरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया और वे उससे बिनती करके कहने लगे हमारे सिवानों से चला जा जब वो नाव पर चड़ने लगा तो वो जिसमें पहले दुश्टात्माई थी उससे बिनती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे परन्तु उसने उसे आग्या ना दी और उससे कहा अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभू ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये है वो जाकर दिक्का पुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किये और सब आश्चर्य करते थे जब यीशु फिर नाव पर गया तो एक बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई और वो जील के किनारे था और याईर नाम आराधनाले के सरदारों में से एक आया और उसे देख कर उसके पावों पर गिरा और उसने ये कहकर बहुत बिनती की कि मेरी चोटी बेटी मरने पर है तु आकर उसपर हाथ रख कि वो चंगी होकर जीवित रहे तब वो उसके साथ चला और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली यहां तक कि लोग उसपर गिरे पड़ते थे और एक स्त्री जिसको बारह वर्ष से लहु बहने का रोक था और जिसने बहुत वैद्दियों से बड़ा दुख उठाया और अपना सब माल व्याय करने पर भी कुछ लाब न उठाया था परंतु और भी रोगी हो गई थी यीशू की चर्चा सुनकर भीड में उसके पीछे से आई और उसके वस्त्र को छूलिया उसने कहा यदि मैं उसके वस्त्र को ही चूलूँगी तो जंगी हो जाऊंगी और तुरंत उसका लहु बहना बंध हो गया और उसने अपनी देह में जान लिया कि वो उस बीमारी से अच्छी हो गई यीशू ने तुरंत अपने में जान लिया कि उसमें से सामर्थ निकली है और भीड में बीछे फिर कर पूझा मेरा वस्तर किस ने चुआ उसके चेलों ने उससे कहा तु देखता है कि भीड तुछ पर गिरी बढ़ती है और तु कहता है किस ने मझे चुआ तब उसने उसे देखने के लिए जिसने ये काम किया था चारों ओर द्रिष्ट की तब वोस्त्री ये जान कर कि उसकी कैसी भलाई हुई है, दर्ती और कापती हुई आई और उसके पाउं पर गिर कर उससे सब हाल सच सच कह दिया उसने उससे कहा पुत्री तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से जा और अपनी इस बिमारी से बची रह वो ये कह ही रहा था के आराधनालय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा तेरी बेटी तो मर गई, अब गुरु को क्यों दुख देता है जो बात वे कह रहे थे उसको इश्व ने अन सुनी करके आराधनालय के सरदार से कहा मत दर केवल विश्वास रख और उसने पत्रस और याकूब और याकूब के भाई युहन्ना को छोड़ और किसी को अपने साथ आने न दिया और आराधनालय के सरदार के घर में पहुँचकर उसने लोगों को बहुत रोते और चिलाते देखा तब उसने भीतर जाकर उनसे कहा तुम क्यों हल्ला मचाते और रोते हो लड़की मरी नहीं परंतु सो रही है वे उसकी हसी करने लगे परंतु उस सबको निकाल कर लड़की के माता पिता और अपने साथियों को ले वो भीतर गया जहां लड़की पड़ी थी लड़की का हाथ पकड़ कर उससे कहा तलीता कूमी जिसका अर्थ है हे लड़की मैं तुझसे कहता हूँ उठ लड़की तुरंट उठकर चलने फिरने लगी क्योंकि वो बारा वर्ष की थी इस पर लोग बहुत चकित हो गए फिर उसने उन्हें चिता कर आग्या दी कि ये बात कोई जानने न पाए और कहा उसे कुछ खाने को दिया जाए चठा अध्याए वहां से निकल कर वो अपने देश में आया और उसके चेले उसके पीछे हो लिए सब्ध के दिन वो आराधनालय में उपदेश करने लगा और बहुत लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे इसको ये बाते कहां से आ गए और ये कौन सा ग्यान है जो उसको दिया गया है और कैसे सामर्थ के कान उसके हाथों से प्रकट होते है इसलिए उन्हों ने उसके विशय में ठोकर खाई ये शू ने उनसे कहा भविश्य द्वक्ता अपनी देश और अपने कुटुम और अपने घर को छोड़ और कहीं भी निरादर नहीं होता और वो वहां कोई सामर्थ का काम न कर सका केवल थोड़े बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा किया और उसने उनके अविश्वास पर आश्चर्य किया और चारों ओर के गावों में उपदेश करता फिरा और वो बारहों को अपने पास बुला कर उन्हें दो-दो करके भेजने लगा और उन्हें अशुध आत्माओं पर अधिकार दिया और उसने उन्हें आग्या दी मार्ग के लिए लाठी छोड़ और कुछ न लो न तो रोटी न जोली न पटुके में पैसे परन्तु जूतियां पहनो और दो-दो कुरते न पहनो और उसने उन्से कहा जहां कहीं तुम किसी घर में उत्रो तो जब तक वहां से विदा न हो तब तक उसी में ठहरे रहो जिस स्थान के लोग तुम्हें ग्रहन न करें और तुम्हारी न सुने वहां से चलते ही अपने पैरों की धूल जाड़ डालो कि उन पर गवाही हो और उन्होंने जाकर प्रचार किया कि मन फिराएं और बहुत दुष्ट आत्माओं को निकाला और बहुत बीमारों पर तेल मलकर उन्हें चंगा किया और हेरो देश राजा ने उसकी चर्चा सुनी क्योंकि उसका नाम फैल गया था उसने कहा और उन्होंने कहा परन्तु दूसरोंने कहा हेरो देश ने ये सुनकर कहा क्योंकि हेरो देश ने अपने भाई फिलिपुस की पत्नी क्योंकि हेरो देश के कारण जिससे उसने ब्याह किया था लोगों को भेज कर युहन्ना को पकड़वा कर बंदी ग्रह में डाल दिया था युहन्ना ने हेरो देश से कहा था अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उजित नहीं इसलिए हेरो दियास उससे बैर रखती थी और ये चाहती थी के उसे मरवा डाले परंतु ऐसा ना हो सका क्योंकि हेरो देश युहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था और उसे बचाय रखता था और उसकी सुनकर बहुत घबराता था पर आनंद से सुनता था और ठीक अवसर पर जब हेरो देश ने अपने जन्म दिन में अपने प्रधानों और सेना पतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए जेवनार की उसी हेरो दियास की बेटी भीतर आई और नाच कर हेरो देश को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसंद किया तब राजा ने लड़की से कहा तू जो चाहे उससे मैं मैं तुझे दूँगा उससे शपत खाई उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा मैं क्या मांगूं? वो बोली यूहना बप्तिसमा देने वाले का सिर उत्तुरंत राजा के पास भी तर आई और उससे बिनती की मैं चाहती हूँ कि तू अभी यूहना बप्तिसमा देने वाले का सिर एक थाल में मुझे मंगवा दे तब राजा बहुत उदास हुआ परन तू अपनी शपत के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उसे टालना न चाहा और राजा ने तुरंट एक सिपाही को आग्या दे कर भेजा कि उसका सिर काट लाए उसने चेल खाने में जाकर उसका सिर काटा और एक थाल में रखकर लाया और लड़की को दिया और लड़की ने अपनी मा को दिया ये सुनकर उसके चेले आए और उसके शव को उठाकर कब्र में रखा प्रेरितों ने यीशू के पास इकठे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था सब उसको बता दिया उसने उनसे कहा तुम आप अलग किसी जंगली स्थान में आकर थोड़ा विश्राम करो क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का आवसर भी नहीं मिलता था इसलिए वे नाव पर चढ़कर सुनसान जगह में अलग चले गए और बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहचान लिया और सब नगरों से इकठे होकर वहाँ पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुँचे उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया क्योंकि वे उन भेडों के समान थे जिनका कोई रखवाला न हो और वो उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा जब दिन बहुत धल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे ये सुनसान जगा है और दिन बहुत धल गया है उन्हें विदा कर कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मोल ले उसने उन्हें उत्तर दिया तुम ही उन्हीं खाने को दो उन्होंने उससे कहा क्या हम सौ दिनार की रोटिया मोल ले और उन्हें खिलाएं उसने उन्हें से कहा जाकर देखो तुम्हारे पास कितनी रोटिया हैं। उन्होंने मालूम करके कहा पांच और दो मचली भी। तब उसने उन्हें आग्या दी कि सब को हरी घास पर पांती पांती से बैठा दो। फिस सौ सौ और पचास पचास करके पांती पांती बैठ गए और उसने उन पांच रोटियों को और दो मचलीयों को ले स्वर्ग की ओर देखकर धन्यवाद किया और रोटियां तोर तोर कर चेलों को देता गया कि वे लोगों को परोसें और वे दो मचलीयां भी उन सब में बा और कुछ मचलियों से भी जिन्होंने रोटियां खाई वे पांच हजार पुरुष थे तब उसने तुरंत अपने चेलों को बर्बस नाव पर चढ़ाया कि वे उससे पहले उस पार बैत सैदा को चले जाएं जब तक कि वो लोगों को विदा करें वो उन्हें विदा करके पहा पर प्रार्थना करने को गया जब सांज हुई तो नाव जील के बीच में थी और वो अकेला भूमी पर था जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं क्योंकि हवा उनके विरुध थी तो रात के चौथे पहर के निकट वो जील पर चलते हुए उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था उन्होंने उसे जील पर चलते देख कर समझा के वो उठे और चला उठे क्योंकि सब उसे देख कर घबरा गए थे पर उसने तुरंत उनसे बातें की और कहा धाडस बांदो मैं हूँ डरो मत तब वो उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे क्योंकि वे उन रोटियों के विशय में न समझे थे परंत उनके मन कठोर हो गए थे और वे पार उतर कर गन्ने सरत में पहुँचे और नाव घाट पर लगाई जब वे नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आस पास के सारे देश में दोड़े और बीमारों को खाटों पर डाल कर जहां जहां समाचार पाया कि वो है वहां वहां लिये फिरे और जहां कहीं वो गावूं नगरूं या बस्तियों में जाता था तो लोग बीमारों को बाजारों में रख कर उससे बिनती करते थे कि वो उन् अपने वस्त्र का आजल ही छूले ने दे और जितने उसे छूते थे सब चंगे हो जाते थे सात्मा अध्याय तब फरीसी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे उसके पास इकठे हुए उन्होंने उसके कई एक चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना हात धोए रोटी खाते देखा फरीसी और सब यहूदी पुर्णियों की रीति पर चलते और जब तक भली भाती हाथ नहीं धोते तब तक नहीं खाते थे वे बाजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते थे बहुत सी और बाते थी जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई थी जैसे कटोरों और लोटों और तांबे के बरतनों को धुना मांजना उन फरीसीयों और शास्त्रियों ने उससे पूछा तेरे चेले क्यों पुर्मियों की रीतों पर नहीं चलते और बिना हाथ धोई रूटी खाते हैं उसने उनसे कहा यशाया ने तुम कपटियों के विशय में बहुत ठीक भविश्यद्वानी की जैसा लिखा है ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं मनुश्यों की आज्याओं को धर्मो पदेश करके सिखाते हैं तुम परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनुश्यों की रीतियों को मानते हो। और उसने उनसे कहा, तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो। मूसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वो अवश्य मार डाला जाए परन्तु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुच सकता था वो कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसके पिता या उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिने तुमने ठहराया है परमेशवर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तो कोई वस्तु नहीं जो मनुष्य में बाहर से समाकर अशुद करे परन्तु जो वस्तु में मनुष्य के भीतर से निकलती हैं वे ही उसे अशुद करती हैं यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वो भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस द्रिश्टांत के विशय में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या तुम भी ऐसे न समझ हो क्या तुम नहीं समझते कि जो वस्तु बाहर से मनुष्य के भीतर जाती है वो उसे अशुद नहीं कर सकती क्योंकि वो उसके मन में नहीं परन्तु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है ये कहकर उसने सब भोजन वस्तुओं को शुद्ध ठहराया फिर उसने कहा जो मनुष्य के भीतर से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी चिंता, व्यभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, चल, लुच्पन, कुद्रिष्टी, निंदा, अभिमान और मुर्खता निकलती है ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती हैं और मनुष्य को अशुद्ध करती हैं फिर वो वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घर में गया और चाहता था के कोई ना जाने परंत वो छिप ना सका और तुरंत एक स्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी उसकी चर्चा सुनकर आई और उसके पामों पर गिरी ये युनानी और सूरुफिनी जाती की थी और उसने उससे बिनती की मेरी बेटी में से दुष्ट आत्मा निकाल दे उसने उससे कहा पहिले लड़कों को तृप्त होने दे, क्यूंकि लड़कों की रोटी लेकर कुप्तों के आगे डालना उचित नहीं है। उसने उसको उत्तर दिया। सच है प्रभू, तो भे कुप्ते भी तॉ मेज के नीचे बालकों की रोटी का चूर चार खा लेते हैं। उसने उससे कहा इस बात के कारण चली जा दुष्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है और उसने अपने घर आकर देखा कि लड़की खाट पर पड़ी है और दुष्टात्मा निकल गई है फिर वो सूर और सैदा के देशों से निकल कर दिक्पुलिस देश से होता हुआ गलील की जील पर पहुँचा और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था उसके पास लाकर उससे बिनती की के अपना हाथ उस पर रखे तब वो उसको भीड से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूक कर उसकी जीब को चुआ और स्वर्ग की ओ और देखकर आह भरी और उससे कहा इपफता अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए और उसकी जीब की गांट भी खुल गई और वो साफ साफ बोलने लगा तब उसने उन्हें चिताया कि किसी बने कहना परंत जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करन उसने जो कुछ किया, सब अच्छा किया है। वे बहरों को सुनने की और गुंगों को बोलनी की शक्ती देता है। उसके पास कुछ खाने को न था, तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा। कोई कहा से लाए कि ये त्रिप्त हो। उसने उनसे पूछा, तुमारे पास कितनी रोटिया है। उन्होंने कहा, साथ। तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी। और वे साथ रोटियां लीं और धन्यवाद करके तोड़ीं और अपने चेलों को देता गया कि उनके आगे रखें। और उन्होंने लोगों के आगे परोस दिया। उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी और उसने धन्यवाद करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आग्या दी। सो वे खाकर तिर्प्त हो गए और शेश टुकडों के साथ टोकरे भर कर उठाए और लोग चार हजार के लगभग थे और उसने उनको विदा किया और वो तुरंथ अपने चेलों के साथ नाव पर चढ़कर दलमनूता देश को चला गया। फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवात करने लगे और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगीय चिन्ह मांगा। उसने अपनी आत्मा में आह भर कर कहा, इस समय के लोग क्यों चिन ढूलते हैं, मैं तुमसे सच कहता हूं कि इस समय के लोगों को कोई चिन नहीं दिया जाएगा। और वो उन्हें छोड़कर फिर नाव पर चढ़ गया और पार चला गया, और वे रोटी लेना भूल गये थे, और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी, और उसने उन्हें चिताया कि देखो फरीसियों के खमीर और हेरोदेश के खमीर से चौकस रहो, वे आपस में विचार कर कहने लगे, हमारे पास तो रोटी नहीं है, ये जानकर येशु ने उनसे कहा, तुम क्यूं आपस में ये विचार कर रहे हो, कि हमारे पास रोटी नहीं, क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते, क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है, क्या आँखें रखते हुए भी नह नहीं देखते, और कान रखते हुए भी नहीं सुनते, और तुम्हें समरण नहीं, कि जब मैंने पाँच हजार के लिए पाँच रोटी तोड़ी थी, तो तुमने तुकडों की कितनी टोकरियां भरकर उठाएं? उन्होंने उससे कहा, बारा टोकरियां, और जब चार के लि उसने उनसे कहा, क्या तुम अब तक नहीं समझते? और वे बैच सैदा में आए, और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए, और उससे बिनती की कि उसको चुए, वो उस अंधे का हाथ पकड़ कर उसे गाव के बाहर ले गया, और उसकी आँखों में थूख कर उस पर हाथ रखे, और उससे पूछा, क्या तु कुछ देखता है? उसने आँख उठा कर कहा, मैं मनुश्यों को देखता हूँ, क्योंकि वो मुझे चलते हुए दिखाई देते हैं, जैसे पेड़, तब उसने फिर दोबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे, और उसने ध्यान से देखा, और चंगा हो गया, और सब कुछ साफ साफ देखने लगा, और उसने ये कहकर उसे घर भेजा, के इस गाओं के भीतर पाओं भी न रखना, यीशू और उसके चेले कैसरिया फिलिपी के गामों में चले गए, और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा, लोग मुझे क्य के थीखना कैते हैं, उन्होंने उत्तर दिया, युहनना बबतिस्मा देने वाला, पर कोई एलिया और कोई भविष्य दख्ताओं में से एक भी खहते हैं, उसने उनसे पूछा, परंतु तुम मुझे क्या केहते हो? पत्रस ने उसको उत्तर दिया, तू मसी है, तब उसने उ बहुत दुख उठाए और पुर्णिये और महायाजक और शास्त्री उसे तुछ समझ कर मार डाले और वो तीन दिन के बाद जी उठे उसने ये बात उनसे साफ साफ कहती इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जड़कने लगा परंतु उसने फिर कर और अपने चेलों की ओर बातों पर नहीं परंतु मनुष्यों की बातों पर मन लगाता हैं उसने भीड को अपने चेलों समेट पास बुला कर उनसे कहा जो कोई मेरे पीछे आना चाहे वो अपने आपे से इनकार करे और अपना कुछ उठाकर मेरे पीछे क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा पर जो कोई मेरे और सूसमाचार के लिए अपना प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा और मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा जो कोई इस व्यभिचारी और पापी जाती के बीच मुझसे और मेरी बातों से लज जाएगा मनुष्य का पुत्र भी जब वो पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा तब उससे लज जाएगा नौमा अध्याए और उसने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेश्वर के राज्य को सामर्थ सहित आया हुआ न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कदापी न चकेंगे छह दिन के बाद यीशू ने पत्रस, याकूब और युहन्ना को साथ लिया और उन्हें एकांत में किसी उंचे पहाड पर ले गया और उनके सामने उसका रूप बदल गया और उसका वस्त्र ऐसा चमकने लगा और यहां तक अती उजवल हुआ कि प्रत्वी पर कोई भी धोबी वैसा उजवल नहीं कर सकता और उन्हें मूसा के साथ एलिया दिखाई दिया और वे यीशू के साथ बातें करते थे इस पर पत्रस ने यीशू से कहा हे रब्बे हमारा यहां रहना अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए क्योंकि वो नहीं जानता था के क्या कहे क्योंकि वे बहुत डर गए थे तब एक बादल ने उन्हें च्छा लिया और उस बादल में से ये शब्द निकला ये मेरा प्रियपत्र है उसकी सुनो तब उन्होंने एका एक चारों ओर द्रिष्टि की और ये शू को छोड़ अपने साथ और किसी को न पाया पहार से उतरते हुए उसने उन्हें आग्या दी जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुओ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वो किसी से न कहना उन्होंने इस बात को स्मरण रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे मरे हुओ में से जी उठने का क्या अर्थ है और उन्होंने उससे पूछा शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना अवश्य है उसने उत्तर दिया एलिया सचमुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा परन्तु मनुष्य के पुत्र के विशे में ये क्यूं लिखा है कि वो बहुत दुख उठाएगा और तुछ गिना जाएगा परन्तु मैं तुमसे कहता हूँ एलिया तो आ चुका और जैसा उसके विशे में लिखा है उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया और जब वो चेलों के पास आया तो देखा कि उनके चारों और बड़ी भीड लगी है और शास्त्री उनके साथ विवाद कर रहे हैं उसे देखते ही सब बहुत ही आश्चर्य करने लगे और उसकी और दौड कर उसे नमस्कार किया उसने उनसे पूछा तुम इनसे क्या विवाद कर रहे हो भीड में से एक ने उत्तर दिया ए गुरू मैं अपने पुत्र को जिसमें गूंगी आत्मा समाई है तेरे पास लाया था जहां कहीं वो उसे पकड़ती है वहीं पटक देती और वो मुह में फेन भरलाता और दात पीसता और सूखता जाता है मैंने तेरे चिलों से कहा कि वो उसे निकाल दे परन्त वो निकाल न सके ये सुनकर उसने उत्तर में उनसे कहा हे अविश्वासी लोगो मैं कब तक तुमारे साथ रहूंगा और कब तक तुमारी सहूंगा उसे मेरे पास लाओ तब वे उसे उसके पास ले आए और जब उसने उसे देखा तो उस आत्मा ने तुरंत उसे मरोड़ा और वो भूमी पर गिरा और मुह से फेइन बहाते हुए लोटने लगा उसने उसके पिता से पूछा इसकी ये दशा कब से है? उसने कहा बचपन से उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया परन्त यदि तू कुछ कर सके तो हम पर तरस खाकर हमारा उपकार कर इसु time ने उससे कहा यदि तू कर सकता है ये क्या बात है? विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है बालक के पिता ने तुरंत गिर-गिरा कर कहा हे प्रफू, मैं विश्वास करता हूँ, मेरे विश्वास का उपाएकर जब यीशू ने देखा कि लोग दोड़ कर भीड लगा रहे हैं, तो उसने अशुद्ध आत्मा को ये कहका डाटा हे गूंगी और बहरी आत्मा, मैं तुझे अग्या देता हूँ, उसमें से निकला और उसमें फिर कभी प्रवेश्च न कर तब वो चिला कर और उसे बहुत मरोर कर निकलाई, और बालक मरा हुआ सा हो गया, यहां तक के बहुत लोग कहने लगे के वो मर गया, परंत यीश्व ने उसका हाथ पकर कर उसे उठाया, और वो खड़ा हो गया, जब वो घर में आया, तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा, हम उसे क्यों ना निकाल सके, उसने उनसे कहा, यह जाती, बिना प्रार्थना, किसी और उपाय से नहीं निकल सक थी, फिर वे वहां से चले, और गलील में होकर जा रहे थे, और वो नहीं चाहता था कि कोई जाने, क्योंकि वो अपने चेलों को उपदेश देता, और उनसे कहता था कि मनुष्य का पुत्र, मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा, और वे उसे मार डालेंगे, और वो मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा पर ये बात उनकी समझ में नहीं आई, और वे उसे पूछने से डरते थे, फिर वे कफरन हूम में आए, और घर में आकर उसने उनसे पूछा रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे? वे चुप रहे, क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में ये वाद विवाद किया था कि उनमें बड़ा कौन है तब उसने बैठ कर बारहूं को बुलाया और उनसे कहा यदि कोई बड़ा होना चाहे, तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया और उसे गोद में लेकर उनसे कहा जो कोई मेरे नाम से, ऐसे बालकों में से, किसी एक को भी ग्रहन करता है, वो मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता है वो मुझे नहीं वरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है तब युहन्ना ने उससे कहा ये गुरू हमने एक मनश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हम उसे मना करने लगे क्योंकि वो हमारे पीछे नहीं हो लेता था येशु ने कहा उसको मत मना करो क्योंकि ऐसा कोई नहीं जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे और जल्दी से मुझे बुरा कह सके क्योंकि जो हमारे विरोद में नहीं वो हमारी ओर है जो कोई एक कटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए कि तुम मसीह के हो तो मैं तुम से सच कहता हूं कि वो अपना प्रतीफल किसी रीती से नखोएगा पर जो कोई छोटों में से जो मुझ पर विश्वास करते हैं किसी को ठोकर खिलाए तो उसके लिए भला ये है कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो समुद्र में डाल दिया जाए यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल तुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो हाथ रहते हुए नरक के बीच उस आग में डाला जाए जो कभी बुझने की नहीं और यदि तेरा पाउं तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो पाउं रहते हुए नरक में डाला जाए और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल डाल काना होकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना तेरे लिए इससे भला है कि दो आँख रहते हुए तु नरक में डाला जाए जहां उनका कीड़ा नहीं मरता और आग नहीं बुझती क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा नमक अच्छा है पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे तो उसे किस से स्वादित करोगे अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो दस्वा अध्याए फिर वो वहां से उठकर यहूदिया के सिवानों में और यर्दन के पार आया और भीड उसके पास फिर इकठी हो गई और वो अपनी रीति के अनुसार उन्हें फिर उपदेश देने लगा तब फरीसियों ने उसके पास आकर उसकी परिक्षा करने को उससे पूछा क्या यह उचित है कि पुरुष अपनी पत्नी को त्यागे? उसने उनको उत्तर दिया मूसा ने तुम्हें क्या आग्या दी है? उन्होंने कहा मूसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आग्या दी है येशु ने उनसे कहा तुम्हारे मन की कठोरता की कारण उसने तुम्हारे लिए ये आग्या लिखी पर स्रिष्टी के आरंब से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पतनी के साथ रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे इसलिए अब दो नहीं पर एक तन है इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है उसे मनुष्य अलग न करे और घर में चेलो ने इसके विशय में उससे फिर पूछा उसने उनसे कहा जो कोई अपनी पतनी को त्याक कर दूसरी से ब्याह करे तो वो उस पहली के विरोध में विविचार करता है और यदि पतनी अपने पती को छोड़ कर दूसरे से ब्याह करे तो वो विविचार करती है फिर लोग बालकों को उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हात रखे पर चेलो ने उनको डाटा येशू ने ये देख कृध होकर उनसे कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उने मना न करो क्योंकि परमेश्वर का राज्य एसों ही का है मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करे वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा और उसने उन्हें गोध में लिया, और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशिश दी, और जब वो निकल कर मार्ग में जाधा था, तो एक मनुष्य उसके पास दोड़ता हुआ आया, और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, हे उत्तम गुरू, अनन्त जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ? यीशु ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यूं कहता है, कोई उत्तम नहीं, केवल एक, अर्थात परमेश्वर, तू आज्याओं को तो जानता है, हत्या न करना, वेविचार न करना, चोरी न कर जूटी गवाही न देना, चल न करना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, उसने उससे कहा, हे गुरू, इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया हूं, यीशु ने उस पर द्रिष्ट की, और उसके रदय में प्रेम उमणाया, तब उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है, जा, जो कुछ दे रहा है, उसे बेच कर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले, इस बात से उसके चहरे पर उदासी झा गई, और वो शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था, यीशु ने चारों और दे कैसा कठिन है, जेले उसकी बातों से अचम्भित हुए, इस पर यीशु ने फिर उनसे कहा, ये बाल को जो धन पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है, परमेश्वर के राज्य में धनवान के प्रवेश करने से, उंट क सूइल के नाके में से निकल जाना सहज है। फिर बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे, तो फिर किसका उद्धार हो सकता है। जिशु ने कहा, पर उपद्रव के साथ, और पर लोक में अनन्त जीवन, पर भहुतेरे जो पहले हैं, पिछले होंगे। वे बातें कहने लगा, जो उस पर आने वाली थी, उसने कहा, देखो, हम यरुशलेम को जाते हैं, और मनुष्य का पुत्र महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा, और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे, और अन्य जातियों के हाथ में सौपेगे, और वे उसको थटों में उड़ाएंगे, और उस पर थूकेंगे, और उसे कोड़े मारेंगे, और उसे घात करेंगे, और तीन दिन के बाद वो जी उठेगा। तब जबती के पुत्र याकूब और युहन्ना ने उसके पास आकर कहा ए गुरू, हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे, वही तु हमारे लिए करे उसने उनसे कहा तुम क्या चाहते हो, कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्हू ने उससे कहा हमें ये दे कि तेरी महिमा में हम में से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे येशू ने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या पी सकते हो और जो बबतिस्मा मैं लेने पर हूँ क्या ले सकते हो उन्हों ने उससे कहा हमसे हो सकता है यिशु ने उनसे कहा जो कटोरा मैं पीने पर हूँ तुम पियोगे और जो बबतिस्मा मैं पर लेने पर हूँ उसे लोगे पर जिनके लिए तयार किया गया है उन्हें छोड़ और किसी को अपने दहिने और अपने बाएं बिठाना मेरा काम नहीं ये सुनकर दसों याकूब और युहन्ना पर रिसी आने लगे यिशु ने उनको पास बुला कर उनसे कहा तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं वे उन पर प्रभुता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं उन पर अधिकार जताते हैं पर तुम में ऐसा नहीं है वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा सेवक बने और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे वो सब का दास बने क्योंकि मनुष्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे और वे यरीहों में आये और जब वो और उसके चेले और एक बड़ी भीड यरीहों से निकलती थी तो तिमाई का पुत्र बरतिमाई एक अंधा भिखारी सड़क के किनारे बैठा था वो ये सुनकर के यीशु नासरी है पुकार पुकार कर कहने लगा बहुतों ने उसे डाटा के चुप रहे पर वो और भी पुकारने लगा तब यीशु ने ठहर कर कहा उसे बुलाओ और लोगों ने उस अंधे को बुला कर उसे कहा धाडस बांद, उठ, वह तुझे बुलाता है वो अपना कपड़ा भेंग कर शीग्र उठा और यीशु के पास आया इस पर यीशु ने उसे कहा तु क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूँ अंधे ने उसे कहा ये रब्बी, ये के मैं देखने लगू यीशु ने उसे कहा चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे जंगा कर दिया है वो तुरंट देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया जब वे यरुशलेम के निकट, जैतून पहार पर बैत फगे और बैत नियाह के निकट आए तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा अपने सामने के गाउं में जाओ और उसमें पहुंचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा, उसे खोल लाओ यदि तुमसे कोई पूछे ये क्यूं करते हो तो कहना प्रभू को इसका प्रयोजन है और वो शिक्र उसे यहां भेज देगा उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया वे उसे खोलने लगे जो लोग वहां खड़े थे उनमें से कुछ कहने लगे ये क्या करते हो, गधाही के बच्चे को क्यों खोलते हो उन्होंने जैसा येशू ने कहा था वैसा ही उनसे कह दिया तब उन्होंने उन्हें जाने दिया और उन्होंने बच्चे को येशू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वो उस पर बैठ गया और बहतोंने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और औरों ने खेतों में से डालियां काट काट कर फैला दी और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे होशना धन्न है वो जो प्रभु के नाम से आता है हमारे पिता दावुद का राज्य जो आ रहा है धन्यहे आकाश में होशना और वो यरुशलेम पहुँचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तूं को देखकर बारहूं के साथ बैतनियाह गया क्योंकि सांज हो गई थी दूसरे दिन जब वे बैतनियाह से निकले तो उसको भूख लगी और वो दूर से अंजीर का एक हरा पेर देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया क्योंकि फल का समय न था इस पर उसने उससे कहा अब से कोई तेरा फल कभी न खाए उसके चेले ये सुन रहे थे फिर वे यरुशलेम में आए और वो मंदिर में गया और वहां जो लें दें कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा सराफों के पीड़े और कबूतर के बेचने वालों की चौकियां उलटती और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने ना दिया और उसने उपदेश करके उनसे कहा क्या ये नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकूओं की खोह बना दी है ये सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का अवसर ढूंडने लगे परन्तु उससे डरते थे क्योंके सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वो नगर से बाहर जाया करता था भोर को जब वे उधर से जा रहे थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा पत्रस को वो बात स्मरण आई और उसने उससे कहा हे रब्बी देख ये अंजीर का पेड़ जिसे तूने श्राब दिया था सूख गया है ये शुने उसको उत्तर दिया परमेश्वर पर विश्वास रखो मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई इस पहाड से कहे तू उखड़ जा और समुद्र में जापड और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीति करे कि जो कहता है वो हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया वो तुमारे लिए हो जाएगा और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो और यदी तुम्हारे मन में किसी की ओर से कुछ विरोध हो तो क्षमा करो कि तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हारे अपराद क्षमा करे और यदी तुम क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद क्षमा न करेगा वे फिर यरुशलेम में आए और जब वो मंदिर में टहल रहा था, तो महायाजक, शास्त्री और पुर्निये उसके पास आकर पूछने लगे, तू ये काम किस अधिकार से करता है? ये अधिकार तुझे किस ने दिया है? कि तू ये काम करे? ये शु ने उनसे कहा, मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ, मुझे उत्तर दो, तो मैं तुम्हें बताऊंगा, कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ, युहन्ना का पप्तिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था, या मनुष्यों की ओर से था, मुझे उत्तर दो, तब वे आपस क्यों न की, और यदि कहें मनुष्य की ओर से, तो हमें भीड का डर है, क्योंकि वे सब यहन्ना को भाविश्य दुगता जानते हैं, सो उन्होंने ये शु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते, ये शु ने उनसे कहा, मैं भी तुमको नहीं बताता, कि ये काम किस अधिकार से कर बार्मा अध्याए और किसानों को उसका ठीका देकर वो परदेश चला गया, फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा, कि उनसे दाक की बारी के फलों का भाग ले, पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा, और छूचे हाथ लोटा दिया, उसने एक और दास को उनके पास भेजा, और उन्होंने उसका सिर फोड डाला, और उसका अबमान किया, फिर उसने एक और को भेजा, और उन्होंने उसे मार डाला, तब उसने और बहुतों को भेजा, उन्होंने कितनों को पीटा, और कितनों को मार डाला, अब एक ही रह गया था, अंत में उसने उसे भी उनके पास ये सोचकर भेजा कि वे उसके पुत्र का आदर करेंगे पर उन किसानों ने आपस में कहा यही तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले तब मिरास हमारी हो जाएगी और उन्होंने उसे पकड़कर मार डाला और दाक की बारी के बाहर फेंग दिया अब दाक की बारी का स्वामी क्या करेगा वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाक की बारी औरों को देदेगा क्या तुमने पवित्र शास्त्र में ये वचन नहीं पड़ा कि जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया ये प्रभू की ओर से हुआ और हमारी दृष्टी में अदभुत है तब उन्होंने उसे पकरना चाहा क्योंके समझ गए थे कि उसने उनके विरोध में ये दृष्टांत कहा पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए तब उन्होंने उसे बातों में फ़साने के लिए कई एक फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास भेजा उन्होंने आकर उससे कहा हे गुरू हम जानते हैं कि तु सच्चा है और किसी की परवा नहीं करता क्योंकि तु मनुश्यों का मुँ देख कर बात नहीं करता परन्तु परमेश्वर का मार सच्चाई से बताता है तो क्या कैसर को कर देना उचित है की नहीं हम दें या न दें उसने उनका कपट जान कर उनसे कहा मुझे क्यों परकते हो एक दिनार मेरे पास लाओ कि मैं देखूं वे ले आए और उसने उनसे कहा ये मुर्ती और नाम किसका है उन्होंने कहा कैसर का यीशू ने उनसे कहा जो कैसर का है वो कैसर को दू और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दू तब वे उस पर बहुत अच्छमभा करने लगे फिर सदूकियों ने भी जो कहते हैं कि मरे हुओ का जी उठना है ही नहीं उसके पास आकर उससे पूछा हे गुरू मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पतनी रह जाए तो उसका भाई उसकी पतनी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वंशुत्पन करे साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे भाई ने उस इस्तरी को ब्याह लिया और बिना संतान मर गया और वैसे ही तीसरे ने भी, और सातों से संतान ना हुई, सब के पीछे वो इस तरी भी मर गई, सो जी उठने पर वो उन में से किस की पतनी होगी, क्योंकि वो सातों की पतनी हो चुकी थी। येशु ने उनसे कहा, क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो, कि तुम न तो पवित्र शास्त्र ही को जानते हो, और न परमेश्वर की सामर्थ को, क्योंकि जब वे मरे हुऊं में से जी उठेंगे, तो उनमें ब्याह शादी न होगी, पर स्वर्ग में दूतों की नाई होंगे, मरे हुऊं के जी उठने के विशय में, क्या तुमने मूसा की पुस्तत में, जाडी की कथा में नहीं पड़ा, कि परमेश्वर ने उससे कहा, मैं इबराहिम का परमेश्वर, और इस हाक का परमेश्वर, और याकूब का परमेश्वर हूँ, परमेश्वर मरे ह और शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना और ये जानकर के उसने उन्हें अच्छी रीती से उत्तर दिया उससे पूछा सबसे मुख्य आग्या कौन सी है ये शू ने उसे उत्तर दिया सब आग्याओं में से ये मुख्य है हे इसराइल सुन प्रभू हमारा परमेश्वर एक ही प्रभू है और तू प्रभू अपने परमेश्वर से अपने सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धी से और अपनी स प्रेम रखना इससे बड़ी और कोई आज्या नहीं। शास्त्री ने उससे कहा, हे गुरू, बहुत ठीक, तुने सच कहा के वो एक ही है, और उसे छोड़ और कोई नहीं, और उसे सारे मन, और सारी बुद्धी, और सारी प्राण और सारी शक्ती के साथ प्रेम रखना, और पड़ोसी से अपनी समान प्रेम रखना, सारे होमों और बलिदानों से बढ़ कर है। जब यिशु ने देखा के उसने समझ से उत्तर दिया, तो उसने कहा, तू परमेश्वर के राज्य से दूर नहीं। और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस ना हुआ, फिर यिशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए ये कहा, शास्तरी क्यों कहते हैं कि मसीय दाउद का पुत्र है दाउद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दहिने बैट जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों की पीड़ी न कर दूँ दाउद तो आप ही उसे प्रभू कहता है फिर वो उसका पुत्र कहां से ठहरा और भीड के लोग उसकी आनंद से सुनते थे उसने अपने उद्देश में उनसे कहा शास्त्रियों से चौकस रहो जो लंबे वस्त्र पहिने हुए फिरना और बाजारों में नमसकार और आराधनालयों में मुख्य मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं वे विद्वाओं के घरों को खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं, ये अधिक दंड पाएंगे। और वो मंदिर के भंडार के सामने बैठ कर देख रहा था, कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं। और बहुत धनवानों ने बहुत कुछ डाला, इतने में एक कंगाल विध्वा ने आकर दो दमडियां जो एक पैसे के बराबर होती हैं डाली, तब उसने अपने चेलों को पास पुला कर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, मंदिर के भंडार में डालने वालों में से, इस कंगाल विध्वा ने सबसे बढ़कर डाला है, क्योंकि सब ने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से जो कुछ उसका था, अर्थात अपनी सारी जीवी का डाल जब वो मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे गुरू, देख कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है, येशु ने उससे कहा, क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो, यहाँ पत्थर पर पत्थर भी बचा न रहेगा, जो धाया न जाएगा, जब वो जैतून के पहाड पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पत्रस और याकूब और युहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा, हमें बता कि ये बातें कब होंगे, और जब ये सब बातें पूरी होने पर होंगे, उस समय का क्या चिन होगा, ये शू उनसे कहने लगा, चौकस रहो कि कोई तुमें न भरमाए, बहुत तेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं वही हूँ और बहुतों को भरमाएंगे, और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो, तो न घबराना, क्योंकि इनका होना आवश्य है, परन्तु उस समय अंतना होगा, क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा, और हर कहीं भुई डोल होंगे, ये तो पिड़ाओं का आरंब ही होगा, परन्तु तुम अपने विशय में चौकस रहो, क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे, और तुम पंचायतों में पीटे जाओगे, और मेरे कारण हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे, कि उनके लिए गवाही हो, पर अवश्य है कि पहले स समाचार सब जातियों में प्रचार किया जाए, जब वे तुम्हें ले जाकर सौपें, तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे, जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए, वही कहना, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं, परन्तु पवित्र आत्मा है, और भाई क और पिता को पुत्र खात के लिए सौपेंगे, और लड़के वाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज रखेगा, उसी का उद्धार होगा, सो जब तुम उस उजारने वाली घरित वस्तु को जहां उचित नहीं, वहां खड़ी देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तब जो यहूदियों में हो, वे पहाडों पर भाग जाएं, जो कोठे पर हो, वो अपने घर से कुछ लेने को नीचे न उतरे और न भीतर जाएं, और जो खेत में हो, वो अपना कपड़ा लेने के लिए पीछे न लोटे, उन दिनों में जो गर्भवती और दूध पिलाती होंगी, और प्रार्थना किया करो, कि यह जाडे में न हो, क्योंकि वे दिन ऐसे कलेश के होंगे, कि स्रिष्टी के आरंब से, जो परमेश्वर ने स्र जी है, अब तक ना तो हुए, और न फिर कभी होंगे, और यदि प्रभु उन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परन्तु उन चुने हुऊं के कारण, जिनको उसने चुना है, उसने उन दिनों को घटाया है, उस समय यदि कोई तुम से कहे, देखो, मस मसीह यहाँ है, या देखो, वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूटे मसीह और जूटे भविश्यद वक्ता, उठ खड़े होंगे, और चिन्ह और अद्भुत काम दिखाएंगे, कि यदि हो सके, तो चुने हुऊं को भी भर्मा दे, पर तुम चौकस रहो, देखो, मैंने तुम्हे सब बातें पहले ही से कह दी है, उन दिनों में उस क्लेश के बाद सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और आकाश से तारा गण गिरने लगेगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी, तब लोग मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और महिमा के साथ बादलों में आते देखेंगे, उस समय वो अपने दूतों को भेज कर पृठ्वी की इस छोर से, आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से अपने जुने हुए लोगों को इकट्खे करेगा, अंजीर के पेड से ये दृष्टांत सीखो, जब उसकी दाली कोमल हो जाती और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्म काल निकट है, इसी रीती से, जब तुम इन बातों को होते देखो, तो जान लो कि वो निकट है, वरन द्वार ही पर है, मैं तुम से सच कहता हूँ, जब तक ये सब बातें न हो तब तक ये लोग जाते न रहेंगे, आकाश और प्रिथवी डल जाएंगे, परन्तु मेरी बातें कभी न डलेंगे, उस दिन या उस घड़ी के विशय में, कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूत और न पुत्र, परन्तु केवल पिता, देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि वो समय कब आएगा, ये उस मनुष्य की सी दशा है, जो परदेश जाते समय, अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम जता दे, और द्वार पाल को जागते रहने की आग्या दे, जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि घर का स्वामी कब आएगा, सांज को या आधी रात को, या मुर्ग के बांग देने के समय, या भोर को, ऐसा नहो कि वो अचानक आकर तुमें सोते पाए, जो मैं तुम से कहता हूँ, वही सब से कहता हूँ, जागते रहो, चौधमा अध्याए पर्व के दिन नहीं, कहीं ऐसा ना हो, कि लोगों में भलवा मचे। जब वो बैत नियाह में शमौन कोड़ी के घर भोजन करने बैठा हुआ था, तब एक स्त्री संग मरमर के पात्र में जटा मासी का बहुमूल शुद्ध इत्र लेकर आई, और पात्र तोड़ कर इत्र को उसके सिर पर उंडेला, कुछ लोग अपने मन में रिसिया कर कहने लगे, इस इत्र को क्यों सत्यानाश किया गया, क्योंकि ये इत्र तो तीन सो दिनार से अधिक मुले में बेच कर कंगालों को बाटा जा सकता था, और वे उसको जड़कने लगे, येशु ने कहा, उसे तब उनसे भलाई कर सकते हो, पर मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा, जो कुछ वो कर सकी, उसने किया है, उसने मेरे गाड़े जाने की तैयारी में पहले से मेरी देह पर इत्र मला है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, सारे जगत में, जहां कहीं, सुसमाचार प्रचार किया जाएगा, वहां उसके इस काम की चर्चा भी, उसके स्मरण में की जाएगी। तब यहूदा इस करियोती, जो बारह में से एक था, महायाजगों के पास गया, कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे, वे ये सुनकर आनन्दित हुए, और उसको रुपए देना स्वीकार किया, और वो ये अवसर ढूंदने लगा, कि उसे किसी प्रकार पकड़वा दे, अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन, जिसमें वे फसह का बलिदान करते थे, उसके चेलों ने उससे पूछा, तु कहा चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसह खाने के तयारी करें। गुरू कहता है, मेरी पाहुनशाला, जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसह खाऊँ, कहा है, वो तुम्हें एक सजी सजाई और तयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा, वहां हमारे लिए तयारी करो। सो चेले निकल कर नगर में आये, और जैसा उसने उनसे कहा था, वैसा ही पाया, और फसह तयार किया। जब सांज हुई, तो वो बारहों के साथ आया, और जब वे बैठे भोजन कर रहे थे, तो ईश्यू ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम में से एक, जो मेरे साथ भोजन कर रहा है, मुझे पकडवाएगा। उन पर उदासी छा गई, और वे एक-एक करके उससे कहने लगे, क्या, वो मैं हूँ? उसने उनसे कहा, वो बारहों में एक है, जो मेरे साथ थाली में हाथ डालता है, मनुष्य का पुत्र, तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य पर हाय, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकड़वाया जाता है, यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता, तो उसके लिए भला होता, और जब वे खा ही रहे थे, तो उसने रोटी ली, और आशिश मांग कर तोड़ी, और उन्हें दी, और कहा, लो, ये मेरी देर है, फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवात किया, और उन्हें दिया, और उन्स सबने उसमें से पिया, और उसने उनसे कहा, ये वाचा का मेरा वो लोहू है, जो बहुतों के लिए बहाया जाता है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, दाक का रस, उस दिन तक फिर कभी न पियूँगा, भजन गाकर बाहर चैतून के पहाड पर गए, तब ईशु ने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं रखवाले को मारूंगा, और भेड तितर बितर हो जाएंगी, परन्तु मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाओंगा, पत्रस येशु ने उससे कहा, यदि सब ठोकर खाएं तो खाएं, पर मैं ठोकर नहीं खाओंगा, येशु ने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, आज ही इसी रात मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा, पर उसने और भी जोर दे कर कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े, तो भी तेरा इंकार कभी न करूँगा, इसी प्रकार और सबने भी कहा, फिर वे गत समने नाम एक जगह में आए, और उसने अपने चेलों से कहा, यहां बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना करूँ, और वो पत्रस और य मेरा मन बहुत उदास है, यहां तक की मैं मरने पर हूँ, तुम यहां ठहरो और जागते रहो, और वो थोड़ा आगे बढ़ा, और भूमी पर गिर कर प्रार्थना करने लगा, यदि हो सके तो यह घड़ी मुझे पर सिटल जाए, और गहा, यह अब्बा, यह पिता, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मुझसे हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, पर जो तू चाहता है, वही हो, फिर वो आया, और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा, यह शमोन, तु सो रहा है, क्या तु एक घड़ी भी न जाग सका, जागते और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में न पड़ो, आत्मा तो तैयार है, पर शरीर दुर्बल है, और वो फिर चला गया, और वही बात कहकर प्रार्थना की, और फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आँखें नींद से भरी थी, और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें, तब तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो और विश्राम करो, बस घड़ी आ पहुँची, देखो मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ पकड़वाया जाता है, उठो, चले, देखो मेरा पकड़ने वाला निकठा पहुँचा, वो ये कही रहा था के यहूदा जो बारहों में से था, अपने साथ महायाजकों और शास्त्रियों और पुर्नियों की ओर से एक बड़ी भीड, तलवारें और लाठियां लिये हुए, तुरंट आ पहुँचा, उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया था के, है रब्बी, और उसको बहुत जूमा, तब उन्होंने हाथ बढ़ा कर उसे पकड़ लिया, उन्में से जो बास खड़े थे, एक ने तलवार खीच कर महायाजक के दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया, ये शू ने उनसे कहा, क्या तुम दाकु जानकर मुझे पकड़ने के लिए तलवारे और लाठिया लेकर निकले हो, मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहकर उपदेश दिया करता था, और तब तुमने मुझे नपकड़ा, परन्तु ये इसलिए हुआ है, कि पवित्र शास्त्र के बातें पूरी हो, इस पर सब चेले उसे छोड़कर भाग गए, और एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर ओढ़े हुए उसके पीछे हो लिया, लोगों ने उसे पकड़ा, पर वो चादर छोड़कर नंगा भाग गया, तब वे येशु को महायाजक के पास ले गए, और सब महायाजक और पुर्निये और शास्त्री उसके यहां इकठे हुए, पत्रस भी दूर ही दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया, और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा, महायाजक और सारी महासभा येशु के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे, पर ना मिली, क्योंके बहुत तेरे उसके विरोध में जूठी गवाही दे रहे थे, पर उनकी गवाही एक सी ना थी, हमने इसे ये कहते सुना है कि मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को ढ़ा दूँगा और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा जो हाथ से ना बना हो, इस पर भी उनकी गवाही एक सी ना निकली, तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर येशू से पूछा, महायाजक ने उससे फिर पूछा, तू कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं? परंतु वो मौन साधे रहा और कुछ उत्तर ना दिया, महायाजक ने उससे फिर पूछा, क्या तू उस परमधन्य का पूत्र मसी है? येशू ने कहा, हाँ, मैं हूँ, और तुम मनुष्य के पूत्र को सर्व शक्तिमान की दहिनी और बैठी, और आकाश के बादलों के साथ आते देखोगे। तब महायाजक ने अपने वस्त्र भाड़ कर कहा, अब हमें गवहाओं का और क्या प्रियोजन, तुमने ये निंदा सुनी, तुम्हारी क्या राय है? उन सब ने कहा, वो वक्र के योग्य है, वो वक्र के योग्य है, तब तो कोई उस पर थूकने, और कोई उसका मूह धाप और उसे घूसे मारने, और उसे कहने लगे, विश्यवानिकात, और प्यादों ने उसे लेकर थपड़ मारे, जब पत्रस नीचे आंगन में था, तो महायाजक की लौंडियों में से एक वहाँ आई, और पत्रस को आग दापते देखकर, उस पर टक्टकी लगा कर देखा, औ वो मुकर गया, और कहा, मैं नहीं जानता, और नहीं समझता कि तू क्या कह रही है, फिर वो बाहर डेवडी पर गया, और मुर्ग ने बांग दी, वो लौंडी उसे देखकर, उनसे जो पास खड़े थे, फिर कहने लगी, ये उनमें से एक है, परंतु वो फिर मुकर गया, और थोड़ी देर बाद उन्होंने जो पास खड़े थे फिर पत्रस से कहा निश्चे तू उनमें से एक है क्योंकि तू गलीली भी है तब वो धिकार देने और शपत खाने लगा कि उस मनुष्य को जिसकी तुम चर्चा करती हो मैं नहीं जानता तब तुरंट दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी पत्रस को वो बात जो ईश्चु ने उससे कही थी स्मरण आई के मुर्ग के दो बार बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा वो इस बात को सोच कर रोने लगा पंध्रमा अध्याय और भोर होते ही तुरंट महायाजकूं पुर्णियों और शास्त्रियों ने वरंग सारी महासभाने सलाह करके यिशु को बंधवाया और उसे ले जाकर पीला तुसके हाथ सौप दिया पीला तुसने उससे पूछा क्या तु यहूद्यों कर राजा है उसने उसको उत्तर दिया तु आप ही कह रहा है और महायाजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे पीला तुसने उससे फिर पूछा क्या तू उत्तर नहीं देता? देखे दुछ पर कितनी बातों का दोश लगाते हैं येशु ने फिर कुछ उत्तर नहीं दिया यहां तक कि पीला तुसको बड़ा आश्चर्य हुआ वो उस पर्व में किसी एक बंधुए को जिसे वे चाहते थे उनके लिए छोड़ दिया करता था वरब्बा नाम का एक मनुष्य उन वलवाईयों के साथ बंधुआ था जिन्होंने बलवे में हत्या की थी भीड उपर जाकर उससे बिनती करने लगी जैसा तु हमारे लिए करता आया है वैसा ही कर पीला तुस्थ ने उनको उत्तर दिया क्या तुम चाते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दू क्यूंकि वो जानता था कि महा याजकों ने उसे डाह से पकड़वाया था परन्तु महायाजकों ने लोगों को उभारा कि वो परअबभा ही को उनके लिए छोड़ दे ये सुन पीला तुसने उनसे फिर पूछा तो तुम जिसे यहुदियों का राजा कहते हो उसको मैं क्या करो वे फिर चिल्लाए उसे एक क्रूस पर चढ़ा दे पीला तुसने उनसे कहा क्यों इसने क्या बुराई की है परन्तु वे और भी चिल्लाए उसे एक क्रूस पर चढ़ा दे तब पीला तुसने भीड को प्रसंद करने की इच्छा से बरअबभा को उनके लिए छोड़ दिया और यीशू को कोड़े लगवा कर सौप दिया के गुरूस पर चढ़ाया जाए और सिपाही उसे किले के भीतर के आंगण में ले गए जो प्रीटोरियून कहलाता है और सारी पल्टन को बुला लाए और उन्होंने उसे बैंजनी वस्त्र पहनाया और काटों का मुकुट गूंत कर उसके सिर पर रखा और ये कहकर उसे नमस्कार करने लगे यहूदियों के राजा नमस्कार और वे उसके सिर पर सरकंडे मारते और उस पर धूकते और घुटने टेक कर उसे प्रणाम करते रहे जब वे उसका ठठा कर चुके उसी के कपड़े पहनाए और तब उसे कुरूस पर चढ़ाने के लिए बाहर ले गए और सिकंदर और रूफुस का पिता शमौन नाम एक कुरेनी मनुष्य जो गाव से आ रहा था उधर से निकला उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा के उसका कुरूस उठा ले चलें और वे उसे कुलगुता नाम जगह पर जिसका अर्थ खोपड़ी की जगह है लाए और उसे मुर्र मिला हुआ दाखरस देने लगे परंतु उसने नहीं लिया तब उन्होंने उसको कुरूस पर चढ़ाया और उसके कपड़ों पर चिट्थियां डाल कर कि किसको क्या मिले उन्हें बांट लिया पहर दिन ही चढ़ा था जब उन्होंने उसको कुरूस पर चढ़ाया और उसका दोश पत्र लिखकर उसके उपर लगा दिया गया यहूदियों का राजा और उन्होंने उसके साथ दो डाकू एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाई और क्रूस पर चढ़ाए तब धर्म शास्त्र का वो वचन के वो अपराधियों के संग इना गया पूरा हुआ और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिला कर और ये कहकर उसकी निंदा करते थे इसी रीती से महायाजक भी शास्त्रियों समेत आपस में ठट्टे से कहते थे इसने औरों को बचाया और अपने को नहीं बचा सकता इसरायल का राजा मसी अप क्रूस पर से उतर आए कि हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ क्रूसों पर चड़ाए गए थे वे भी उसकी निंदा करते थे और दोपहर होने पर सारे देश में अंधियारा चा गया और तीसरे पहर तक रहा तीसरे पहर यिश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा जिसका अर्थ ये है ए मेरे पर्मेश्वर ए मेरे पर्मेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया जो पास खड़े थे उन में से कितनों ने ये सुनकर कहा देखो वो एलिया को पुकारता है और एक ने दोड़ कर स्पंज को सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रख कर उसे चुसाया और कहा ठहर जाओ देखें कि अलाया उसे उतारने के लिए आता है कि नहीं और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फट कर दो टुकड़े हो गया जो सूबेदार उसके सामने खड़ा था जब उसने उसे इस प्रकार प्रान छोड़ते हुए देखा तो कहा सचमुची ये मनुष्य परमेश्वर का पुत्र था कई स्त्रियां भी दूर से देख रही थी उनमें मर्यम, मगदलीनी और छोटे याकूब की और योसेश की माता मर्यम और शलोमी थी जब वो गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सेवा टहल किया करती थी और और भी बहुत सिस्त्रियां थी जो उसके साथ यरुशलेम में आई थी जब संध्या हो गई तो इसलिए कि तैयारी का दिन था जो सब्त के एक दिन पहले होता है अरि मतिया का रहने वाला यूसुफ आया जो प्रतिष्ठित मंत्री था और स्वयम परमेश्वर के राज्जी की बाट जोहता था वो हियाव करके पीलात उसके पास गया और यीशु की लोथ मांगी पीलात उसने आश्चर्य किया कि वो इतने शेक्र मर गया और सूबेदार को बुला कर पूछा क्या उसको मरे हुए देर हुई सो जब सूबेदार के द्वारा हाल जान लिया तो लोथ यूसुफ को दिला दी तब उसने एक पतली चादर मोल ली और लोथ को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कब्र में जो चटान में खुदी गई थी रखा और कब्र के द्वार पर एक पत्थर लुड़का दिया और मर्यम मगदलीनी और योसेश की माता मर्यम देख रही थी कि वो कहां रखा गया है सोलवा अध्याए जब सब्ट का दिन बीट गया तो मर्यम मगदलीनी और याकूब की माता मर्यम और शलोमी ने सुगंधित वस्तुएं मोल ली के जाकर उस पर मलें सब्ताह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कब्र पर आई वे आपस में कहती थी हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुड़काएगा जब उन्होंने आँख उठाई तो देखा के पत्थर लुड़का हुआ है क्यूंकि वो बहुत बड़ा था और कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहने हुए दाहिनी और बैठे देखा और बहुत चकित हुई उसने उनसे कहा चकित मत हो तुम येश्यू नासरी को जो कुरूस पर चड़ाय गया था ठोंती हो वो जी उठा है यहा नहीं है देखो यही वो स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था परंतु तुम जाओ और उसके चेलो और पत्रस से कहो कि वो तुम से पहले गलीर को जाएगा जैसा उसने तुम से कहा था तुम वहीं उसे देखो और वे निकल कर कब्र से भाग गई क्योंकि कप-कपी और घबराहट उन पर च्छा गई थी और उन्होंने किसी से कुछ न कहा क्योंकि डरती थी सपताह के पहले दिन भोर होते ही वो जी उठकर सबसे पहले मर्यम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ दुष्टात्माई निकाली थी दिखाई दिया उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे थे और रो रहे थे समाचार दिया और उन्होंने ये सुनकर के वो जीवित है और उसने उसे देखा है प्रतीती न की इसके बाद वो दूसरे रूप में उनसे दो को जब वे गाव की ओर जा रहे थे दिखाई दिया उन्होंने भी जाकर समाचार दिया परन्तु उन्होंने उनकी भी प्रतीती न की पीछे वो उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैठे थे दिखाई दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया, क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था, उन्होंने उनकी प्रतीती ना की थी, और उसने उनसे कहा, तुम सारे जगत में चाकर सारी सृिष्टी के लोगों को सुस्अमा चार प्रचार करो, जो विश्वास करें और बपतिस्मा ले उसी का उधार होगा, परत। जो विश्वास न करेगा वो दोशी ठहराया जाएगा, और विश्वास करने वालों में ये चिंद होंगे, वे मेर नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे, नई नई भाषा बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, और यदि वे नाशक मस्तू भी पी जाएं, तो भी उनकी कुछ हानी न होगी, वे बिवारों पर हाथ रखेंगे, और वे जंगे हो जाएंगे। निदान प्रभु यीशु उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया, और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया, और उन्होंने निकल कर हर जगह प्रचार किया, और प्रभु उनके साथ काम करता रहा, और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे, लूका रचित सूसमचार, अध्याए एक इसलिए कि बहुतों ने उन बातों का जो हमारे बीच में बीती हैं, इतिहास लिखने में हाथ लगाया है, जैसा कि उन्होंने जो पहले ही से इन बातों के देखने वाले और बचन के सेवक थे, हम तक पहुँचाया, इसलिए हे श्रीमान थ्यूपलिस, मुझे भी ये उचित लगा कि उन सब बातों का संपूर्ण हाल आरंब से ही ठीक ठाक जाच करके उन्हें तेरे लिए क्रमानुसार लिखूं, कि तु ये जान ले कि वे बातें जिनकी तुने शिक्षा पाई है कैसी अटल हैं। यहूदियों के राजा हेरोदेश के समय अभिया के दल में जकर्या नाम का एक याजक था। उसकी पतनी हारून के वंश की थी, जिसका नाम इली शिबा था। और वे दोनों परमेश्वर क के सामने धर्मी थे और प्रभू की सारी आज्याओं और विधियों पर निर्दोष चलते थे। उनके कोई भी संतान ना थी, क्योंकि इली शिबा बांच थी और वे दोनों बुड़े थे। जब वो अपने दल की पारी पर परमेश्वर के सामने याजक का काम करता था, तो याजकों की रिती के अनुसार उसके नाम पर चिठी निकली कि प्रभू के मंदिर में जाकर धूप जलाए। धूप जलाने के समय लोगों की सारी मंडली बाहर प्रातना कर रही थी। प्रभू का एक स्वर्ग दूत धूप की वेदी की दाहिनी और खड़ा हुआ, उसको द कि तेरी प्रातना सुनी गई है और तेरी पतनी इलिश्वा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन होगा, और तू उसका नाम युहना रखना, तुझे आनंद और हर्ष होगा, और बहुत लोग उसके जन के कारण आनंदित होंगे, वो प्रभू के सामने महान होगा, वो दाख प्रस और मदीरा कभी न पियेगा, और अपनी माता के गर्वी से मवत्र आत्मा से परिपूर हो जाएगा, वो इस्राइलियों में से बहुतों को उनके प्रभूर पर मेश्वर की ओर फेरेगा, और एलिया की आत्मा और सामर्त में होकर उसके आगे आगे चलेगा, कि पित्र योग का मन लड़के वालों की ओर फेर दे, और आग्या ना मानने वालों को धर्मियों की समझ पर लाए, और प्रभू के लिए एक योग की प्रजा तयार करें। जकरिया ने स्वर्गदूत से पूछा, ये मैं कैसे जानूं, मैं तो बोड़ा हूँ, और मेरी पत्नी भी बोड़ी हो गही है। स्वर्गदूत ने उसको उत्तर दिया। रती थी ना की। और पांच महीने तक अपने आपको ये कहकर छिपाई रखा के मनुश्यों में मेरा अपमान दूर करने के लिए प्रभू ने इन दिनों में प्रपादरश्री करके मेरे लिए ऐसा किया है। चटवे महीने में परमेश्वर की ओर से जिबराईल स्वर्गदूत गलील के नासरत नगर में एक कुवारी के पास भीजा गया। जिसकी मंगनी यूसुफ नाम दाउद के घराने के एक पुरुष्य से हुई थी। उस कुवारी का नाम मरियम था। स्वर्गदूत ने उसके पास भीतर आकर कहा। आनम और जह तेरी हुँ जिस पर इश्वर का अनुग है हुआ है। प्रभू तेरे साथ है। वो उस वचन से बहुत घबरा गई और सोचने लगी। यह किस प्रकार का अभिवादन है। स्वर्गदूत ने उससे कहा। हे मर्यम, भैवीत ना हो। क्योंकि परमेश्व का अनुग्रे तुझ पर हुआ है। और देख, तु घर्वती होगी। और तेरी एक फुत्र उत्पन होगा। उसका नाम येश्यू रखना। हो महान होगा। और परंप्रधान का फुत्र कहलाएगा। और प्रभू परमेश्वर उसके पूरवज दाउद का सिहासन उसको देगा। और वो याकूब के घराने पर सदा राज्जी करेगा। और उसके राज्जी का अंत ना होगा। मर्यम ने स्वर्गदूद से कहा। यह क्यों कर होगा? मैं तो पुरुष को जानती ही नहीं। स्वर्गदूद ने उसको उत्तर दिया। पवित्र आत्मा तुझ पर उत्रेगा। और परंपरधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी। इसलिए वो पवित्र जो उत्पन होने वाला है परमेश्य का पुत्र कहलाएगा। और देख, तेरी कुटम्बनी इलिश्वा के भी बुड़ापे में पुत्र होने वाला है। यह उसका जो बांज कहलाती थी छटमा महिना है। क्योंकि जो वचन परमेश्य की ओर से होता है, वो प्रभाव रहत नहीं होता। मरियम ने कहा, देख, मैं प्रभु की दासी हूँ, मुझे तेरे वचन के अनुसार हो। तब स्वर्ख दूद उसके पास से चला गया। उन दिनों में मरियम उठकर शीगरी पाहडी देश में यहुदा के एक नगर को गई। और जकर यहा के घर में जाकर उसने इली शिबा को नमस्कार किया। जोहीं इली शिबा ने मरियम का नमस्कार सुना, त्योहीं बच्चा उसके पेट में उछला। और इली शिबा पवित्र आत्मा से परिपुरुन हो गई। और उसने बड़े शब्द से पुकार कर कहा। तूस्त्रियों में धन्य है, तेरे पेट का पल धन्य है, ये अनुग्रे मुझ पर कहां से हुआ, कि मेरे प्रभु की माता मेरे पास आई। देख, जो ही तेरे नवसकार का शब्द मेरे कानों में पड़ा, त्यो ही बच्चा मेरे पेट में अनंद से उछल पड़ा। धन्य है, वो जिसने विश्वास किया, कि जो हो पातें प्रभु की ओर से उस से कही कही, वो पूरी होगी। तब मर्यम ने कहा, मेरा प्राण प्रभु की बढ़ाई करता है, और मेरी आत्मा मेरे उधार करने वाले परमेश्वर से आनंतित हुई, क्योंकि उसने अपनी दासी की दीनता पर द्रिष्टी की है, इसलिए देखो, अपसे योग-योग के लोग मुझे धन्य कहेंगे, क्योंकि उस शक्तिमान ने मेरे लिए बड़े-बड़े काम किये है, उसका नाम पवित्र है, और उसकी दया उन पर जो उससे डरते हैं, पेड़ी से पेड़ी तक बनी रहती है, उसने अपना भुचबल दिखाया, और जो अपने आपको बड़ा समझते थे, उन्हें तितर-बितर किया, उसने बलवानों को सिंघासनों से गिरा दिया, और दीनों को उंचा किया, उसने भूखों को अच्छी वस्तूं से त्रिप्त किया, और धन्वानों को छूचे हाथ निकाल दिया, उसने अपनी सेवक इस्राइल को संभाल लिया, कि अपनी उस्ताया को स्मर्ण करे, जो इब्राहिम और उसके वंच पर सदा रहीगी, जैसा उसने हमारे बाप दादों से कहा था, मर्यम लगभग तीन महीने उसके साथ रहकर अपने घर लोटाई, तब इली शिबा के प्रसव का समय पूरा हुआ, और वो पुत्र जनी, उसके पडोसी और कुटुम्भी, ये सुनकर के प्रभू ने उस पर बड़ी दया की है, उसके साथ आनन्दित हुए, और ऐसा हुआ, कि आठमे दिन वे बालक का खतना करने आए, और उसका नाम उसके पिता के नाम पर जकर यार रखने लगे, उसकी माता ने उत्तर दिया, नहीं, उसका नाम युहन्ना रखा जाए, उन्होंने उससे कहा, तेरे कुटुम्भ में किसी का ये नाम नहीं है, तब उन्होंने उसक पिता से संकेत करके पूछा, तु उसका क्या नाम रखना चाहता है, और उसने लिखने की पट्टी मंगा कर लिख दिया, उसका नाम युहन्ना है, इस पर सभोंने अचमभा किया, तब उसका मुँ और जीब खुल गई, और वो बोलने और परमेश्वर का धन्यवात करने ल अपने अपने मन में विचार करके कहा, प्रभू, इस्राइल का परमेश्वर धन्यव, उसने अपने लोगों पर दिष्टी की और उनका छुटकारा किया है, और अपने सेवक दाउद के घराने में हमारे लिए एक उद्दार का सेव निकाला है, जैसे उसने अपने पवित् यृशिद्वत्ताओं के द्वारा, जो जगत के आदि से होते आए हैं, कहा था, अर्थात हमारे शत्रूँ से और हमारे सब बैरियों के हात से हमारा उद्दार किया है, कि हमारे बाप दादूं पर दया करके, अपनी पवित्र वाचा का स्वर्ण करें, और वो शपत, जो उ उसने हमारे पिता इब्राहीम से खाई थी, कि वो हमें ये देगा कि हम अपने शत्रों के हाथ से छूट कर, उसके सामने पवित्रता और धार्मिक्ता से जीवन भर निडर रहकर उसकी सेवा करते रहें। और तू हे बालक परम प्रधान का भविश्य द्वक्ता कहलाएगा, क्योंकि तू प्रभु के मार्ग तैयार करने के लिए उसके आगे आगे चलेगा, कि उसके लोगों को उद्धार का ज्यान दे, जो उनके पापों की शमा से प्राप्त होता है। उसी बड़ी करुणा से होगा, जिसके कारण उपर से हम पर भोर का प्रकाश उदै होगा, कि अंधिकार और मृत्यू की चाया में बैठने वालों को जोती दे, और हमारे पाउं को कुशल के मार्ग में सीधे चलाए। और वो बालक बढ़ता और आत्मा में बलवन्त होता गया, और इस्राइल पर प्रकट होने के दिन तक जंगलों में रहा। अध्याय दो उन दिनों में आगुस्तुस कैसर की ओर से आग्या निकले के सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं। ये पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब क्यूरिनियस सूरिया का हाकिम था। तब सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए। सो यूसुफ भी इसलिए के वो दाउद के घराने और वंश का था। गलील के नासरत नगर से यहूदिया में दाउद के नगर बैतलहम को गया के अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो गर्भवती थी नाम लिखवाए। उनके वहां रहते हुए उसके जनने के दिन पूरे हुए। वो अपना पहिलोठा पुत्र जनी और उसे कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा। क्योंकि उनके लिए सराय में जगे ना थी। उस देश में अनेक गडर ये थे जो रात को मैदान में रहकर अपने जुंड का पहरा देते थे। और प्रभू का एक दूत उनके पास आखड़ा हुआ। और प्रभू का तेज उनके चारों और चमका। वे बहुत डर गए। स्वर्ग दूत ने उनसे कहा। मत दरो, क्योंकि देखो, मैं तुम्हें बड़े आनंग का सुसमाचार सुनाता हूँ, जो सब लोगों के लिए होगा। आज दाओद के नगर में तुम्हारे लिए एक उदार करता जन्मा है। और यही मसी दभू है। और इसका तुम्हारे लिए ये पता है कि तुम एक ब स्वर्ग दूतों का दल परमेश्वर की स्तुति करते हुए और ये कहते हुए दिखाई दिया। आकाश में परमेश्वर की महिमा और प्रत्री पर उन मनुश्य में जिनसे वो प्रसंद है शान भी हो। जब स्वर्ग दूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए तो गडेरिय उन्हें आपस में कहा आओ हम बैथले हम जाकर ये बात जो हुई है और जिसे प्रभू ने हमें बताया है देखें। और उन्होंने तुरंत जाकर मरियम और यूसुफ को और चरनी में उस बालक को पड़ा देखा। इन्हें देखकर उन्होंने वो बात जो इस बालक के परन्तु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही और गडरिये जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब सुनकर और देखकर परमेश्वर की महिमा और स्तुति करते हुए लोट गए। परमेश्वर के दिन पूरे हुए तो वे उसे यरुशले में ले गए कि प्रभु के सामने लाएं। जैसा कि प्रभु की ववस्था में लिखा है कि हर एक पहिलोठा प्रभु के लिए पवित्र ठहरेगा। और प्रभु की ववस्था के वचन के अनुसार पंडुकों का एक जोडा या कबूतर के दो बच्चे लाकर बलिदान करें। और देखो यरुशले में शमोन नाम एक मनुष्य था। वो मनुष्य धर्मी और भक्त था। और इस्राइल की शान्ति की बाट जो रहा था। और पवित्र आत्मा उस पर था। पवित्र आत्मा से उसको चितामनी हुई थी कि जब तक वो प्रभू के मसीह को देखना लेगा तब तक मृत्यू को ना देखेगा। वो आत्मा के सिखाने से मंदिर में आया। और जब माता पिता उस बालक येशु को भीतर लाए कि उसके लिए विवस्था के रीती के अनुसार करें। तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और परमेश्वर का धन्यवाद करके कहा। जोती और तेरे निश लोग इसराइल की महीमा हो। और उसका पिता और उसकी माता इन बातों से जो उसकी विशे में कही जाती थी आश्चरे करते थे। तब शमून ने उनको आशीश देकर उसकी माता मरियम से कहा। देख वह तो इसराइल में बहुतों के गिरने और उठने के लिए और एक ऐसा चिन होने के लिए ठैराया गया है। जिसके विरोध में बाते कहीं जाएंगी। वरन तेरा प्रान भी तलवार से आर पार छिट जाएगा। इससे बहुत हिर्दयों के विचार फ्रगट होंगी। और अशेहर के गोत्र में से हन्ना नाम फनुवल की बेटी एक भविश्य द्विक्तिन थी। वो बहुत बूड़ी थी। और प्याह होने के बाद साथ वर्ष अपने पती के साथ रह पाई थी। वो 84 वर्ष से विद्वा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी। पर उपव पास और प्रार्थना करके रात दिन उपासना किया करती थी। और वो उस घड़ी वहां आकर प्रभू का धन्यवाद करने लगी। और उन सभों से जो यरुशलेम के चुटकारे की बाट जो होते थे। उसके विशे में बातें करने लगी। और जब वे प्रभू की ववस् और बुद्धी से परिपूरुन होता गया और परमेश्वर का अनुग्रह उस पर था। उसके मातापिता प्रती वर्ष फसे के पर्भ में यरुशलेम को जाया करते थे। जब वो बारा वर्ष का हुआ तो वे पर्भ की रिती के अनुसार यरुशलेम को गये। और जब वे ये समझ करके वो और यातियों के साथ होगा एक दिन का पड़ाव निकल गए और उसे अपने कुटुम्बियों और जान पहचानों में धूड़ने लगे। पर जब नहीं मिला तो धूड़ते धूड़ते यरुशलेम को फिर लोट गए। तीन दिन के बाद उन्होंने उसे मंदिर में उपदेशकों के बीच में बैठे, उनकी सुनते और उनसे प्रशन करते हुए पाया, और जितने उसकी सुन रहे थे, वे सब उसकी समझ और उसके उत्तरों से चकित थे, तब वे उसे देखकर चकित हुए, और उसकी माता ने उससे कहा, ए पुत्र, तुने हमसे क्यों ऐसा व्यवहार किया? देख, तेरा पिता और मैं कुड़ते हुए तुझे ढूनते थे. उसने उनसे कहा, तुम मुझे क्यों ढूनते थे? क्या नहीं जानते कि मुझे अपने पिता के भवन में होना आवश्यक है? परंतु जो बात उसने उनसे कही, उन्होंने उसे नहीं समझा, तब वो उनके साथ गया, और नासरत में आया, और उनके वश में रहा, और उसकी माता ने ये सब बातें अपने मन में रखी, और येशु बुद्धी और डील डॉल में, और परमेश्वर और मनुश्यों के अध्याय तीन तिबिरियुस कैसर के राज्ये के पंद्रवे वर्ष में जब पुंतियुस, पिलातुस, यहुदिया का हाकिम था, और गलील में हैरो देश नाम चौथाई का इतूरिया, और त्रिखोनितिस में उसका भाई फिलिपुस और अभी लेने में लिसा नियास चोथाई के राजा थे और जब हन्ना और कैफा महायाजक थे उस समय परमेश्वर का वचन जंगल में जकर्या के पुत्र यूहन्ना के पास पहुँचा और वो यर्दन के आसपास के सारे देश में आकर पापों की क्षमा के लिए मन फिराव के बब्तिस्मा का प्रचार करने लगा जैसे यशाया भविश्य द्विक्ता के कहे हुए वचनों की पुस्तक में लिखा है कि जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द हो रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो उसकी सडकें सीधी बनाओ हर एक खाटी भर दी जाएगी और हर एक पहाड और टीला नीचा किया जाएगा और जो टेड़ा है सीधा और जो उचा नीचा है वो चौरस मार्ग बनेगा और हर प्राणी परमेश्वर के कुद्धार को देखेगा जो भीड की भीड उससे बप्तिस्मा लेने को निकल कर आती थी उससे वो कहता था हे साथ के बच्चों तुम्हें किसने जदा दिया कि आने वाले क्रोज से भागो सो मन फिराओ के योग्य फल लाओ और अपने अपने मन में ये ना सोचो कि हमारा पिता इब्रहिम है क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि परमेश्वर इन पत्थरों से इब्रहिम के लिए संतान उत्पन कर सकता है और अब ही कुलहारा पेडों की जड़ पर धरा है इसलिए जो पेड अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में जोका जाता है लोगों ने उससे पूछा तो हम क्या करें उसने उन्हें उत्तर दिया जिसके पास दो कुर्ते हो वो उसके साथ जिसके पास नहीं है बाट ले और जिसके पास भोजन हो वो भी ऐसा ही करे और महसूल लेने वाले भी बबतिस्मा लेने आए और उससे पूछा ए गुरू हम क्या करें उसने उन्हें कहा जो तुम्हारे लिए ठहराया गया है उससे अधिक न लेना और सिफाईयों ने भी उससे ये पूछा हम क्या करें? उसने उनसे कहा किसी पर उपद्रव न करना और न जहुटा दोश लगाना और अपनी मजदूरी पर संतोश करना जब लोग आस लगाए हुए थे और सब अपने अपने मन में युहन्ना की विशे में विचार कर रहे थे कि क्या यही मसीष तो नहीं है? तब युहन्ना ने उन सब से कहा मैं तो तुम्हे पानी से बब्दिस्मा देता हूँ परन्तु वो आने वाला है जो मुझसे शक्तिमान है मैं तो इस युग्य भी नहीं कि उसके जूतों का बंद खोल सकूँ वो तुम्हे पवित्र आत्मा और आग से बब्दिस्मा देगा उसका सूप उसके हाथ में है और वो अपना खलिहान अच्छी तरह से साफ करेगा वो केहूं को अपने खत्ते में एकठा करेगा परन्तु भूसी को उस आग में जो भुझने की नहीं चला देगा सो वो बहुत सी शिक्षा दे दे कर लोगों को सूसमाचार सुनाता रहा परन्तु उसने चोथाई देश के राजा हेरो देश को उसके भाई फिलिपुस की पतनी हेरो दियास के विशे और सब को कर्मों के विशे में जो उसने किये थे उलाहना दिया इसलिए हेरो देश ने उन सब से बढ़कर ये को करम भी किया कि युहन्ना को बंदे ग्रिह में डाल दिया जब सब लोगों ने बप्तिस्मा लिया और येशु भी बप्तिस्मा लेकर प्रार्थना कर रहा था तो आकाश खुल गया और पवित्र आत्मा कबूतर के रूप में उस पर उत्रा और ये आकाशवानी हुई तू बेरा प्रेय पुत्र है मैं तुझसे पसंद हूँ जब येशु उपदेश करने लगा तो लगभग तीस वर्ष की आयू का था और जैसा समझा जाता था यूसुफ का पुत्र था और वो एली का और वो मतात का और वो लेवी का और वो मलकी का और वो यन्ना का और वो यूसुफ का और वो मतित्या का और वो अमोस का वो नहूम का और वो असल्या का और वो नोगा का और वो मात का और वो मतित्या का और वो शिमी का और वो योसेख का और वो योदा का और वो युहन्ना का और वो रेशा का और वो जरुवा बिल का और वो शालिते येल का और वो नेरी का और वो मलकी का और वो अद्दी का और वो कुसाम का और वो इल्मो दाम का और वो एर का और वो येशु का और वो इलाजार का और वो योरीम का और वो मतात का और वो लेवी का और वो शमोन का और वो यहूदा का और वो यूसुफ का और वो यूनान का और वो इलियकीम का और वो मलेहा का और वो मिन्ना का और वो मतता का और वो नातान का और वो दाउद का और वो जीशे का और वो अबेद का और वो बुआज का और वो सलमोन का और वो नहशोन का और वो अमिनादाब का और वो अर्नी का और वो हिस्रोन का और वो फिरिस का वो यहुदा का और वो याकूब का और वो इसहाग का और वो इब्राहीम का और वो तिरहे का, और वो नाहोर का, और वो सरूप का, और वो रहू का, और वो फिलिक का, और वो एबिर का, और वो शिलहे का, और वो केनान का, और वो अरफहजद का, और वो शेम का, वो नुहू का, वो लिमिक का, और वो मतुशलहे का, और वो हनोक का, और वो यरिद का और वो महललेल का और वो केनान का और वो इनोश का और वो शेत का और वो आदम का और वो परमेश्वर का था अध्याए चार फिर येशु पवित्र आत्मा से भरा हुआ यर्दन से लोटा वो चालिस दिन तक आत्मा की सिखाने से जंगल में फिरता रहा और शैतान उसकी परिक्षा करता रहा उन दिनों में उसने कुछ न खाया जब वे दिन पूरे हो गए तो उसे भूख लगी और शैतान ने उससे कहा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो इस पत्थर से खेगी रोटी बन जाए येशु ने उसे उत्तर दिया लिखा है मनुष्य केवल रोटी से जीवित न रहेगा तब शैतान उसे ले गया और उसको पल भर में जगत के सारे राज्ये दिखाए और उससे कहा मैं यह सब अधिकार और इनका विभाव तुझे दूँगा क्योंकि वह मुझे सवभा गया है और जिसे चाहता हूँ उसी को दे देता हूँ इसलिए यदि तू मुझे प्रणाम करे तो यह सब तेरा हो जाएगा येशु ने उसे उत्तर दिया लिखा है तू प्रभु अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर तब उसने उसे यरुशलेम में ले जाकर मंदर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो अपने आपको यासर नीचे गिरा दे क्यों कि लिखा है वो तेरे विशे में अपने स्वर्गदूतों को आग्या देगा कि वे तेरी रक्षगरे वे तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे यशू ने उसको उत्तर दिया ये भी कहा गया है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न करना जब शैतान सब परिक्षा कर चुका तब कुछ समय के लिए उसके पास से चला गया फिर यशू आत्मा की सामर्थ से भरा हुआ कलील को लोटा और उसकी चर्चा आसपास के सारे देश में फैल गई और वो उनके आराधनालियों में उपदेश करता रहा और सब उसकी बढ़ाई करते थे और वो नासरत में आया जहां पाला पोसा गया था और अपनी रीती के अनुसार सब्द के दिन आराधनालियों में जाकर पढ़ने के लिए खड़ा हुआ यशाया भविश्य द्वित्ता की पुस्तक उसे दी गई उसने पुस्तक खोल कर वो जगह निकाली जहां ये लिखा था प्रभू का आत्मा मुझ पर है इसलिए कि उसने कंगालों को सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिशेक किया है और मुझे इसलिए भेजा है कि बंधों को छुटकारे का और अंधों को दृष्टी पाने का सुसमाचार प्रचार करूं और कुछले हुँ को छुडाऊं और प्रभू के प्रसन रहने के वर्ष का प्रचार करूं तब उसने पुष्टक बंध करके सेवक के हाथ में दे दी और बैठ किया अराधनाले के सब लोगों की आँख उस पर लगी थी तब वो उनसे कहने लगा आज ही ये लेख तुम्हा किया और कहने लगे क्या ये यूसुफ का पुत्र नहीं उसने उनसे कहा तुम मुझ पर ये कहावत अवश्य कहोगे हे वैद अपने आपको अच्छा कर जो कुछ हमने सुना है कि कफर नहूम में किया गया है उसे यहां अपने देश में भी कर और उसने कहा मैं तुमसे सच क मान सम्मान नहीं पाता और मैं तुम से कहता हूँ इलियाह के दिनों में जब साड़े तीन वर्ष तक आकाश बंद रहा यहां तक की सारे देश में बड़ा आकाल पड़ा तो इसराइल में बहुत सी विद्वाएं थी पर इलियाह उनमें से किसी के पास नहीं भेजा गया केवल सैदा के सार्फत में एक विद्वा के पास इलिशा भविश्य द्वक्ता के समय इसराइल में बहुत से कोड़ी थे पर नामान सूर्यानी को छोड़ उनमें से कोई शुद नहीं किया गया ये बाते सुनते ही जितने आराधनाले में थे सब क्रोध से भर गए उन्होंने उठकर उसे नगर से बाहर निकाला और जिस पहाड पर उनका नगर बसा हुआ था उसकी चोटी पर वे उसे ले गए कि उसे वहां से नीचे गिरा दे पर वो उनके बीच में से निकल कर चला ग वे उसके उपदेशे चकित हो गए क्योंकि उसका वचन अधिकार सहित था अराधनाले में एक मनुष्य था जिसमें अशुध आत्मा थी वो उचे शब्द से चिल्ला उठा येशु नासरी हमें तुसे क्या काम क्या तू हमें नाश करने आया है मैं तुझे जानता हूँ तू कौन है तो परमेश्वर का पवीत्र जन है येशु ने उसे डाट कर कहा चुप रह और उसमें से निकल जा तब दुस्टा आत्मा उसे बीच में पटक कर बिना हानी पहुचाए उसमें से निकल गई इस पर सब को अचमभा हुआ और वे आपस में बातें करके कहने लगे ये कैसा वचन है कि वो अधिकार और सामर्द के साथ अशुद आत्माओं को आग्या देता है और वे निकल जाती है सो चारों और हर जगे उसकी धूम मच गई वो अराधनालय में से उठकर शमोन के घर में गया और शमोन की सास को ज्वर चड़ा हुआ था और उन्होंने उसके लिए उससे बिनती की उसने उसके निकट खड़े होकर ज्वर को डाटा और उस पर से ज्वर उतर गया और वो तुरंत उठकर उनकी सेवा टहल करने लगी सूरज डूपते समय जिन जिन के यहां लोग नाना प्रकार की बिमारियों में पड़े हुए थे वे सब उन्हें उसके पास ले आए और उसने प्रतेक पर हाथ रख कर उन्हें चंगा किया और दोस्टात्मा भी चिलाती और ये कहती हुई कि तू परमेश्वर का भुत्र है बहुतों में से निकल गई पर वो उन्हें डाटता और बोलने नहीं देता था क्योंकि वे जानती थी कि ये मसी है जब दिन हुआ तो वो निकल कर एक जंगली जगह में गया और भीड की भीड उसे ढूंडती हुई उसके पास आई और उसे रोकने लगी कि उनके पास से ना जाए परन्तो उसने उनसे कहा मुझे और और नगरों में भी परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाना आवश्यक है क्योंकि मैं इसलिए भीजा गया हूँ और वो गलील के अराधनालेों में परचार करता रहा अध्याए पाँच जब भीड उस पर गिरी पड़ती थी और परमेश्वर का वचन सुनती थी और वो गन्य सरत की जील के किनारे पर खड़ा था तब ऐसा हुआ कि उसने जील के किनारे दो नामें लगी हुई देखी और मच्वे उन पर से उतर कर जाल दो रहे थे उन नामों में से एक पर जो शमोन की थी चड़कर उसने उससे बिनिती की के किनारे से थोड़ा हटा ले चले तब वो बैठ कर लोगों को नाव पर से उपदेश देने लगा जब वो बातें कर चुका तो शमोन से कहा गहरे में ले चल और मच्वियां पकड़ने के लिए अपने जाल डाल शमोन ने उसको उत्तर दिया हे सुआमे हमने सारी रात मेहनत की और कुछना पकड़ा तो भी तेरे कहने से जाल डालूँगा जब उन्होंने ऐसा किया तो बहुत मच्वियां घेर लाए और उनके जाल फटने लगे इस पर उन्होंने अपने साथियों को जो दूसी नाव पर थे संखेत किया कि आकर उनकी सहता करे और उन्होंने आकर दोनों नावें यहां तक भर ली कि वे डूबने लगी ये देखकर शमोन पत्रस यीशु के पाउँ पर गिरा और कहने लगा इतनी मचलियों के पकड़े जाने से उसे और उसके साथियों को बहुत अचमबा हुआ वैसे ही जब्दी के पुत्र याकूब और यूहना को भी जो शमोन के साथी थे अचमबा हुआ तब ये शुने शमोन से कहा मत्र अब से तु मनुष्यों को जीवता पकड़ा करेगा और वे नामों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़ कर उसके पीछे हो लिए जब वो किसी नगर में था तो देखो वहां कोड से भरा हुआ एक मनुष्य था वो ये शु को देखकर मूँ के बल गिरा शुद्ध हो जा और उसका कोड तुरंत जाता रहा तब उसने उसे चिताया कि किसी से न कहे परन्तु जाकर अपने आपको याजक को दिखाए और अपने शुद्ध होने के विशय में जो कुछ मूसा ने चड़ावा ठैराया है उसे चड़ाए कि उन पर गवाही हो परन्तु उसकी चर्चा और भी भैलते गई और भीड की भीड उसकी सुनने के लिए और अपनी बीमारियों से चंगे होने के लिए इकठी हुई परन्तु वो जंगलों में अलग जाकर प्रार्थना किया करता था और एक दिन ऐसा हुआ कि वो उपदेश दे रहा था और फरीसी और व्यवस्थापक वहाँ बैठे हुए थे जो गलील और यहुदिया के हरे गाउं से और यरुशलेम से आये थे और चंगा करने के लिए प्रभू की सामर्थ उसके साथ थे और दिखो कई लोग एक मनुष्य को जो जो जोले का मारा हुआ था खाट पर लाए वे उसे भीतर ले जाने और येशु के सामने रखने का उपाय ढूंड रहे थे जब वे भीड के कारण उसे भीतर ना ले जा सके तो उन्होंने कोठे पर चड़कर और खपरेल हटा कर उसे खाट समेत लोगों के बीच में येशु के सामने उतार दिया येशु ने उनका विश्वास देख कर उससे कहा हे मनुष्य तेरे बाप क्षमा हुई तब शास्त्री और फरीसी विवाद करने लगे ये कौन है जो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ कौन पापों को क्षमा कर सकता है येशु ने उनके मन की बातें जानकर उनसे पूछा तुम अपने मनों में क्या विवाद कर रहे हो सहज क्या है ये कहना कि तेरे पाप क्षमा हुए या ये कि उठ और जल फिर परन्तु इसलिए कि तुम जानो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप क्षमा करने का भी अधिकार है उसने उस जोले के मारे हुए से कहा मैं तुझ से कहता हूँ उठ और अपनी खाट उठाकर अपने घर चला जा वो तुरंत उनके सामने उठा और जिस खाट पर वो पड़ा था उसे उठाकर परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ अपने घर चला गया तब सब चकित हुए और परमेश्वर की बढ़ाई करने लगे और बहुत डर कर कहने लगे आज हमने अनुखी बातें देखी है इसके बाद वो बाहर गया और लेवी नाम एक चुंगी लेने वाले को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले तब वो सब को छोड़ कर उठा और उसके पीछे हो लिया लेवी ने अपने घर में उसके लिए बड़ी जेवनार की चुंगी लेने वालों की और औरों की जो उसके साथ भोजन करने बैठे थे एक बड़ी भीड थी परीसी और उनके शास्त्री उसके चेलों से ये कहकर कुड़ कुड़ाने लगे तुम चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो येशु ने उनको उत्तर दिया वैद्य भले चंगों के लिए नहीं परन्तु बीमारों के लिए आवश्यक है मैं धर्मियों को नहीं परन्तु पापियों को मन फिराने के लिए बुलाने आया हूँ और उन्होंने उससे कहा यूहन्ना के चेले तो बराबर उपवास रखते और प्रार्थना किया करते हैं और वैसे ही फरीसियों के भी परन्तु तेरे चेले तो खाते पीते हैं येशु ने उनसे कहा, क्या तुम बरातियों से जब तक दुलहा उनके साथ रहे, उपवास करवा सकते हो, परन्तु वे दिन आएंगे जिन में दुलहा उनसे अलग किया जाएगा, तब उन दिनों में वे उपवास करेंगे। उसने एक और दिर्श्टांथ भी उनसे कहा, कोई मनुष्य नए पहिरावन में से फाड़ कर, पुराने पहिरावन में पैवन्द नहीं लगाता, नहीं तो नया फट जाएगा, और वो पैवन्द पुराने में मेल भी नहीं खाएगा, और कोई नया दाखरस पुरानी मश्कों में नहीं भरता, नहीं तो नया दाखरस मश्कों को फाड़ कर बह जाएगा, और मश्कें भी नाश हो जाएंगी, परंतु नया दाखरस नई मश्कों में भरना चाहिए. कोई मनुष्य पुराना दाखरस पीकर नया नहीं चाहता, क्योंकि वो कहता है कि पुराना ही अच्छा है. अध्याय छे तुम वो काम क्यों करते हो जो सब्द के दिन करना उचित नहीं? येश्यो ने उनको उत्तर दिया. क्या तुमने ये नहीं पड़ा कि दाउद ने जब वो और उसके साथी भूके थे तो क्या किया? वो कैसे परमेश्वर के घर में गया और भेंट की रोटियां लेकर खाई, जिन्हें खाना याजकों को छोड़ और किसी को उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी? और उसने उनसे कहा, मनुष्य का पुत्र सब्द के दिन का भी प्रभू है. और ऐसा हुआ, कि किसी और सब्द के दिन, वो अराधनाले में जाकर उपदेश करने लगा. वहाँ एक मनुष्य था, जिसका दाहिना हाथ सूखा था. शास्त्री और फरीसी, उस पर दोश लगाने का अफसर पाने के लिए, उसकी ताक में थे, कि देखें, वो सब्द के दिन चंगा करता है कि नहीं. परंतु वो उनके विचार जानता था. इसलिए उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा, उठ बीच में खड़ा हो. वो उठ खड़ा हुआ. येशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे ये पूछता हूँ, सब्द के दिन क्या उचित है, भला करना या बुरा करना, प्रान को बचाना या नाश करना. और उसने चारों और उन सबों को देख कर, उस मनुष्य से कहा, अपना हाथ बढ़ा. उसने ऐसा ही किया, और उसका हाथ फिर चंगा हो गया, परंतु वे आपे से बाहर होकर आपस में विबात करने लगे. उन दिनों में वो पहाड पर प्रार्थना करने को निकला, और परमेश्वर से प्रार्थना करने में सारी रात बिताई. जब दिन हुआ, तो उसने अपने चेलों को बुला कर, उन में से बारा चुन लिये, और उनको प्रेरित कहा, और वे ये हैं, शमोन जिसका नाम उसने पत्रस भी रखा, और उसका भाई आंद्रियास, याकूब और युहन्ना, फिलिपुस और बर्तुल में, मत्ती और थोमा, हलपाई का पुत्र याकूब और शमोन, जो जेलो तेस कहलाता है, और याकूब का पुत्र यहूदा, और यहूदा इस करियोती, जो उसका आने वाला बना, तब वो उनके साथ उतर कर चौरस जगह में खड़ा हुआ, और उसके चेलों की बड़ी भीड और सारे यहूदिया, और यरुशलेम, और सूर और सैदा के समुद्र के किनारे से, बहुतेरे लोग, जो उसकी सुनने और अपनी बीमारियों से चंगा होने के लिए उसके पास आये थे, वहाँ थे, अशुद्ध आत्माओं के सताय हुए लोग भी अच्छे किये जाते थे, सब उसे चूना चाहते थे, क्योंकि उसमें से सामर्थ निकल कर सब को चंगा करती थी, तब उसने अपने चेलों की ओर देख कर कहा, धन्य हो तुम जो दीन हो, क्योंकि परमेश्वर का राज तुम्हारा है, धन्य हो तुम जो अब भूखे हो, क्योंकि त्रिप्त किये जाओगे, धन्य हो तुम जो अब रोते हो, क्योंकि हसोगे, धन्य हो तुम जब मनुष्य के पुत्र के कारण, लोग तुमसे बैर और तुम्हें निकाल देंगे, और तुम्हारी निंदा करेंगे, और तुम्हारा नाम बुरा जानकर काट देंगे, उस दिन अनन्दित होकर उचलना, क्योंकि देखो, तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है, उनके बाप दादे भविश्च द्वक्ताओं के स रात भी वैसा ही किया करते थे, परन्तु हाए तुम्हार जो धनवान हो, क्योंकि तुम अपनी शान्ती पाचुके, हाए तुम पर जो अब त्रिप्त हो, क्योंकि भोके होगे, हाए तुम पर जो अब हस्ते हो, क्योंकि शोक करोगे और रोगे, हाए तुम पर जब सब मनु तुम्हें भला कहें, क्योंकि उनके बाप दादे जूटे भविश्य द्वक्ताओं के साथ भी ऐसा ही किया करते थे, परन्तु मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ, अपने शत्रूओं से प्रेम रखो, जो तुम से बैर करें, उनका भला करो, जो तुम्हें स्राप दें, उ आशीश दो, जो तुम्हारा अपमान करें, उनके लिए प्रार्थना करो, जो तेरे एक गाल पर थपड मारे, उसकी और दूसरा भी फेर दे, और जो तेरी दोहर चीन ले, उसको कुर्टा लेने से भी नरोक, जो कोई तुझ से मांगे, उसे दे, और जो तेरी वस्तु चीन ले, उससे नमांग, जैसा तुम चाहते हो, कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो, यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखो, तो तुम्हारी क्या बढाई? क्योंकि प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं, और यदि तुम अपने भलाई करने वालों ही के साथ भलाई करते हो, तो तुम्हारी क्या बढाई? कि क्यों पापी भी ऐसा ही करते हैं, यदि तुम उन्हें उधार दो, जिनसे फिर पाने की आशा रखते हो, तो त तुम्हारी क्या बढ़ाई क्योंकि पापी पापियों को उधार देते हैं कि उतना ही फिर पाईं। परन अपने शत्रों से प्रेम रखो और भलाई करो और फिर पाने की आस न रखकर उधार दो तुम्हारे लिए बड़ा फल होगा और तुम परम प्रधान की संतान ठहरोगे क्योंकि वो कृतगनू और बुरों पर भी कृपालू है जैसा तुम्हारा पिता दयावन्त है वैसे ही तुम भी दयावन्त बनो दोश मत लगाओ तो तुम पर भी दोश नहीं लगाया जाएगा दोशी ना ठहराओ तो तुम भी दोशी नहीं ठहराए जाओगे ख्षमा करो तो तुम्हारी भी ख्षमा की जाएगी दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा लोग पूरा नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ तुम्हारी गोद में डालेंगे क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुमारे लिए भी नापा जाएगा फिर उसने उनसे एक द्रिश्टांत कहा क्या अंधा अंधे को मार्ग बता सकता है क्या दोनों गड़े में नहीं गिरेंगे चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं परन्तु जो कोई सिद्ध होगा वो अपने गुरू के समान होगा तु अपने भाई की आख के तिनके को क्यों देखता है और अपनी ही आख का लठथा तुझे नहीं सूजता और जब तू अपनी ही आख का लठथा नहीं देखता तो अपने भाई से कैसे कह सकता है हे भाई, ठहर जा, तेरी आँख से तिनके को निकाल दूँ, हे कप्ती, पहले अपनी आँख से लठा निकाल, तब जो तिनका तेरे भाई की आँख में है, भली भांती देख कर निकाल सकेगा कोई अच्छा पेड नहीं, जो निकम्मा फल लाए, और न तो कोई निकम्मा पेड है, जो अच्छा फल लाए, हर एक पेड अपने फल से पहचाना जाता है, क्योंकि लोग जाडियों से अंजीर नहीं तोडते, और न जड़ बेरी से अंगूर, भला मनुष्य, अपने मन के भ भले भंडार से भली बाते निकालता है, और बुरा मनुष्य, अपने मन के बुरे भंडार से बुरी बाते निकालता है, क्योंकि जो मन में भरा है, वही उसके मुह पर आता है, जब तुम मेरा कहना नहीं मानते, तो क्यों मुझे हे प्रभू, हे प्रभू कहते हो, जो कोई म मेरे पास आता है और मेरी बाते सुनकर उन्हें मानता है मैं तुम्हें बताता हूं कि वो किसके समान है वो उस मनुष्य के समान है जिसने घर बनाते समय भूमी गहरी खोद कर चक्तान पर नेव डाली और जब बाड आई तो धारा उस पर लगी परंतु उसे हिला न सकी जोकि वो पक्का बना था परंतु जो सुनकर नहीं मानता वो उस मनुष्य के समान है जिसने मिट्टी पर बिना नेव का घर बनाया जब उस पर धारा लगी तो वो तुरंत गिर पड़ा और गिरकर सत्या नाश हो गया अध्याए साथ जब वो लोगों को अपनी सारी बातें सुना चुका तो कफर नहूम में आया और किसी सूबेदार का एक दास जो उसका प्रिये था बिमारी से मरने पर था उसने यिशू की चर्चा सुनकर यहूदियों के कई पुर्णियों को उससे ये बिनती करने को उसके पास भेजा कि आकर उसके दास को चंगा करे वे यिशू के पास आकर उससे बड़ी बिनती करके कहने लगे वे इस योग्य है कि उसके लिए ये करे क्योंकि वे हमारी जाती से प्रेम रखता है और उसी ने हमारे आराधनालाय को बनाया है येशु उनके साथ साथ चला पर जब वो घर से दूर ना था तो सूबेदार ने उसके पास कई मित्रों के द्वारा कहला भेजा हे प्रभू दुख ना उठा मैं इस योग्य नहीं कि तू मेरी छट के तले आए इसी कारण मैंने अपने आप को इस योग्य भी न समझा कि तेरे पास आऊं पर वचन ही कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा मैं भी पराधीन मनुश्य हूँ और सिपाही मेरे हाथ में है जब एक को कहता हूँ जा तो वो जाता है और दूसरे से कहता हूँ आ तो आता है और अपने किसी दास को कि ये कर तो वो उसे करता है ये सुनकर येशु ने अचमभा किया और उसने मूँ फेर कर उस भीड से जो उसके पीछे आ रही थी कहा मैं तुमसे कहता हूँ कि मैंने इसराइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया और भेजे हुए लोगों ने घर लोट कर उस दास को चंगा पाया थोड़े दिन के बाद वो नाइन नाम एक नगर को गया उसके चेले और बड़ी भीड भी उसके साथ जा रही थी जब वो नगर के फाटक के पास पहुचा तो देखा कि लोग एक मुर्दे को बाहर लिये जा रहे थी वो अपनी मा का एकलोता पुत्र था और वो विद्वा थी नगर के बहुत से लोग उसके साथ थे उसे देखकर प्रभु को तरस आया और उससे कहा मत रो तब उसने पास आकर अर्थी को चुछ हुआ और उठाने वाले ठैर गए तब उसने कहा हे जवान मैं तुझसे कहता हूँ उठ तब वो मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा और उसने उसे उसकी मा को सौप दिया इससे सब पर भैचा गया और वे परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे की हमारे पीश में एक बड़ा भविश्य द्वत्ता उठा है और परमेश्वर ने अपने लोगों पर कृपा दश्टी की है उसके विशे में ये बात सारे यहू दिया और आसपास के सारे देश में फैल गई यहन्ना को उसके चेलों ने इन सब बातों का समचार दिया तब यहन्ना ने चेलों में से दो को बुला कर प्रभू के पास ये पूछने के लिए भेजा कि क्या आने वाला तु ही है या हम किसी और दूसरे की बाट देखे उन्होंने उसके पास आकर कहा यहन्ना बब्तिस्मा देने वाले ने हमें तेरे पास ये पूछने को भेजा है कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बाट जो है उसी घड़ी उसने बहुतों को बीमारियों और पीडाओं और दुस्टात्माओं से छुड़ाया और उसने बहुत से अंधों को आखे दी और उनसे कहा जो कुछ तुमने देखा और सुना है जाकर युहन्ना से कह दो अंधे देखते हैं लंगडे चलते फिरते हैं कोडी शुद्ध किये जाते हैं बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए जाते हैं, और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है, धन्य है वो, जो मेरे कारण ठोकर नखाए। जब यूहन्ना के भेजे हुए लोग चल दिये, तो येशु यूहन्ना के विशे में लोगों से कहने लगा, तुम जंगल में क्या देखने गए थे, क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को, तो फिर तुम क्या देखने गए थे, क्या कोमल वस्त्र पहिने हुए मनुष्य को, देखो जो भड़कीला वस्त्र पहिनते और सुख विलास से रहते हैं, विराज भवनों में रहते हैं, तो फिर क जा देखने गए थे, क्या किसी भविश्य द्वक्ता को, हाँ मैं तुम से कहता हूँ, बरन भविश्य द्वक्ता से भी बड़े को, ये वही है जिसके विशय में लिखा है, देख मैं अपने दूत को तेरे आगे भेशता हूँ, जो तेरे आगे मार्ग सीधा करेगा, मैं तु उन से कहता हूँ, जुस्त्रियों से जन में है, उन में से युहन्ना से बड़ा, कोई नहीं, पर जो परमेश्वर के राज्य में, छोटे से छोटा है, वो उससे भी बड़ा है, और सब साधारन लोगों ने सुनकर, और चुंगी लेने वालों ने भी, युहन्ना का बप्ति लेकर परमेश्वर को सच्चा मान लिया, पर फरीसियों और व्यवस्थापकों ने उससे बप्तिस्मा न लेकर परमेश्वर की मनसा को अपने विशय में टाल दिया, सो मैं इस युग के लोगों की उपमा किस से दूँ, वे किसके समान हैं, वे उन बालकों के समान हैं, जो वाजार में बैठे हुए, एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं, हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई, और तुम नार नाचे, हमने विलाप किया, और तुम न रोए, क्योंकि युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला, न रोटी खाता आया, न दाखरस पीता आया, और तुम कहते हो, उसमें दुष्टात्मा है, मनुष्य का पुत्र, खाता पीता आया है, और तुम कहते हो, देखो, पेटू और प्यकड मनुष्य, चुंगी लेने वालों और पापियों का मित्र, पर ग्यान अपनी सब संतानों से सच्चा ठहराया गया है, फिर किसी फरीसी ने उसस बिनिती की, मेरे साथ भोजन कर, सो वो उस फरीसी के घर में जाकर भोजन करने बैठा, और देखो, उस नगर की एक पापनी स्त्री, ये जानकर कि वो फरीसी के घर में भोजन करने बैठा है, संग मरमर के पात्र में इत्र ले कर आई, वो रोती हुई, उसके पाउं के पास, पीछे खड़ी होकर उसके पाउं को आस्मों से भिगोने और अपने सिर के बालों से पोचने लगी उसने उसके पाउं बार बार चूम कर उन पर इत्र मला ये देखकर वो फरीसी जिसने उसे बुलाया था अपने मन में सोचने लगा यदि वो भविश्यत वक्ता होता तो जान जाता कि ये जो उसे चू रही है कौन और कैसी स्त्री है क्योंकि वो तो पापी नहीं है ये जानकर येशु ने उससे कहा ये शमोन मुझे तुझ से कुछ कहना है वो बोला एक रूप कहना किसी महाजन के दो देंदार थे एक पांच सो और दूसरा पचास दिनार धारता था जब उनके पास पटाने को कुछ न रहा तो उसने दोनों को क्षमा कर दिया उनमें से कौन उससे अधिक प्रेम रखेगा शमोन ने उत्तर दिया मेरी समझ में वो जिसका उसने अधिक छोड़ दिया उसने उससे कहा तूने ठीक विचार किया है और उस इस्तरी की और फिरकर उसने शमोन से कहा क्या तू इस स्तरी को देखता है मैं तेरे घर में आया परंतू तूने मेरे पाउं धोने के लिए पानी न दिया पर इसने मेरे पाउं आशुओं से भीगाए और अपने बालों से पोचा तूने मुझे चूमा ना दिया, पर जब से मैं आया हूँ, तब से इसने मेरे पावों का चूमना न छोड़ा तूने मेरे सिर पर तेल नहीं मला, पर इसने मेरे पावों पर इत्र मला है इसलिए मैं तुझ से कहता हूँ इसके पाप जो बहुत थे ख्षमा हुए क्योंकि इसने बहुत प्रेम किया पर जिसका थोड़ा ख्षमा हुआ है वो थोड़ा प्रेम करता है और उसने इस्त्री से कहा तेरे पाप ख्षमा हुए अध्याए आठ इसके बाद वो नगर नगर और गाउं गाउं प्रचार करता हुआ और परमेश्वर के राज्ये का सुसमाचार सुनाता हुआ फिरने लगा और वे बारे उसके साथ थे और कितनी इस्त्रियां भी जो दुष्टात्माओं से और बीमारियों से छुड़ाई गई थी वे ये है मरियम जो मगदलीनी कहलाती थी जिसमें से साथ दुष्टात्माएं निकली थी और हैरोदेश के भंडारी खोजा की पतनी युवन्ना और सुसन्ना और बहुत सी और इस्त्रियां ये तो अपनी संपत्ति से उसकी सेवा करती थी जब बड़ी भीड इकठी हुई और नगर नगर के लोग उसके पास चले आते थे तो उसने दृष्टांत में कहा एक बोने वाला बीज बोने निकला बोते हुए कुछ मार्क के किनारे गिरा और रौंदा गया और आकाश के पक्षियों ने उसे चुग लिया कुछ चट्टान पर गिरा और उपजा परंतु तरी न मिलने से सूख गया कुछ ज़ाडियों के बीच में गिरा और ज़ाडियों ने साथ साथ बढ़कर उसे दबा लिया और कुछ अच्छी भूमी पर गिरा और उग कर सौ गुना फल लाया ये कहकर उसने उचे शब्द से कहा जिसके सुनने के कान हो वो सुन ले उसके च द्रिश्टान्त क्या है उसने कहा तुमको परमेश्वर के राज्ज के भेदों की समझ दी गई है पर औरों को द्रिश्टान्तों में सुनाया जाता है इसलिए कि वे देखते हुए भी न देखें और सुनते हुए भी न संझें दृष्टांत ये है, बीज तो परमेश्वर का वचन है मार्ग के किनारे के वे हैं जिन्होंने सुना तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले जाता है कहीं ऐसा न हो कि वे विश्वास करके उध्धार पाएं चट्टान परके वे हैं कि जब सुनते हैं तो आनंद से वचन को ग्रहन तो करते हैं परंतु जड़ न पकड़ने से वे थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं और परिक्षा के समय बहक जाते हैं जो जाडियों में गिरा सुवे हैं जो सुनते हैं पर होते होते चिंता और धन और जीवन के सुख विलास में फस जाते हैं और उनका फल नहीं पकता पर अच्छी भूमी में के वे हैं जो वचन सुनकर भले और उत्तम मन में संभाले रहते हैं और धीरज से फल लाते हैं कोई दिया वार के बरतन से नहीं छिपाता और न खाट के नीचे रखता है परन्तु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले प्रकाश पाएं कुछ छिपा नहीं जो प्रकट न हो और न कुछ गुप्त है जो जाना न जाये और प्रकट न हो इसलिए चौकस रहो की तुम किस रीती से सुनते हो क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जिसे वो अपना समझता है उसकी माता और उसके भाई उसके पास आए पर भीड के कारण उससे भीट ना कर सके और उससे कहा गया तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हुए तुझसे मिलना चाहते हैं उसने उत्तर में उनसे कहा मेरी माता और मेरे भाई ये ही है जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। फिर एक दिन वो और उसके चेले नाव पर चड़े और उसने उनसे कहा आओ जील के पार चलें। सो उन्होंने नाव खोल दी पर जब नाव जल रही थी तो वो सो गया और जील पर आण्धी आई और नाव पानी से भाने लगी और वे जो खिन में थी तब उन्होंने पास आकर उसे ज़गाया और कहा तब उसने उठकर आण्धी को और पानी की लहरों को टाटा और वे थम गए और शांती हो गए और उसने उनसे कहा तुम्हारा विश्वास कहा था पर वे डर गए और अचम्वित होकर आपस में कहने लगे यह कौन है जो आंधी और पानी को भी आग्या देता है और वे उसकी मानते हैं फिर वे गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जो उस पार गलील के सामने है जब वो किनारे पर उत्रा तो उस नगर का एक मनुश्य उसे मिला उसमें दुश्टात्माई थी और बहुत दिनों से वो ना कपड़े पहनता था और ना घर में रहता था बरन कबरों में रहा करता था वो येशु को देखकर चिलनाया और उसके सामने गिरकर उंचे शब्द से कहा क्योंकि वो उस अशुद आत्मा को उस मनुश्य में से निकालने की आग्या दे रहा था इसलिए कि वो उस पर बार-बार प्रबल होती थी और यद्दपी लोग उसे सांकलों और बेडियों से बानते थे तो भी वो बंधनों को तोड़ डालता था और दुस्ट आत्मा उसे जंगल में भगाय फिरती थी यिशु ने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने कहा क्योंकि बहुत दुस्ट आत्मा उसमें पैठ गई थी और उन्होंने उससे बिनती की वहाँ पहाड पर सुरों का एक बड़ा जुंड चर रहा था तो उन्होंने उससे बिनती की पैठ ने दे तो उसने उन्हें जाने दिया तब दुस्टात्माए उस मनुष्य से निकल कर सुरों में गई और वो जुन्द कडाडे पर से जपट कर जील में जा गिरा और डूब मरा चरवाहे ये जो हुआ देखकर भागे और नगर में और गाउं में जाकर उसका समाचार दिया और लोग ये जो हुआ था उसे देखने को निकले और येशु के पास आकर जिस मनुष्य से दुस्टात्माई निकली थी उसे येशु के पाउं के पास कपड़े पहने और सचेत बैठे हुए पाकर डर गए और देखने वालों ने उनको बताया कि वो दुस्टात्मा का सताया हुआ मनुष्य किस प्रकार अच्छा हुआ तब गिरासेनियों के आसपास के सब लोगों ने येशु से बिनिती की क्योंकि उन पर बड़ा भेच हा गया था सो वो नाव पर चड़ कर लोट गया जिस मनुष्य से दुस्टात्माय निकली थी वो उनसे बिनिती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे परन्तु येशु ने उसे विदा करके कहा अपने घर को लोट जा और लोगों से कह दे कि परमेश्वर ने तेरे लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये है वो जाकर सारी नगर में प्रचार करने लगा कि येशु ने उसके लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये जब येशु लोट रहा था तो लोग उससे आनंद के साथ मिले क्योंकि वे सब उसकी बाट जो रहे थे और देखो याईर नाम एक मनुष्य जो अराधनालय का सरडार था आया और येशु के पाउप पर गिर कर उससे बिनती करने लगा मेरे घर चल क्योंकि उसके बारे वर्ष की एकलोती बेटी थी और वो मरने पर थी जब वो जा रहा था तब लोग उस पर गिरे पड़ते थे और एक इस्त्री ने जिसको बारे वर्ष से लोहू बहने का रोग था और जो अपनी सारी जीविका वैद्धियों के पीछे व्या कर चुकी थी पर किसी के हाथ से चंगी नहों सकी थी पीछे से आकर उसके बस्तर के आचल को छू लिया और तुरंत उसका लोहू बहना थम गया इस पर येशू ने कहा मुझे किस ने चुआ जब सब मुकरने लगे तो पतरस और उसके साथियों ने कहा हे सुआमी तुझे तो भीर दबा रही है और तुझ पर गिरी पड़ती है परंतु येशू ने कहा किसी ने मुझे चुआ है तो कि मैंने जान लिया है कि मुझ में से सामर्थ निकली है जब इस्तरी ने देखा कि वो छिप नहीं सकती तब कापती हुई आई और उसके पाउं पर गिर कर सब लोगों के सामने बताया कि उसने किस कारण से उसे चुआ और कैसे तुरंत चंगी हो गई उसने उससे कहा बेटी तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से चली जा वो ये कही रहा था कि किसी ने अराधनाले के सरदार के यहां से आकर कहा तेरी बेटी मर गई गुरू को दुख ना दे यिश्व ने सुनकर उसे उत्तर दिया मत डर किवल विश्वास रख तो वो बच जाएगी घर में आकर उसने पत्रस और युहन्ना और याकूर और लड़की के माता पिता को छोड़ और किसी को अपने साथ भीतर आने ना दिया और सब उसके लिए रूपीट रहे थे परन्तु उसने कहा रू मत वो मरी नहीं परन्तु सो रही है वे ये जानकर के मर गई है उसकी हसी करने लगे परन्तु उसने उसका हाथ पकड़ा और पुकार कर कहा हे लड़की गोट तब उसके प्राण फिर आए और वो तुरंत उठ खड़ी हुई तब उसने आज्या दी कि उसे कुछ खाने को दिया जाए उसके माता पिता चकित हुए परन्तु उसने उन्हें चिताया कि ये जो हुआ है किसी से ना कहना अध्याय नौ फिर उसने बारहों को बुलाकर उन्हें सब दुष्टात्माओं और बीमारियों को दूर करने की सामर्थ और अधिकार दिया और उन्हें परमेश्वर के राज्ये का प्रचार करने और बीमारों को अच्छा करने के लिए भेजा उसने उनसे कहा मार्ग के लिए कुछ न लेना न तोलाठी न जोली न रोटी न रुपे और न दो दो कुर्ते और जिस किसी घर में तुम उतरो वही से विदा हो जो कोई तुमें ग्रहन न करे उस नगर से निकलते हुए अपने पावों की धूल ज़ाड दालो कि उन पर गवाही हो सोवे निकल कर गाउं गाउं सु समचार सुनाते और हर कहीं लोगों को चंगा करते हुए फिरते रहे देश की चौथाई का राजा हेरो देश ये सब सुनकर घबरा गया क्योंकि कितनों ने कहा कि युहना मरे हुओं में से जी उठा है और कितनों ने ये कि एलिया दिखाई दिया है और उने कहा कि पुराने भविश्यद वक्ताओं में से कोई जी उठा है परन्तु हेरो देश ने कहा यहुन्ना कातो मैंने सिर्कटवाया अब ये कौन है जिसके विशे में ऐसी बाते सुनता हूँ और उसने उसे देखने की इच्छा की फिर प्रेणितों ने लोटकर जो कुछ उन्होंने किया था उसको बता दिया और वो उन्हें अलग करके बैत सैदा नाम एक नगर को ले गया ये जानकर भीड उसके पीछे हो ली वो आनंद के साथ उनसे मिला और उनसे प्रमेश्वर के राज्ये की बातें करने लगा और जो होना चाहते थे उन्हें उसने चंगा किया जब दिन धनने लगा तो बारहों ने आकर उससे कहा भीड को विदा कर कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर टिके और भोजन का उपाई करे क्योंकि हम यहां सुनसान जगा में हैं उसने उनसे कहा तुम ही उन्हें खान उन्होंने कहा, हमारे पास पांच रोटियां और दो मचली को छोड़ कर और कुछ नहीं, परन्तु हाँ, यदि हम जाकर इन सब लोगों के लिए भोजन मोल ले, तो हो सकता है, वे लोग तो पांच हजार पुरुशों के लगभग थे, तब उसने अपने चेलों से कहा, उन्हे पचास पचास करके पांटी पांटी बैठा दू, उन्होंने ऐसा ही किया, और सब को बैठा दिया, तब उसने वे पांच रोटियां और दो मचली ली, और स्वर्क की ओर देखकर धन्यवाद किया, और तोड़ तोड़ कर चेलों को देता गया, कि लोगों को परोसें, सो सब खाकर त्रिप्थ हुए और बचे हुए टुकडों से बारे टोकरी भर कर उठाई। जब वो एकांत में प्रार्थना कर रहा था और चेले उसके साथ थे तो उसने उनसे पूछा लोग मुझे क्या कहते हैं। उन्होंने उत्तर दिया। मुझे क्या कहते हो। पत्रस ने उत्तर दिया। परमेश्वर का मसीह। तब उसने उन्हें चिता कर कहा। ये किसी से न कहना। और उसने कहा। उसने सबसे कहा कि। उसने सबसे कहा कि। मेरे पीछे होले। क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहेगा, वो उसे खोएगा। परन्तु जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा, वही उसे बचाएगा। यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपना प्राण खोदे या उसकी हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा। जो कोई मुझ से और मेरी बातों से लजजाएगा, मनुष्य का पुत्र भी जब अपनी और अपने पिता की और पवित्र स्वर्ग दूतों की महिमा सहित आएगा, तो उसे लजजाएगा। मैं तुम से सच कहता हूँ, जो यहां खड़े हैं, उनमें से कोई कोई ऐसे हैं, कि जब तक परमेश्वर का राज्य न देख लें, तब तक मृत्यू का स्वाद न चखेंगे। इन बातों के कोई आठ दिन बाद, वो पतरस, युहन्ना और याकूब को साथ लेकर प्रार्थना करने के लिए पहाड पर गया। जब वो प्रार्थना करे रहा था, तो उसके चेहरे का रूप बदल गया, और उसका वस्त्र श्वेत होकर चमकने लगा। और देखो, मूसा और एलिया, ये दो पुरुष उसके साथ बातें कर रहे थे, ये महिमा से दिखाई दिये, और उसके मरने की चर्चा कर रहे थे, जो यरुशले में होने वाला था, पतरस और उसके साथ ही नीन से भरे थे, और जब सचेत हुए, तो उसकी महिमा को और उन दो पुरुषों को, जो उसके साथ खड़े थे, देखा, जब वे उसके पास से जाने लगे, तो पतरस ने यूशू से कहा, हे सौमी, हमारा यहां रहना भला है, हम तीन मंडब बनाएं, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए, और एक एलिया के लिए, वो जानता ना था, कि क्या कह रहा है, वो ये कही रहा था, कि एक बादल ने आका उन्हें छा लिया, और जब वे उस बादल से घिरने लगे, तो तर उस बादल में से ये शब्द निकला, वो मेरा बदल और मेरा चुना हुआ है, इसकी सुनो, ये शब्द होते ही, ये शु अकेला पाया गया, वे चुप रहे, और जो कुछ देखा था, उसकी कोई बात उन दिनों में किसी से ना कही, दूसरे दिन, जब वे पहार से उतरे, तो एक बड़ी भीड उससे आ मिली, और देखो, भीड मैंसे एक मनुष्य ने चिल्ला कर कहा, ए गुरू, मैं तुससे बिन्ती करता हूँ, तेरे पुद्र पर कृपाद रिष्टी कर, क्योंकि वो मेरा इकलाता है, देख, एक दुष्टात्मा उसे पकरता है, और वो एका एक चिल्ला उड़ता है, और वो उसे ऐसा मरोडता है, कि वो मुँ में फेन भरलाता है, और उस कर दिया, हे अविश्वासी और हटीले लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, और तुम्हारी सहूंगा, अपने पुत्र को यहां लिया, वो आही रहा था, कि दुष्टात्मा ने उसे पटक कर मरोड़ा, परन्तु येशु ने अशुद आत्मा को डाटा, और सब लोग उन सब कामों से जो वो करता था अचमभा कर रहे थे, तो उसने अपने चेलों से कहा, ये बातें तुम्हारे कानों में पड़ी रहें, क्योंकि मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाने को है, परन्तु वे इस बात को ना समझते थे, और व उनमें ये विवाद होने लगा, कि उनमें बड़ा कान है, यिशूने उनके मन का विचार जान लिया, और एक बालक को लेकर अपने पास खड़ा किया, और उनसे कहा, जो कोई मिरे नाम से इस बालक को ग्रहन करता है, वो मुझे ग्रहन करता है, और जो कोई मुझे ग्रहन करता है, वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है, क्योंकि जो तुम में सबसे छोटे से छोटा है, वही बड़ा है तब युहन्ना ने कहा, हे सौमी, हमने एक मनश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा, और हमने उसे मना किया, क्योंकि वो हमारे साथ होकर तेरे पीछे नहीं हो लेता यिशु ने उससे कहा, उसे मना मत करो, क्योंकि जो तुम्हारे विरोध में नहीं, वो तुम्हारी ओ रहे जब उसके ऊपर उठाए जाने के दिन पूरे होने पर थे, तो उसने यरुशलेम को जाने का द्रिड निश्चे किया और उसने अपने आगे दूत भेजे, वे सामरियों के एक गाउं में गए कि उसके लिए जगह तयार करे परन्तु उन लोगों ने उसे उतरने ना दिया, क्योंकि वो यरुशलेम को जा रहा था ये देखकर उसके चेले याकूब और युहन्ना ने कहा हे प्रभू, क्या तु चाहता है कि हम आग्या दें कि आकाश से आग गिरकर उन्हें भस्म कर दें? परन्तु उसने फिरकर उन्हें डाटा और कहा तुम नहीं जानते कि तुम कैसी आत्मा के हो मनुष्य का पुत्र, लोगों के प्राणों को नाश करने नहीं, वरन बचाने के लिए आया है तब वे किसी और गाउं में चले गए जब वे मार्ग में जा रहे थे, तो किसी ने उससे कहा जहां जहां तु जाएगा, मैं तेरे पीछे हो लूँगा यिशू ने उससे कहा लोमणियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं पर मनुष्य के पुत्र को सर धरने की भी जगा नहीं उसने दूसरी से कहा मेरे पीछे हो ले उसने कहा हे प्रभू, मुझे पहले जाने दे कि अपने पिता को गार दू उसने उससे कहा मरे हुओं को अपने मुर्दे गार ने दे पर तू जाकर परमेश्वर के राज्य की कथा सुना एक और ने भी कहा हे प्रभू, मैं तेरे पीछे हो लूँगा पर पहले मुझे जाने दे कि अपने घर के लोगों से विदा हो आऊं यिश्व ने उससे कहा जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है वो परमेश्वर के राज्य के योग्य नहीं अध्याय दस इन बातों के बाद प्रभू ने सत्तर और मनुष्य नियुक्त किये और जिस जिस नगर और जगय को वो स्वयम जाने पर था वहाँ उन्हें दोदो करके अपने आगे भेजा उसने उनसे कहा पक्के खेत बहुत हैं परंतु मजदूर थोड़े हैं इसलिए खेत के स्वामी से बिनती करो कि वो अपने खेत काटने को मजदूर भेज दे जाओ देखो मैं तुम्हें भेडों की नाई भेडियों के बीच में भेजता हूं इसलिए न बटवा न जोला न जूते लो और न मार्ग में किसी को नमस्कार करो जिस किसी घर में जाओ पहले कहो इस घर का कल्यान हो यदि वहां कोई कल्यान के योग्य होगा तो तुम्हारा कल्यान उस पर ठहरेगा नहीं तो तुम्हारे पास लोट आएगा उसी घर में रहो और जो कुछ उनसे मिले वही खाओ पियो क्योंकि मजदूर को अपनी मजदूरी मिलनी चाहिए घर घर न फिरना जिस नगर में जाओ और वहां के लोग तुम्हारा स्वागत करें तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ वहां के बीमारों को जंगा करो और उनसे कहो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ पहुँचा है परन्तु जिस नगर में जाओ और वहां के लोग तुम्हें ग्रहन न करें तो उसके बाजारों में जाकर कहो तुम्हारे नगर की धूल भी जो हमारे पाओं में लगी है हम तुम्हारे सामने जाड देते हैं तो भी ये जान लो कि परमेश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ पहुँचा है मैं तुमसे कहता हूँ उस दिन उस नगर की दशा से सदोम की दशा सहने योग्य होगी हाए खुराजीन हाए बैच सैदा जो सामर्थ के काम तुम्हें किये गए यदि वे सूर और सैदा में किये जाते तो टाट ओड कर और राख में बैठ कर वे कब के मन फिराते न्याय के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की दशा सहने योग्य होगी और हे कफर नहूम क्या तु स्वर्ग तक उंचा किया जाएगा तू तो अधो लोक तक नीचे जाएगा जो तुम्हारी सुनता है वो मेरी सुनता है और जो तुम्हें तुछ जानता है वो मुझे तुछ जानता है और जो मुझे तुछ जानता है वो मेरे भेजने वाले को तुछ जानता है वे सत्तर आनंद से लोट कर कहने लगे हे प्रभु तेरे नाम से दुष्टात्मा भी हमारे बश्च में है उसने उनसे कहा मैं शैतान को बिजली की नाई स्वर्ख से गिरा हुआ देख रहा था देखो मैंने तुम्हें सापों और बिच्छूओं को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानी न होगी तो भी इससे आनंदित मत हो कि आत्मा तुम्हारे वश में है परंतु इससे आनंदित हो की तुम्हारे नाम स्वर्ग पर लिखे है उस घड़ी वो पवित्र आत्मा में होकर आनंद से भर गया और कहा हे पिता स्वर्ग और पृत्वी के प्रभू मैं तेरा धन्यवात करता हूँ कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रकट किया हे पिता क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौप दिया है और कोई नहीं जानता कि पुत्र कौन है केवल पिता और पिता कौन है ये भी कोई नहीं जानता केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहे और चेलों की ओर फिरकर एकांत में कहा धन्य हैं वे आँखें जो ये बातें जो तुम देखते हो देखती हैं क्योंकि मैं तुम से कहता हूं बहुत से भविश्य द्वक्ताओं और राजाओं ने चाहा कि जो बातें तुम देखते हो देखें पर न देखीं और जो बातें तुम सुनते हो, सुनी पर न सुनी और देखो एक व्यवस्था पक उठा और ये कहकर उसकी परिक्षा करने लगा हे गुरू, अनंत जीवन का वारिस होने के लिए मैं क्या करूँ? उसने उससे पूछा, व्यवस्था में क्या लिखा है? तु कैसे पढ़ता है? उसने उत्तर दिया, प्रभू, अपने परमेश्वर से, अपने सारे मन और अपने सारे प्राण, और अपने सारी शक्ति, और अपने सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख, और अपने पड़ोसी से अपनी समान प्रेम रख उसने उससे कहा तूने ठीक उत्तर दिया यही कर तो जीवित रहेगा परंतु उसने अपनी तै धर्मे ठैराने की इच्छा से येशु से पूछा मेरा पड़ोसी कौन है? येशु ने उत्तर दिया एक मनुष्य यरूशलेम से यरीहों को जा रहा था डाकूओं ने घेर कर उसके कपड़े उतार लिये और मार पीठ कर उसे अद्मरा छोड़कर चले गए और ऐसा हुआ कि उसी मार्ग से एक याजक जा रहा था परंतु उसे देख कतरा कर चला गया इसी रीती से एक लेवी उस जगह पर आया वो भी उसे देख कतरा कर चला गया परंतु एक सामरी यात्री वहां आया यात्री ने उसे देख कर तरस खाया उसने पास आकर उसके घावों पर तेल और दाखरस डालकर पट्टियां बांधी और अपनी सवारी पर चड़ा कर उसे सराय में ले गया और उसकी सेवा टहल की दूसरे दिन उसने दो दिनार निकाल कर भट्यारे को दिये और कहा इसकी सेवा टहल करना और जो कुछ तेरा और लगेगा वो मैं लोटने पर भर दूँगा अब तेरी समझ में जो डाकूओं में घिर गया था उन तीनों में से उसका पड़ोसी कौन ठहरा उसने कहा वही जिसने उस पर तरस खाया येशु ने उससे कहा जा तू भी ऐसा ही कर जब वे जा रहे थे तो वो एक गाउं में गया और मार्था नाम एक इस्त्री ने उसे अपने घर में ठहराया और मरियम नाम उसकी एक बहन थी उसका बचन सुन रही थी मार्था सेवा करते करते घबरा गए और उसके पास आकर कहने लगी हे प्रभू क्या तुझे कुछ भी सोच नहीं कि मेरी बहन ने मुझे सेवा करने के लिए अकेली ही छोड़ दिया है उससे कहे कि मेरी सहायता करे प्रभू ने उसे उत्तर दिया मार्था हे मार्था तु बहुत बातों के लिए चिनता करती और घबराती है प्रन्तु एक बात अवस्य है और उस उत्तम भाग को मर्यम ने चून लिया है जो उससे चिना ना जाएगा अध्याए ग्यारा फिर वो किसी जगह प्रार्थना कर रहा था और जब वो प्रार्थना कर चुका तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा हे प्रभू जैसे योहन्ना ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखलाया वैसे ही हमें भी सिखा दे उसने उनसे कहा जब तुम प्रार्थना करो, तो कहो, हे पिता, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, हमारी दिन भर की रोटी हर दिन हमें तिया कर, हमारे पापों को ख्षमा कर, क्योंकि हम भी अपने हर एक अपराधी को ख्षमा करते हैं, और हमें परिक्षा में नला। और उसने उनसे कहा, तुम में से कौन है कि उसका एक मित्र हो और वो आधी रात को उसके पास जाकर उससे कहे, हे मित्र मुझे तीन रोटियां दे, क्योंकि एक यात्री मित्र मेरे पास आया है और उसके आगे रखने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है, और वो भीतर से उत्तर मुझे दुख न दे, अब तो द्वार बंध है, और मेरे बालक मेरे पास बिछोने पर हैं, इसलिए मैं उठकर तुझे दे नहीं सकता, मैं तुमसे कहता हूँ, यदि उसका मित्र होने पर भी उसे उठकर न दे, तो भी उसके लज्जा छोड़ कर, मांगने के कारण उसे जितनी आवशकता हो, उतनी उठकर देगा, और मैं तुमसे कहता हूँ, मांगो तो तुम्हे दिया जाएगा, धूंडो तो तुम पाओगे, खट खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है, उसे मिलता है, और जो ढूंटता है, वो पाता है, जो खट खटाता है, उसके लिए खोला जाएगा, तुम्हे से ऐसा कौन पिता होगा, कि जब उसका पुत्र रोटी मांगे, तो उसे पत्थर दे, या मचली मांगे, तो मचली के बदले उसे सा सो जब तुम बुरे होकर अपने लड़के वालों को अच्छी वस्तुएं देना चाहते हो तो स्वर्गिय पिता अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों न देगा। उसकी परिक्षा करने के लिए उससे आकाश का एक चिन्द मांगा। परंतु उसने उनके मन की बातें जानकर उनसे कहा। से दुष्टात्मा निकालता है। यदि मैं शैतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ तो तुम्हारी संतान किसकी सहायता से निकालती है। इसलिए वे ही तुम्हारा न्याय चुकाएंगे। परंतु यदि मैं परमेश्वर की सामर्थ से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ, तो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे पास आ पहुंचा। जब बलवन्त मनुष्य हत्यार बांदे हुए अपने घर की रखवाली करता है, तो उसकी संपत्ति बची रहती है। पर जब उससे बढ़कर कोई और पलवन्त चड़ाई करके उसे जीत लेता है, तो उसके वे हत्यार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता है, और उसकी संपत्ति लूट कर बांट देता है। जो मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में हैं, और जो मेरे साथ नहीं बटोरता वो बिथराता है। जब अशुद आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है, तो सूखी जगहों में विश्राम धूनती फिरती है। और जब नहीं पाती, तो कहती है, मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी, लोट जाओंगी। और आकर उसे जाडा बुहारा और सजा सजाया पाती है। तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है। और वे उसमें बैठ कर वास करती है। और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है। जब वो ये बातें कर ही रहा था, तो भीड मैंसे किसी इस्त्री ने उचे शब्द से कहा। धन्य है वो गर्ब, जिसमें तू रहा, और वे स्थन जो तूने चूसे। उसने कहा। हाँ, परंतु धन्य वे हैं, जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। जब भेड एकठी होती जाती थी, तो वो कहने लगा, इस युक्के लोग बुरे हैं, वे चिन ढूनते हैं, पर युनुस के चिन को छोड़, कोई और चिन उन्हें न दिया जाएगा। जैसा युनुस निन्वे के लोगों के लिए चिन ठहरा, वैसा ही मनुष्य का पुत्र भी इस युक्के लोगों के लिए ठहरेगा। दक्षिन की रानी न्याय के दिन इस समय के मनुष्यों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी। क्योंकि वो सुलेमान का ज्यान सुनने को पृत्वी की छोड़ से आई। और देखो, यहां वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है। नीन्वे के लोग न्याय के दिन इस समय के लोगों के साथ खड़े होकर उन्हें दोशी ठहराएंगे। क्योंकि उन्होंने यूनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया। और देखो, यहां वो है जो यूनुस से भी बड़ा है। कोई मनुष्य दिया बार के तलगरे में या पैमाने के नीचे नहीं रखता। परन्तु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले उजियाला पाएं। तेरे शरीर का दिया तेरी आँख है। इसलिए जब तेरी आँख निर्मल है तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला है। परन्तु जब वो बुरी है तो तेरा शरीर भी अंधेरा है। इसलिए चौकस रहना जो उजियाला तुझ में है वो अंधेरा न हो जाए। इसलिए यदि तेरा सारा शरीर उजियाला हो और उसका कोई भाग अंधेरा न रहे। तो सबका सब ऐसा उजियाला होगा जैसा उस समय होता है। जब दिया अपनी चमक से तुझे उजाला देता है। जब ये बातें कर रहा था, तो किसी फरीसी ने उससे बिनिती की, मेरे यहाँ भोजन कर। और वो भीतर जाकर भोजन करने बैठा। फरीसी ने ये देखकर अचमभा किया कि उसने भोजन करने से पहले स्नान नहीं किया। प्रभू ने उससे कहा, हे फरीसियो तुम कटोरे और थाली को उपर उपर तो मांजते हो परंतु तुम्हारे भीतर अंधेरा और दुश्टता भरी है हे निर्बुध्यो जिसने बाहर का भाग बनाया क्या उसने भीतर का भाग नहीं बनाया परंतु हाँ भीतर वाली वस्तों को दान कर दो तो देखो सब कुछ तुम्हारे लिए शुद्ध हो जाएगा हे फरीसियो तुम पर हाए तुम पौदीने और सुदाब का और सब भांती के साग पात का दसवा अंश देते हो परंतु नयाय को और परमेश्वर के प्रेम को टाल देते हो चाहिए तो था कि इन्हें भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते हे फरीसियो तुम पर हाए तुम आराधनालेयों में मुख्य आसन और बाजारों में नमस्कार चाहते हो हाए तुम पर क्योंकि तुम उन्छिपी कबरों के समान हो जिन पर लोग चलते हैं परंतु नहीं जानते तब एक व्यवस्थापक ने उसको उत्तर दिया हे गिरू इन बातों को कहने से तु हमारी निंदा करता है उसने कहा हे व्यवस्थापको तुम पर हाए तुम ऐसे बोज जिनको उठाना कठिन है मनुष्य पर लातते हो परंतु तुम आप उन बोजों को अपनी एक उंगली से भी नहीं चूते हाए तुम पर तुम उन भविश्य द्वकताओं की कबरे बनाते हो जिनहें तुमारे ही बाप दादों ने मार डाला था सु तुम गवाह हो और अपने बाप दादों के कामों में सम्मत हो क्योंकि उन्होंने तो उन्हें मार डाला और तुम उनकी कबरे बनाते हो इसलिए परमेश्वर की बुद्धी ने भी कहा है मैं उनके पास भविश्यद वक्ताओं और प्रेवितों को भेजूंगे वे उनमें से कितनों को मार डाले और कितनों को सताएंगे ताकि चितने भविश्यद वक्ताओं का लोहु जगत की उत्पत्ती से बहाया गया है सबका लेखा इस युग के लोगों से लिया जाए हाबील की हत्या से लेकर जकर्याह की हत्या तर जो वेदी और मंदिर के बीच में खात किया गया मैं तुम से सच कहता हूँ उसका लेखा इसी समय के लोगों से लिया जाएगा हाई तुम व्यवस्थापकों पर तुमने ग्यान की कुंजी ले दो ली परन्तु तुमने आप ही प्रवेश नहीं किया और प्रवेश करने वालों को भी रोक दिया जब वो वहाँ से निकला तो शास्त्री और फरीसी बहुत पीछे पड़ गए और छेड़ने लगे कि वो बहुत सी बातों की चर्चा करें और उसकी घात में लगे रहे कि उसके मूँ की कोई बात तकड़ें अध्याए बारा इतने मैं जब हजारों की भीड लग गई यहां तक कि एक दूसरे पर गिरे पड़ते थे तो वो सबसे पहले अपने चेलों से कहने लगा फरीसियों के कपट रूपी खमीर से चौकस रहना कुछ ठपा नहीं जो खोला न जाएगा और न कुछ छिपा है जो जाना न जाएगा इसलिए जो कुछ तुमने अंधेरे में कहा है वो उजाले में सुना जाएगा और जो तुमने कोठरियों में कानो कान कहा है वो कोठों पर प्रचार किया जाएगा परन्तु मैं तुमसे जो मेरे मित्र हो कहता हूँ जो शरीर को घात करते हैं परन्तु उसके पीछे और कुछ नहीं कर सकते उनसे मत डरो मैं तुम्हें चिताता हूँ कि तुम्हें किस से डरना चाहिए घात करने के बाद जिसको नरक में डालने का अधिकार है उसी से डरो वरन मैं तुमसे कहता हूँ उसी से डरो क्या दो पैसे की पाँच गौरईया नहीं बिखती तो भी परमेश्वर उनमें से एक को भी नहीं भूलता तुम्हारे सिर के सब बाल भी गिने हुए है सो डरो नहीं तुम बहुत गौरईयों से बढ़कर हो मैं तुमसे कहता हूँ जो कोई मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा उसे मनुष्य का पुत्र भी परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने मान लेगा परंतु जो मनुष्यों के सामने मुझे इनकार करे उसका परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने इनकार किया जाएगा जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात कहे उसका वो अपराद क्षमा किया जाएगा परंतु जो पवित्र आत्मा की निंदा करे उसका अपराद क्षमा न किया जाएगा जब लोग तुम्हें सभाओं और हाकिमों और अधिकारियों के सामने ले जाएं तो चिंता न करना कि हम किस रीती से या क्या उत्तर दें या क्या कहें क्योंकि पवित्र आत्मा उसी घड़ी तुम्हें सिखा देगा कि क्या कहना चाहिए। फिर भीड मेंसे एक ने उससे कहा। हे गुरू, मेरे भाई से कह कि पिता की संपत्ति मुझे बांट दे। उसने उससे कहा। हे मनुष्य, किसने मुझे तुम्हारा न्याई या बांटने वाला न्युक्त किया है। और उसने उनसे कहा। चौकस रहो और हर प्रकार के लोब से अपने आपको बचाए रखो। क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपत्ति की बहुतायत से नहीं होता। उसने उनसे एक द्रिश्टांत कहा। प्राण से कहूंगा। प्राण तेरे पास बहुत वर्षों के लिए बहुत संपत्ति रखी है। चैन कर, खा पी, सुक से रह। परन्तु परमेश्वर ने उससे कहा। ए मुर्क, इसी रात तेरा प्राण तुझसे ले लिया जाएगा। तब जो कुछ तूने इकठा किया है, वो किसका होगा। ऐसा ही वो मनुष्य भी है, जो अपने लिए धन बटोरता है। परन्तु परमेश्वर की द्रिश्टी में धनी नहीं। फिर उसने अपने चेलों से कहा। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ, अपने प्राण की चिंता न करो कि हम क्या खाएंगे, ना अपने शरीर की क्या पहनेंगे, क्योंकि भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर है। कौवों पर ध्यान दो, वे न बोते हैं, न काटते, न उनके भंडार और न खत्ता होता है, तो भी परमेश्वर उने पालता है, तुम्हारा मुल्य पक्षियों से कहीं अधिक है, तुम में से ऐसा कौन है, जो चिंता करने से अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सक इसलिए यदि तुम सबसे छोटा काम भी नहीं कर सकते, तो और बातों के लिए क्यों चिंता करते हो, सोसन के पेडों पर ध्यान करो, कि वे कैसे बढ़ते हैं, वे न परिश्रम करते, न कातते हैं, तो भी मैं तुमसे कहता हूँ, कि सुलैमान भी अपने सारे विभव में उनमें से किसी एक के समान वस्त्र पहिने हुए न था, इसलिए यदि परमेश्वर मैदान की घास को जो आज है, और कल भाड में जोंकी जाएगी, ऐसा पहिनाता है, तो हे अल्प विश्वासियों, वो तुमें क्यों न पहिनाएग और तुम इस बात की खोज में न रहो कि क्या खाएंगे और क्या पिएंगे और न संदेह करो, क्योंकि संसार की जातियां इन सब वस्तूओं की खोज में रहती हैं, और तुम्हारा पिता जानता है कि तुम्हें इन वस्तूओं की आवशकता है, परंतु उसके राज्य की ख जाएंगी ये छोटे जुन्ड मत डर क्योंकि तुम्हारे पिता को ये भाया है कि तुम्हें राज्य दे अपनी संपत्ती बेच कर दान कर दो और अपने लिए ऐसे बटुए बनाओ जो पुराने नहीं होते अर्थात स्वर्ग पर ऐसा धन इकठा करो जो खठता नहीं जिसके निकत चोर नहीं जाता और कीडा नहीं बिगाडता क्योंकि जहां तुम्हारा धन है वहां तुम्हारा मन भी लगा रहेगा तुम्हारी कमरें बंधी रहें और तुम्हारे दिये जलते रहें और तुम उन मनुश्यों के समान बनो जो अपने स्वामी की बात देख रहे हों कि वो ब्याह से कब लोटेगा कि जब वो आकर द्वार खट-खटाए तो तुरंत उसके लिए खोल दें धन्य हैं विदास जिने स्वामी आकर जागते पाए मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो कमर बांध कर उन्हें भोजन करने को बैठाएगा और पास आकर उनकी सेवा करेगा यदि वो रात के दूसरे पहर या तीसरे पहर में आकर उन्हें जागते पाए तो विदास धन्य हैं परन्तु तुम ये जान रखो कि यदि घर का स्वामी जानता कि चोर किस घड़ी आएगा तो जागता रहता और अपने घर में सेंध लगने न देता तुम भी तयार रहो क्योंकि जिस घड़ी तुम सोचते भी नहीं उस घड़ी मनुष्य का पुत्र आजाएगा तब पत्रस ने कहा हे प्रभु क्या ये दृष्टांट तु हमी से ये सबसे कहता है प्रभु ने कहा ये विश्वास योग्य और बुद्धिमान भंडारी कौन है जिसका स्वामी उसे नौकर चाकरों पर सरधार ठहराए कि उन्हें समय पर सीधा दे धन्य है वो दास जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए मैं तुम से सच कहता हूँ वो उसे अपनी सब संपत्ती पर सरधार ठहराएगा परंतु यदि वो दास सोचने लगे कि मेरा स्वामी आने में देर कर रहा है और दासों और दासियों को मारने पीटने लगे और खाने पीने और प्यकड होने लगे तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन जिसकी वो उसकी बाट जोता न हो और ऐसी घड़ी जिसे वो जानता न हो आएगा और उसे भारी ताड़ना देकर उसका भाग अविश्वासियों के साथ ठहराएगा वो दास जो अपने स्वामी की इच्छा जानता था पर तैयार न रहा और न उसकी इच्छा के अनुसार चला बहुत मार खाएगा परन्तु जो नहीं जानकर मार खाने के योग्य काम करे वो थोड़ी मार खाएगा इसलिए जिसे बहुत दिया गया है उससे बहुत मांगा जाएगा और जिसे बहुत सौपा गया है उससे बहुत मांगेंगे मैं पृत्वी पर आग लगाने आया हूँ और क्या चाहता हूँ केवल ये कि अभी सुलक जाती मुझे तो एक बप्तिस्मा लेना है और जब तक वो न हो ले तब तक मैं कैसी सकेती में रहूँगा क्या तुम समझते हो कि मैं पृत्वी पर मिलाप कराने आया हूँ मैं तुम से कहता हूँ नहीं बरन अलग कराने आया क्योंकि अब से एक घर में पांच जन आपस में बैर रखेंगे तीन दो से और दो तीन से पिता पुत्र से और पुत्र पिता से बैर रखेगा मा बेटी से और बेटी मा से सास बहु से और बहु सास से बैर रखेगी और उस भेड से भी कहा जब बादल को पच्छिम से उठते देखते हो तो तुरंत कहते हो कि वर्षा होगी और ऐसा ही होता है और जब दख्षिना चलती देखते हो तो कहते हो कि लूह चलेगी और ऐसा ही होता है हे कप्टियो तुम धर्ती और आकाश के रूप में भेद कर सकते हो परन्तु इस युक के विशे में क्यूं भेद करना नहीं जानते और तुम आप ही निर्णे क्यूं नहीं कर लेते कि उचित क्या है जब तु अपने मुद्दई के साथ हाकिम के पास जा रहा है तो मार गही में उससे चूटने का यत्म कर लेते ऐसा नहो कि वो तुझे नियाई के पास खींच ले जाए और नियाई तुझे प्यादे को सौपे और प्यादा तुझे बंदी ग्रह में डाल दे मैं तुम से कहता हूँ कि जब तक तु दमडी दमडी भर न देगा तब तक वहाँ से चूटने न पाएगा अध्याय तेरा उस समय कुछ लोग आ पहुँचे और उससे उन गलीलियों की चर्चा करने लगे जिनका लोहू पीला तुसने उनहीं के बलिदानों के साथ मिलाया था ये सुन उसने उनसे उत्तर में ये कहा क्या तुम समझते हो कि ये गलीली और सब गलीलियों से पापी थे कि उन पर ऐसी विपत्ती पड़ी मैं तुम से कहता हूँ नहीं परन्तु यदि तुम मन न फिराओ तो तुम सब भी इसी रीती से नाश होगे या क्या तुम समझते हो कि वे अठारह जन जिन पर शिलोह का गुम्मट गिरा और वे दब कर मर गए यरूशलेम के और सब रहने वालों से अधिक अफरादी थे मैं तुम से कहता हूँ नहीं परन्तु यदि तुम मन न फिराओ तो तुम भी सब इसी रीती से नाश होगे फिर उसने ये द्रिश्टांत भी कहा किसी की अंगूर की बारी में एक अंजीर का पेड़ लगा हुआ था वो उसमें फल ढूनने आया परन्तु न पाया तब उसने बारी के रखवाले से कहा देख तीन वर्ष से मैं अंजीर के पेड़ में फल ढूनने आता हूँ परन्तु नहीं पाता इसे काट डाल कि वो भूमी को भी क्यूं रोके रहे उसने उसको उत्तर दिया हे स्वामी इसे इस वर्ष तो और रहने दे कि मैं इसके चारों और खोद कर खाद डालूं सो आगे को फले तो भला नहीं तो उसे काट डालना सब्त के दिन वो एक अराधनाले में उपदेश कर रहा था और देखो एक इस्तरी थी जिसे अठारा वर्ष से एक दुर्बल करने वाली दुस्तात्मा लगी थी और वो कुबड़ी हो गई थी और किसी रीती से सीधी नहीं हो सकती थी येशु ने उसे देखकर बुलाया और कहा हे नारी तु अपनी दुर्बलता से छूट गई तब उसने उस पर हाथ रखे और वो तुरंत सीधी हो गई और परमेश्वर की बढ़ाई करने लगी आराधनाले का सरकार रिसिया कर लोगों से कहने लगा छे दिन हैं जिनमें काम करना चाहिए सो उन्हीं दिनों में आकर चंगे हो परन्तु सब्द के दिन में नहीं ये सुनकर प्रभु ने उत्तर दे कर कहा हे कप्टियो क्या सब्ध के दिन तुम में से हर एक अपने बैल या गधे को थान से खोल कर पानी पिलाने नहीं ले जाता और क्या उचित न था कि ये स्त्री जो इबराहिम की बेटी है जिसे शैतान ने 18 वर्ष से बांध रखा था सब्ध के दिन इस बंधन से छुडाई जात जब उसने ये बाते कहीं तो उसके सब विरोधी लज्जित हो गए और सारी भीड उन महिमा के कामों से जो वो करता था आनंदित हुई फिर उसने कहा परमेशवर का राज्य किसके समान है और मैं उसकी उपमा किस से दूँ वो राई के एक दाने के समान है जिसे किसी मनुष पक्षि ने लेकर अपनी बारी में बोया वो बढ़कर पेड हो गया और आकाश के पक्षियों ने उसकी डालियों पर बसेरा किया उसने फिर कहा मैं परमेशवर के राज्य की उपमा किस से दूँ वो खमीर के समान है जिसको किसी स्त्री ने लेकर तीन पसेरी आटे में मिला और होते होते सब आटा खमीर हो गया वो नगर नगर और गाव गाव होकर उपदेश करता हुआ यरूशलेम की ओर जा रहा था और किसी ने उससे पूछा हे प्रभू क्या उध्धार पाने वाले थोड़े हैं उसने उससे कहा सकेत द्वार से प्रवेश करने का यत्न करो क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बहुतेरे प्रवेश करना चाहेंगे और न कर सकेंगे जब घर का स्वामी उठकर द्वार बंद कर चुका हो और तुम बाहर खड़े हुए द्वार खट-खटा कर कहने लगो हे प्रभू हमारे लिए खोल दे और वो उत्तर दे कि मैं तुम्हे नहीं जानता तुम कहा के हो तब तुम कहने लगोगे कि हमने तेरे सामने खाया पिय और तुने हमारे बाजारों में उपदेश किया परंतु वो कहेगा मैं तुम से कहता हूँ मैं नहीं जानता तुम कहां से हो हे कुकरम करने वालो तुम सब मुझ से दूर हो वहां रोना और दात पीसना होगा तुम इबराहिम और इसहाक और याकूब और सब भविश्य वक्ताओं को परमेश्वर के राज्य में बैठे और अपने आपको बाहर निकाले हुए देखोगे पूर्ग और पच्छिम उत्तर और दखिन से लोग आकर परमेश्वर के राज्य के भोज में भागी होंगे और देखो कितने पिछले हैं वे प्रथम होंगे और कितने जो प् परीसियों ने आकर उससे कहा, यहां से निकल कर चला जा, क्योंकि हेरोदीश तुझी मार डालना चाहता है, उसने उनसे कहा, जाकर उस लोमडी से कह दो, कि देख, मैं आज और कल दुष्टात्माओं को निकालता और बीमारों को चंगा करता हूं, और तीसरे दिन पूरा करू तो भी मुझे आज और कल और परसों चलना अवश्य है, क्योंकि हो नहीं सकता कि कोई भविश्य द्वक्ता यरूशलेम के बाहर मारा जाए, हे यरूशलेम, हे यरूशलेम, तू जो भविश्य द्वक्ताओं को मार डालती है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें के नीचे इकठे करती है, वैसे ही मैं भी तिरे बालकों को इकठे करूँ, पर तुमने ये न चाहा, देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजार छोड़ा जाता है, और मैं तुम से कहता हूँ, जब तक तुम न कहोगी, कि धन्य है वो, जो प्रभू के नाम से आता है तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। जिसे जलंदर का रोग था, इस पर येशु ने वेवस्थापकों और फरीसियू से कहा, क्या सब्ध के दिन अच्छा करना उचित है, अत्वा नहीं, परंतु वे चुपचाप रहे, तब उसने उसे हाथ लगा कर चंगा किया, और जाने दिया, और उनसे कहा, कि तुम्हे से जिसे ऐसा कौन है, जिसका गधा या बैल कुए में गिर जाए, और वो सब्ध के दिन उसे तुरंत बाहर न निकाल ले? वे इन बातों का कुछ उत्तर न दे सके, जब उसने देखा कि नेवता हारी लोग क्योंकर मुखे मुखे जगह चुन लेते हैं, तो एक द्रिस्टांत देकर उनसे कहा, जब कोई तुझे ब्याह में बुलाए, तो मुखे जगह में न बैठना, कहीं ऐसा न हो कि उसने तुझसे भी किसी बड़े को नेवता दिया हो, और जिसने तुझे और उसे दोनों को नेवता दिया है, आकर तुझसे कहे कि इसको जगह दे, और जब तुझे लज्जित होक सबसे नीची जगह में बैठना पड़े, पर जब बुलाया जाए, तो सबसे नीची जगह जा बैठ, कि जब वो जिसने तुझे नेवता दिया है, आए तो तुझसे कहे कि हे मित्र, आगे बढ़कर बैठ, तब तेरे साथ बैठने वालों के सामने तेरी बढ़ाई होगी, वो बढ़ा किया जाएगा, तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा, जब तु दिन का या रात का भोज करे, तो अपने मित्रों या भाईयों या कुटंबियों या धनवान पडोसियों को न बुला, कहीं ऐसा नहों कि वे भी तुझे नेवता दें और तेरा बदल हो जाए, परन्तु जब तु भोज करे, तो कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को बुला, तब तु धन्य होगा, क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परन्तु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा, उसके साथ भो पिश्वर के राज्य में रोटी खाएगा, उसने उससे कहा, किसी मनुष्य ने बड़ी जेवनार की, और बहुतों को बुलाया, जब भोजन तयार हो गया, तो उसने अपने दास के हाथ, नेवता हारियों को कहला भेजा, कि आओ, अब भोजन तयार है, पर वे सब के सब ख् पहले ने उससे कहा, मैंने खेत मोल लिया है, और अवश्य है कि उसे देखू, मैं तुझसे बिनती करता हूँ, मुझे क्षमा कर दे, दूसरे ने कहा, मैंने पांच जोडे बैल मोल लिये हैं, और उन्हें परखने जाता हूँ, मैं तुझसे बिनती करता हूँ, मुझे क्ष जमा कर दे। एक और ने कहा मैंने ब्याह किया है इसलिए मैं नहीं आ सकता। उस दास ने आकर अपने स्वामी को ये बातें कह सुनाई। तब घर के स्वामी ने ग्रोध में आकर अपने दास से कहा। नगर के बाजारों और गलियों में तुरंत जाकर कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को यहां ले आओ। दास ने फिर कहा, हे स्वामी जैसे तू ने कहा था वैसे ही किया गया है और फिर भी जगा है। स्वामी ने दास से कहा, सडकों पर और बाड़ों की ओर जाकर लोगों को बर्बस ही लेया ताकि मेरा घर भर जाए। क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ कि उन नेवते हूँ में से कोई मेरी जेवनार को न चकहेगा। और जब बड़ी भीड उसके साथ जा रही थी तो उसने पीछे फिर कर उन से कहा, यदि कोई मेरे पास आए और अपने पिता और माता और पत्नी और लड़के वालों और भाईयों और बहिनों वरन अपने प्राण को भी अप्रिय न जाने तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता। और जो कोई अपना क्रूस न उठाए और मेरे पीछे न आए वो भी मेरा चेला नहीं हो सकता। तुम मेंसे कौन है कि गड़ बनाना चाहता हो और पहले बैठ कर खर्च न जोड़े कि पूरा करने की बिसात मेरे पास है या नहीं कहीं ऐसा नहो कि जब नेव डाल कर तयार न उड़ाने लगें कि ये मनुष्ये बनाने तो लगा पर तयार न कर सका। ये कौन ऐसा राजा है जょ दूसरे राजा से युद्द करने जाता हो और पहले बैठ कर विचार न कर ले कि बीस हजार लेकर मुझ पर चड़ा आता है क्या मैं दस हजार लेकर उसका सामना कर सकता अत्वा नहीं नहीं तो उसके दूर रहते ही वो दूतों को भेज कर मिलाप करना चाहेगा इसी रीति से तुम में से जो कोई अपना सब कुछ त्याग न दे तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता नमक तो अच्छा है परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए तो वो किस वस्तु से स्वादिष्ट किया जाएगा वो न तो भूमी के और न खाद के लिए काम में आता है उसे तो लोग बाहर फेंग देते हैं जिसके सुनने के कान हो सुन ले अध्याय पंद्रा सब चुंगी लेने वाले और पापी उसके पास आया करते थे कि उसकी सुने और फरीसी और शास्त्री कुड़कुड़ा कर कहने लगे ये तो पापियों से मिलता है और उनके साथ खाता भी है तब उसने उनसे ये द्रिस्टांत कहा तुम में से कौन है जिसकी सौ भेडे हो और उन में से एक खो जाए तो निनानवे को जंगल में छोड़कर उस खोई हुई को जब तक मिल न जाए खोजता न रहे और जब मिल जाती है तब वो बड़े आनंद से उसे कांधे पर उठा लेता है और घर में आकर मित्रों और पडोसियों को इकठे करके कहता है मेरे साथ आनंद करो क्योंकि मेरी खोई हुई भेड मिल गई है मैं तुमसे कहता हूँ इसी रीत से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में भी स्वर्ग में इतना आनंद होगा जितना निनानवे ऐसे धर्मियों के विशय नहीं होता जिने मन फिराने की आविशक्ता नहीं ये कौन ऐसी स्त्री होगी जिनके पास दस सिक्के हों और उनमें से एक खो जाए तो वो दिया बार कर और घर जाड बुहार कर जब तक मिल न जाए जी लगा कर खोच्ती न रहे और जब मिल जाता है तो वो अपनी सक्षियों और पडोसियों को इकठी करके कहती है कि मेरे साथ आनंद करो क्योंकि मेरा खोया हुआ सिक्का मिल गया है मैं तुमसे कहता हूँ इसी रीती से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में परमेशवर के स्वर्ग दूतों के सामने आनंद होता है फिर उसने कहा किसी मनुष्य के दो पूत्र थे उन में से चुटके ने पिता से कहा कि हे पिता संपत्ती में से जो भाग मेरा हो वो मुझे दे दीजिए उसने उनको अपनी संपत्ती बांट दी और बहुत दिन न बीते थे कि छुटका पुत्र सब कुछ इकठा करके एक दूर देश को चला गया और वहां कुकर्म में अपनी संपत्ती उड़ा दी जब वो सब कुछ खर्च कर चुका तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा और वो गंगाल हो गया और वो उस देश के निवासियों में से एक के यहां जा पड़ा उसने उसे अपने खेतों में सूर जराने के लिए भीजा और वो चाहता था कि उन फलियों से जिनें सूर खाते थे अपना पेट भरे और उसे कोई कुछ नहीं देता था जब वो अपने आपे में आया तब कहने लगा मेरे पिता के कितने ही मजदूरों को भोजन से अधिक रोटी मिलती है और मैं यहां भोका मर रहा हूँ मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाओंगा और उससे कहूंगा कि पिता जी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है अब इस योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाओं मुझे अपने एक मजदूर की नाई रख ले तब वो उठकर अपन पिता जी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है और अब इस योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाओं परंतु पिता ने अपने दासों से कहा तुरंत अच्छे से अच्छा वस्त्र निकाल कर उसे पहिनाओ और उसके हाथ में अंगूठी और पाओं में जूतियां पहनाओ पला हुआ बच्छडा लाकर मारो ताकि हम खाएं और आनंद मनावें क्योंकि मेरा ये पुत्र मर गया था फिर जी गया है खो गया था अब मिल गया है और वे आनंद करने लगे परंतु उसका जेठा पुत्र खेत में था और जब वो आते हुए घर के निकट पहुँचा तो उसने गाने बजाने और नाचने का शब्द सुना और उसने एक दास को बुला कर पूछा ये क्या हो रहा है उसने उससे कहा तेरा भाई आया है और तेरे पिता ने पला हुआ बच्छडा कटवाया है इसलिए कि उसे भला चंगा पाया है ये सुनकर वो क्रोध से भर गया और भीतर जाना न चाहा परंतु उसका पिता बाहर आकर उसे मनाने लगा उसने पिता को उत्तर दिया देख मैं इतने वर्ष से तेरी सेवा कर रहा हूँ और कभी भी तेरी आग्या नहीं टाली तो भी तूने मुझे कभी एक बकरी का बच् कि मैं अपने मित्रों के साथ आनंद करता परंतु जब तेरा ये पुत्र जिसने तेरी संपत्ती वेश्याओं में उड़ा दी है आया तो उसके लिए तूने पला हुआ बच्छडा कटवाया उसने उससे कहा पुत्र तू सरवदा मेरे साथ है जो कुछ मेरा है वो सब तेरा ही है अब आनंद करना और मगन होना चाहिए क्योंकि ये तेरा भाई मर गया था फिर जी गया है खो गया था अब मिल गया है अध्याय सोला फिर उसने चेलों से भी कहा किसी धनवान का एक भंडारी था और लोगों ने उसके सामने उस पर ये दोश लगाया कि ये तेरी सब समपत्ती उड़ाए देता है उसने उसे बुला कर कहा ये क्या है जो मैं तेरे विशए में सुन रहा हूँ अपने भंडारी पन का लेखा दे क्योंकि तू आगे को भंडारी नहीं रह सकता तब भंडारी सोचने लगा अब मैं क्या करूँ क्योंकि मेरा स्वामी अब भंडारी का काम मुझसे छीन ले रहा है मिटी तो मुझसे खोदी नहीं जाती और भीक मांगने से मुझे लज्जा आती है मैं समझ गया कि क्या करूँगा कि जब मैं भंडारी के काम से छुड़ाया जाओं तो लोग मुझे अपने घरों में ले लें। उसने अपने स्वामी के देन्दारों में से एक-एक को बुला कर पहले से पूछा। तुझ पर मेरे स्वामी का क्या आता है। उसने कहा सौमंतेल। तब उसने उनसे कहा कि अपनी खाता बही लेकर असी लिखते। स्वामी ने उस अधर्मी भंडारी को सराहा कि उसने चतुराई से काम किया है क्योंकि इस संसार के लोग अपने समय के लोगों के साथ रीती वहवारों में ज्योती के लोगों से अधिक चतुर है और मैं तुमसे कहता हूं कि अधर्म के धन से अपने लिए मित्र बना लो ताकि जब वो जाता रहे तो वे तुम्हें अनंत निवासों में ले लें जो थोड़े से थोड़े में सच्चा है वो बहुत में भी सच्चा है और जो थोड़े से थोड़े में अधर्मी है वो बहुत में भी अधर्मी है इसलिए जब तुम अधर्म के धन में सच्चे न ठहरे तो स तुम्हें कौन सौपेगा और यदी तुम पराय धन में सच्चे न ठहरे तो जो तुम्हारा है उसे तुम्हें कौन देगा कोई दास दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता क्योंकि वो तो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुछ जानेगा तुम्ह परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते फरेशी जो लोभी थे ये सब बाते सुनकर उसे ठटों में उड़ाने लगे उसने उनसे कहा तुम तो मनुष्यों के सामने अपने आपको धर्मी ठहरा दे परन्तु परमेश्वर तुमारे मन को जानता है क्योंकि जो वस्तु मनुष्यों की दृष्टी में महान है वो परमेश्वर के निकट ग्रणित है व्यवस्था और भविश्य द्वक्ता युहन्ना तक रहे उस समय से परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाया जा रहा है और हर कोई उसमें प्रबलता से प्रवेश करता है आकाश और प्रित्वी का टल जाना व्यवस्था के एक बिंदु के मिट जाने से सहज है जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करता है वो व्यभिचार करता है और जो कोई ऐसी त्यागी हुई स्त्री से ब्याह करता है वो भी व्यभिचार करता है एक धनवान मनुष्य था जो बैंजनी कपड़े और मलमल पहिंता और प्रतिदिन सुख विलास और धूम धाम के साथ रहता था और लाजर नाम का एक कंगाल घावों से भरा हुआ उसकी डेवडी पर छोड़ दिया जाता था और वो चाहता था कि धनवान की मेजपर की जूठन से अपना पेट भरे वरन कुत्ते भी आकर उसके घावों को चाटते थे और ऐसा हुआ कि वो कंगाल मर गया और स्वर्ग दूतों ने उसे लेकर इबराहीम की गोद में पहुँचाया वो धनवान भी मरा और गाड़ा गया अदलोक में उसने पीडा में पड़े हुए अपनी आखें उठाई और दूर से इबराहीम की गोद में लाजरस को देखा उसने पुकार कर कहा ये पिता इबराहीम मुझ पर दया करके लाजर को भेज दे कि वो अपनी अंगुली का सिरा पानी में भीगो कर मेरी जीब को ठंडी करे क्योंकि मैं इस च्वाला में तड़प रहा हूँ परन्तु इबराहीम ने कहा हे पुत्र स्मरण कर कि तू अपने जीवन में अच्छी वस्तुएं ले चुका है और वैसी ही लाजर बुरी वस्तुएं परन्तु अब वो यहां शान्ति पा रहा है और तू तडप रहा है और इन सब बातों को छोड़ हमारे और तुमारे बीच एक भारी गड़ा ठहराया गया है कि जो यहां से उस पार तुमारे पास जाना चाहे वे ना जा सके और ना कोई वहां से इस पार हमारे पास आ सके उसने कहा तो हे पिता मैं तुझसे बिनती करता हूँ कि तू उसे मेरे पिता के घर भेज मेरे पाँच भाई है वो उनके सामने इन बातों की गवाही दे ऐसा न हो कि वे भी इस पीड़ा की जगह में आए इबराहीम ने उससे कहा उनके पास तो मूसा और भविश्य द्वकताओं की पुस्तके है वे उनकी सुने उसने कहा नहीं हे पिता इबराहीम पर यदि कोई मरे हुओं में से उनके पास जाए तो वे मन फिराएंगे उसने उससे कहा जब वे मूसा और भविश्य द्वकताओं को नहीं सुनते तो यदि मरे हुओं में से कोई जी भी उठे तो उसकी भी नहीं मानेंगे अध्याय सत्रा फिर उसने अपने चेलों से कहा हो नहीं सकता कि ठोकरे न लगें परंतु हाए उस मनुष्य पर जिसके कारण वे आती हैं जो इन छोटों में से किसी एक को ठोकर खिलाता है उसके लिए ये भला होता कि चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाता और वो समुद्र में डाल दिया जाता सचेत रहो यदि तेरा भाई अपराद करे तो उसे समझा और यदि पच्चताए तो उसे क्षमा कर यदि दिन भर में वो सात बार तेरा अपराद करे और सातों बार तेरे पास फिर आकर कहे कि मैं पच्चताता हूँ तो उसे क्षमा कर तब प्रेरितों ने प्रभू से कहा हमारा विश्वास बढ़ा प्रभू ने कहा यदि तुमको राई के दाने के बराबर भी विश्वास होता तो तुम इस तूथ के पेड से कहते कि जड़ से उखड कर समुद्र में लग जा तो वो तुम्हारी मान लेता पर तुम में से ऐसा कौन है जिसका दास, हल जोटता या भेडें चराता हो और जब वो खेट से आए तो उससे कहे तुरंत आकर भोजन करने बैठ और ये न कहे कि मेरा खाना तयार कर और जब तक मैं खाऊं पियूं तब तक कमर बांध कर मेरी सेवा कर इसके बाद तू भी खापी लेना क्या वो उस दास का निहोरा मानेगा कि उसने वे ही काम किये जिसकी आग्या दी गई थी इसी रीती से तुम भी जब उन सब कामों को कर चुको जिसकी आग्या तुमें दी गई थी तो कहो हम निकम्मे दास हैं जो हमें करना चाहिए था वही किया है और ऐसा हुआ कि वो यरुशलेम को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था और किसी गाओं में प्रिवेश करते समय उसे दस कोड़ी मिले और उन्होंने दूर खड़े होकर उंचे शब्द से कहा हे येशु हे स्वामी हम पर दया कर उसने उन्हें देख कर कहा जाओ और अपने तैं याजकों को दिखाओ और जाते ही वे शुद्ध हो गए तब उन्में से एक ये देख कर कि मैं चंगा हो गया हूं उंचे शब्द से परमेश्वर के बढ़ाई करता हुआ लोटा और शुद्ध ना हुए तो फिर वे नौ कहा है क्या इस परदेशी को छोड़ कर कोई और न निकला जो परमेश्वर की बढ़ाई करता तब उसने उससे कहा उठकर चला जा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है जब फरीसियों ने उससे पूछा कि परमेश्वर का प्रगट रूप से नहीं आता और लोग ये न कहेंगे कि देखो यहां है या वहां है क्योंकि देखो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है और उसने चेलो से कहा वे दिन आएंगे जिनमें तुम मनुष्य के पुत्र के दिनों में से एक दिन को देखना चाहोग और नहीं देखने पाओगे लोग तुम से कहेंगे देखो वहां है या देखो यहां है परन्तु तुम चले न जाना और ना उनके पीछे हो लेना क्योंकि जैसे बिजली आकाश की एक ओर से कौन्ध कर आकाश की दूसरी ओर चमकती है वैसे ही मनुष्य का पुत्र भी अपन दिन में प्रगठ होगा परन्तु पहले अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए और इस युग के लोग उसे तुछ ठैराएं जैसा नूह के दिनों में हुआ था वैसा ही मनुष्य के पुत्र के दिनों में भी होगा जिस दिन तक नूह जहाज पर नचड़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें ब्याह शादी होती थी तब जल प्रलय ने आकर उन सब को नाश किया और जैसा लूत के दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते लेन देन करते पेड़ लगाते और घर बनाते थे परन्तु जिस दिन लूत सदोम से निकला उस दिन आग और गंधक आकाश से बरसी और सब को नाश कर दिया मनुष्य के पुत्र के प्रगट होने के दिन भी ऐसा ही होगा उस दिन जो कोठे पर हो और उसका सामान घर में हो वो उसे लेने को न उतरे और वैसे ही जो खेत में हो वो पीछे न लोटे लूत की पतनी को स्मरण रखो जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा और जो कोई उसे खोए वो उसे जीवित रखेगा मैं तुम से कहता हूँ उस राट दो मनुष्य एक खाट पर होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा दो स्त्रियां एक साथ चक्की पीस्ती होगी एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी दो जन खेत में होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ा जाएगा ये सुन उन्होंने उससे पूछा हे प्रभू ये कहा होगा उसने उनसे कहा जहां लोत है वहां गिद्ध इकठे होंगे अध्याय अठारा फिर उसने इसके विशे में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना चाहिए उनसे ये द्रिश्टांत कहा किसी नगर में एक नियाई रहता था जो न परमेश्वर से डरता था और न किसी मनुष्य की परवाह करता था और उसी नगर में एक विद्वा रहती थी जो उसके पास आ आ कर कहा करती थी कि मेरा न्याय चुका कर मुझे मुझे बुद्दई से बचा उसने कितने समय तक तो न माना परन्तु अंत में मन में विचार कर कहा यद्यपी मैं न परमेश्वर से डरता और न मनुष्यों की कुछ परवाह करता हूँ तो भी ये विद्वा मुझे सताती रहती है इसलिए मैं उसका न्याय चुकाऊंगा कहीं ऐसा न हो कि घड़ी घड़ी आकर अंत को मेरा नाक में दम करे प्रभु ने कहा सुनो कि ये अधर्मी न्याय क्या कहता है तो क्या परमेश्वर अपने चुने हुओं का न्याय न चुकाएगा जो रात दिन उसकी दुहाई देते रहते हैं और क्या वो उनके विशय में देर करेगा मैं तुमसे कहता हूँ वो तुरंत उनका न्याय चुकाएगा तो भी मनुष्य का पुत्र जब आएगा तो क्या वो पृत्वी पर विश्वास पाएगा और उसने कितनों को जो अपने उपर भरूसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और औरों को तुछ जानते थे ये द्रिस्टांत कहा दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला फरीसी खड़ा होकर अपने मन में यो प्रार्थना करने लगा कि हे परमेश्वर मैं तेरा धन्यवाद करता हूं कि मैं और मनुष्यों की नाई अंधेर करने वाला अन्याई और व्यभीचारी नहीं और न इस चुंगी लेने वाले के समान हूं मैं सपताह में दो बार उपवास करता हूं मैं अपनी सब कमाई का दस्वा अंश भी देता हूं परन्तु चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर स्वर्ग की ओर आँख उठाना भी न चाहा भरन अपनी चाती पीट पीट कर कहा हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया कर मैं तुमसे कहता हूं वो दूसरा नहीं परन्तु यही मनुष्य धर्मी थेराया जाकर अपने घर गया क्योंकि जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा और जो अपने आपको छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा फिर लोग अपने बच्चों को भी उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हात रखे और चेलों ने देखकर उन्हें डाटा येशू ने बच्चों को पास बुला कर कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो, क्योंकि परमेशवर का राज हैसों ही का है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, कि जो कोई परमेशवर के राज को बालक की नाई ग्रहन न करेगा, वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा। किसी सरदार ने उससे पूछा, हे उत्तम गुरू, अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ। येशु ने उससे कहा, तु मुझे उत्तम क्यों कहता है। कोई उत्तम नहीं, केवल एक अर्थात परमेश्वर। तु आज्याओं को तो जानता है, कि वेविचार न करना, हत्या न करना, और चोरी न करना, जूठी गवाई न देना, अपने पिता और अपनी माता का आधर करना। उसने कहा, मैं तो इन सब को लड़कपन ही से मानता आया हूँ। ये सुन, येशु ने उससे कहा, तुझ में अब भी एक बात की घटी है, अपना सब कुछ बेच कर कंगालों को बांट दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले। वो ये सुनकर बहुत उदास हुआ, क्योंकि वो बड़ा धनी था, येशु ने उससे देखकर कहा, धनवानों का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है, परमेश्वर के राज्य में धनवानों के प्रवेश करने से, उँट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है, और सुनने वालोंने कहा तो फिर किसका उधार हो सकता है? उसने कहा जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है पत्रस ने कहा देख हम तुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए है उसने उनसे कहा मैं तुम से सच कहता हूँ कि ऐसा कोई नहीं जिसने परमेश्वर के राज्य के लिए घर या पत्नी या भाईयों या माता पिता या लड़के वालों को छोड़ दिया हो इस समय कई गुणा अधिक न पाए और परलोक में अनन्त जीवन फिर उसने बारहों को साथ लेकर उनसे कहा देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और जितनी बातें मनुष्य के पुत्र के लिए भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा लिखी गई हैं वे सब पूरी होंगी क्योंकि वो अन्य जातियों के हाथ में सौपा जाएगा और वे उसे ठटों में उडाएंगे और उसका अपमान करेंगे और उसपर थूकेंगे और उसे कोडे मारेंगे और घात करेंगे और वो तीसरे दिन जी उठेगा और उन्होंने इन बातों में से कोई बात न समझे ये बात उनसे छिपी रही और जो कहा गया था वो उनकी समझ में ना आया जब वो यरियूं के निकट पहुँचा तो एक अंधा सडक के किनारे बैठा हुआ भीक मांग रहा था वो भीड के चलने की आहट सुनकर पूछने लगा ये क्या हो रहा है उन्होंने उसको बताया के यीशु नासरी जा रहा है तब उसने पुकार कर कहा जो आगे जाते थे वे उसे डाटने लगे चुप रहे परंतु वो और भी चिलाने लगा तब यीशु ने खड़े होकर आग्या दी उसे मेरे पास लओ जब वो निकट आया तो उसने उससे ये पूछा तु क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करू उसने कहा ये प्रगू ये कि मैं देखने लगूँ यीशु ने उससे कहा देखने लग तेरे विश्वास ने तुझे अच्छा कर दिया है और वो तुरंत देखने लगा और परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ उसके पीछे हो लिया और सब लोगों ने देखकर परमेश्वर की स्तुती की अध्याय उन्निस वो यरिहों में प्रवेश करके जा रहा था और देखो जक्कई नाम एक मनुष्य था जो चुंगी लेने वालों का सरदार था वो धनी था वो यिशू को देखना चाहता था कि वो कैसा है परन्तु भीड के कारण देखना सकता था क्योंकि वो नाटा था तब उसको देखने के लिए वो आगे दोड़ कर एक गूलर के पेड़ पर चड़ गया क्योंकि यिशू उसी मार्क से जाने वाला था जब यूशू उस जगे पहुचा, तो उपर द्रिष्टी करके उससे कहा, हे जकई, जट उतरा, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना अवश्य है। वो तुरंत उतर कर आनंद से उसे अपने घर ले गया, ये देखकर सब लोग कुड़कुड़ा कर कहने लगे। वह तो एक पापी मनुश्य के यहां जा उतरा है। जग कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा, ये प्रभु, देख, मैं अपनी आधी संपत्ती कंगालों को देता हूँ। और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है, तो उसे चोगना फ्रेर देता हूँ। तब येश्यू ने उससे कहा, आज इस घर में उद्धार आया है, इसलिए कि ये भी इबराहीम का एक पुत्र है, क्योंकि मनुष्य का पुत्र, खोए हुऊं को ढूंडने और उनका उद्धार करने आया है। जब वे ये बातें सुन रहे थे, तो उसने एक द्रिश्टांत कहा, क्योंकि वो येरुशलेम के निकट था, और वे समझते थे कि परमेश्वर का राज्य अभी प्रगट होने वाला है, उसने कहा, एक धनी मनुष्य दूर देश को चला कि राजपद पाकर फिर आये, उसने अपने दासों में से दस को बुलाकर उन्हें दस मोहरें दी और उनसे कहा, मेरे लोट आने तक लेन देन करना, उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे, इसलिए उसके पीछे दूतों के द हम नहीं चाहते कि ये हम पर राज्य करें, जब वो राजपद पाकर लोट आया, तो ऐसा हुआ कि उसने अपने दासों को, जिन्हें रोकर दी थी, अपने पास बुलवाया, कि मालूम करें कि उन्होंने लेन देन से क्या क्या कमाया है, तब पहले ने आकर कहा, ये स्वामी, तेरी मोहर से दस और मोहरें कमाई है, उसने उससे कहा, धन्य हे उत्तमदास, तु बहुत ही थोड़े में विश्वासी निकला, अब दस नगरों पर अधिकार रख, दूसरों ने आकर कहा, ये स्वामी, तेरी मोहर से पाँच और मोहरें कमाई है, उसने उससे भी कहा, कि तू भी पाँच नगरों पर हाकिम हो जा, तीसरे ने आकर कहा, ये स्वामी, देख, तेरी मोहर ये है, जिसे मैंने अंगोचे में बाँध रखी है, क्योंकि मैं तुझ से डरता था, इसलिए कि तू कठोर मनुष्य है, जो तूने नहीं रखा, उसे उठा लेता है, और जो तूने नहीं बोया, उसे काटता है, उसने उससे कहा, हे दुश्ट दास, मैं तेरे ही मोह से तुझे दोशी ठहराता हूँ, तू मुझे जानता था, कि कठोर मनुष्य हूँ, जो मैंने नहीं रखा, उसे उठा लेता, और जो मैंने नहीं बोया, उसे काटता हूँ, तो तूने मेरे रुपए कोठी में क्यूं नहीं रख दिये कि मैं आकर ब्याज समेत ले लेता और जो लोग निकट खड़े थे। उसने उनसे कहा वो मोहर उससे ले लो और जिसके पास दस मोहरे हैं उसे दे दो। उन्होंने उससे कहा ये स्वामे उसके पास दस मोहरे तो हैं मैं तुमसे कहता हूँ कि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा परंद तु मेरे उन बैरियों को जो नहीं चाहते थे कि मैं उन पर राज्य करूं यहां लाकर मेरे सामने घात करो ये बातें कहकर वो यरुशलेम की ओर उनके आगे आगे चला और जब वो जैतून नाम पहाड़ पर बैत फगे और बैत नेहा के पास पहुँचा तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा कि सामने के गाओं में जाओ और उसमें पहुचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई सवार नहीं हुआ बना हुआ तुमें मिलेगा उसे खोल कर लाओ यदि कोई तुमसे पूछे क्यूं खोलते हूँ जो भेजे गए थे उन्होंने जाकर जैसा उनसे कहा था वैसा ही पाया जब वे गधे के बच्चे को खोल रहे थे तो उसके मालिकों ने उनसे पूछा इस बच्चे को क्यूं खोलते हो उन्होंने कहा प्रभू को इसका प्रयोजन है वे उसको येशू के पास ले आए और अपने कपड़े उस बच्चे पर डाल कर येशू को उस पर सवार किया जब वो जा रहा था तो वे अपने कपड़े मार्ग में बिचाते जाते थे निकट आते हुए जब वो जैतून के धलान पर कहुँचा तो चेलों की सारी मंडली उन सब सामर्थ के कामों के कारण जो उन्हें देखे थे आनंदित होकर बड़े शब्द से परमेश्वर की सुती करने लगे की धन्न है गो राजा जो प्रभू के नाम से आता है स्वर्ग में शांती और आकाश मंडल में महिमा हो तब भीड में से कितने फरीसी उससे कहने लगे हे गुरू अपने चेलों को डान उसने उत्तर दिया मैं तुम से कहता हूँ यदि ये चुप रहें तो पत्थर चिल्ला उठेंगे जब वो मिकट आया तो नगर को देखकर उस पर रोया और कहा क्या ही भला होता कि तू हाँ तू ही इसी दिन में कुशल की बातें जानता परन्तू अब वे तेरी आँखों से छिप गई हैं वे दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे बैरी मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे और चारों ओर से तुझे दबाएंगे तुझे और तेरे बालकों को जो तुझ में हैं मिट्टी में मिलाएंगे और तुझ में पत्थर पर पत्थर भी न छोडेंगे क्योंकि तुने ये अवसर जब तुझ पर कृपा दृष्टी की गई न पहिस जाना तब वो मंदर में जाकर पेचने वालों को बाहर निकालने लगा और उनसे कहा लिखा है मेरा घर प्रार्थना का घर होगा परन्तु तुमने उसे डाकों की खोह बना दिया है और वो प्रती दिन मंदर में उपदेश करता था और महायाजक और शाष्ट्री और लोगों के रईस उसे नाश करने का अफसर ढूंडते थे परन्तु कोई उपाय न निकाल सके कि ये किस प्रकार करें क्योंकि सब लोग बड़ी चाह से उसके सुनते थे अध्याय बीस एक दिन ऐसा हुआ कि जब वो मंदर में लोगों को उपदेश देता और सुसमचार सुना रहा था तो महायाजक और शाष्ट्री पुर्नियों के साथ पास आकर खड़े हुए वे कहने लगे के हमें बता तू इन कामों को किस अधिकार से करता है वो कौन है जिसने तुझे ये अधिकार दिया है उसने उनको उत्तर दिया मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ मुझे बताओ युहन्ना का बबतिस्मा स्वर्ग की ओर से था या मनुश्यों की ओर से था तब वे आपस में कहने लगे यदि हम कहें स्वर्ग की ओर से तो वो कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतिती क्यों नहीं की और यदि हम कहें मनुश्यों की ओर से तो लोगों का डर है क्योंकि सब जानते हैं कि यहुन्ह सच मुच भाविश्य दुखता है सो उन्होंने उत्तर दिया हम नहीं जानते कि वो किसकी ओर से था येशु ने उनसे कहा तो मैं भी तुमको नहीं बताता कि मैं ये काम किस अधिकार से करता हूं तब वो लोगों से ये दृष्टांत कहने लगे कि किसी मनुष्य ने दाक की बारी लगाई और किसानों को उसका ठेका दे दिया और बहुत दिनों के लिए परदेश चला गया समय पर उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि वे दाक की बारी के कुछ फलों का भाग उसे दें पर किसानों ने उसे पीट कर छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने एक और दास को भेजा और उन्होंने उसे भी पीट कर और उसका अपमान करके छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने तीसरा भेजा और उन्होंने उसे घायल करके निकाल दिया तब दाक की बारी के स्वामी ने कहा मैं क्या करूँ मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूँगा क्या जाने वे उसका आदर करें जब किसानोंने उसे देखा तो आपस में विचार करने लगे कि वो तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले कि मिरास हमारी हो जाए उन्होंने उसे दाक की बारी से बाहर निकाल कर मार डाला इसलिए दाक की बारी का स्वामी उनके साथ क्या करेगा वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाक की बारी औरों को सौपेगा ये सुनकर उन्होंने कहा परमेश्वर ऐसा ना करे उसने उनकी ओर देखकर कहा फिर ये क्या लिखा है कि जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया जो कोई उस पत्थर पर गिरेगा वो चकना चूर हो जाएगा और जिस पर वो गिरेगा उसको पीस डालेगा उस घड़ी शास्त्रियों और माहयाजकों ने उसे पकड़ना चाहा क्योंकि समझ गए कि उसने हम पर ये द्रिश्टांत कहा परंतु वे लोगों से डरे और वे उसकी ताक में लगे और भेदिये भेजे कि धर्म का भेश धरकर उसकी कोई ना कोई बात पकड़ें कि उसे हा उसने उनकी चतुराई को ताड़ कर उनसे कहा एक दिनार मुझे दिखाओ इस पर किसकी मूर्ती और नाम है उन्होंने कहा उसने उनसे कहा तो जो कैसर का है वो कैसर को दो और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो वे लोगों के सामने उस बात को पकड़ ना सके बरा उसके उत्तर से अचम्वित होकर चुप रह गए सदू की मरे हुऊं का जी उठने नहीं मान उनमें से कितनों ने उनके पास आकर पूछा हे गुरू, मुसा ने हमारे लिए ये लिखा है कि यदि किसी का भाई अपनी पत्नी के रहते हुए बिना संतान मर जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे सो साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे ने और फिर तीसरे ने भी उस इस्तरी को ब्याह लिया इस रीती से साथों बिना संतान मर गए सब के पीछे वो इस्तरी भी मर गए इशु ने उनसे कहा कि इस युग के संतानों में तो ब्याहशादी होती है पर जो लोग इस योग्य ठहरेंगे कि उस युग को और मरे हुँँ में से जी उठना प्राप्त करें उनमें ब्याहशादी न होगी वे फिर मरने के भी नहीं, क्योंकि वे स्वर्ग दूतों के समान होंगे, और जी उठने की संतान होने से परमेश्वर की भी संतान होंगे. परन्तु ये बात की मरे हुए जी उठते हैं, मूसा ने भी जाड़ी की कथा में प्रगट की है, कि वो प्रभु को इबराहीम का परमेश्वर, इस हाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर कहता है, परमेश्वर तो मुर्दों का नहीं, परन्तु जीवितों का परमेश्वर है, क्योंकि उसके निकट सब जीवित हैं। ये सुनकर शास्त्रियों में से कितनों ने ये कहा, ए गुरू, तुने अच्छा कहा। उन्हें फिर उससे कुछ और पूछने का हियाव ना हुआ, फिर उसने उनसे पूछा, मसीह को दाउद की संतान क्यूं कहते हैं, दाउद आप भजन सहीता की पुस्तक में कहता है, प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा, मेरे दाहिने बैठ, जब तक की मैं तेरे बैरियों को त तेरे पावों के तले न कर दूँ, दाउद तो उसे प्रभू कहता है, तो फिर वो उसकी संतान कैसे ठहरा, जब सब लोग सुन रहे थे, तो उसने अपने चेलों से कहा, शास्त्रियों से चौकस रहो, जिनको लंबे लंबे वस्त्र पहने हुए फिरना भाता है, और जिनहे बाजारों में, नमस्कार और सभाओं में, मुख्य आसन और जेवनारों में, मुख्य स्थान प्रिय लगते हैं, वे विद्वाओं के घर खा जाते हैं, और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं, ये बहुत ही दंड पाएंगे। अध्याए 21 फिर उसने आख उठा कर धनवानों को अपना अपना दान भंडार में डालते देखा, उसने एक कंगाल विद्वा को भी उसमें दो दमडियां डालते देखा, तब उसने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस कंगाल विद्वा ने सबसे बढ़कर डाला, क्योंकि उन सबने अपनी अपनी बढ़ती में से दान में कुछ डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से अपनी सारी जीवी का डाल दी है जब कितने लोग मंदर के विशे में कह रहे थे कि वो कैसे सुंदर पत्थरों और भेट की वस्तों से समारा गया है तो उसने कहा, वे दिन आएंगे जिनमें ये सब जो तुम देखते हो, उनमें से यहां किसी पत्थर पर पत्थर भी न छूटेगा, जो धाया न जाएगा उन्होंने उससे पूछा, हे गुरू, ये सब कब होगा? और ये बातें जब पूरी होने पर होगी, तो उस समय का क्या चिन होगा? उसने कहा, चौकस रहो कि भरमाए न जाओ, क्योंकि बहुत तेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ, और ये भी कि समय निकट आ पहुँचा है, तुम उनके पीछे न चले जाना, और जब तुम लडाईयों और बलवों की चर्चा सुनो, तो घबरा न जाना, क्योंकि इनका पहले होना अवश्य है, परंतु उस समय तुरंत अंत न होगा, तब उसने उनसे कहा कि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा, और बड़े बड़े भूई डोल होंगे, और जगह जगह अकाल और मरियां पढ़ेंगी, और आकाश से भयंकर बातें और बड़े बड़े चिन प्रगट होंगे, परंतु इन सब बातों से पहले, वे मेरे नाम के कारण तुम्हें पकडेंगे, और सताएंगे, और पंचायतों में सौंपेंगे, और बंधी ग्रह में डलवाएंगे, और राजाओं और हाकिमों के सामने ले जाएंगे, पर ये तुम्हारे लिए गवाही देने का अवसर हो जाएगा, इसलिए अपने मन में ठान रखो, कि हम पहले से उत्तर देने की चिन्ता न करेंगे, क्योंकि मैं तुम्हें ऐसा बोल और बुद्धी दूँगा, कि तुम्हारे सब विरोधी सामना या खंडन न कर सकेंगे, और तुम्हारे माता पिता और भाई और कुटुम्ब और मित्र भी तुम्हें पकडवाएंगे, यहां तक की तुम्हें से कितनों को मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे, परन्तु तुम्हारे सिर का एक बाल भी बांका न होगा अपने धीरज से तुम अपने प्राणों को बचाए रखोगे जब तुम यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ देखो तो जान लेना कि उसका उजड जाना निकट है तब जो यहूदिया में हो वो पहाडों पर भाग जाएं और जो यरूशलेम के भीतर हो वे बाहर निकल जाएं और जो गावों में हो वे उसमें न जाएं क्योंकि ये पलटा लेने के ऐसे दिन होंगे जिनमें लिखी हुई सब बातें पूरी हो जाएंगी उन दिनों में जो गर्बवती और दूद पिलाती होंगी, उनके लिए हाई हाई, क्योंकि देश में बड़ा क्लेश और इन लोगों पर बड़ी आपत्ती होगी, वे तलवार के कौर हो जाएंगे, और सब देशों के लोगों में बंधुए होकर पहुचाए जाएंगे, और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा न हो, तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौदा जाएगा, और सूरज और चांद और तारों में चिन्न दिखाई देंगे, प्रिथ्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा, क्योंकि वे समुद्र के गरजने और लहरों के कोला हल से खवरा जाएंगे, और भय के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाट देखते देखते लोगों के जी में जी न रहेगा, क्योंकि आकाश की शक्तियां इलाई जाएंगे, तब वे मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आत देखेंगे, जब ये बातें होने लगें, तो सीधे होकर अपने सिर ऊपर उठाना, क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा, उसने उनसे एक द्रिश्टांत भी कहा कि अंजीर के पेड और सब पेड़ों को देखो, जो ही उनकी कॉम्पले निकलती हैं, तो तुम दे प्रिश्मकाल निकट है, इसी रीती से, जब तुम ये बातें होते देखो, तब जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है, मैं तुम से सच कहता हूँ, कि जब तक ये सब बातें न हो लें, तब तक इस पीड़ी का कदापी अंत न होगा, आकाश और प्रिथ्वी टल जाएंगे, परन्तु मेरी बातें कभी न टलेंगी, इसलिए सावधान रहो, ऐसा न हो, कि तुम्हारे मन, खुमार और मतवाले पन और इस जीवन की चिन्ताओं से सुस्थ हो जाएं, और वो दिन तुम पर फंदे की नाई अचानक आपड़े, प्रिथ्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार आ पड़ेगा, इसलिए जागते रहो, और हर समय प्रार्थना करते रहो, कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने, और मनुष्य के पुत्र के सामने, खड़े होने के योग्य बनो, और वो दिन को मंदिर में उप्तेश करता था, और रात को बाहर जाकर जैतून नाम पाहड पर रहा करता था, और भोर को तड़के सब लोग उसकी सुनने के लिए मंदिर में उसके पास आया करते थे, अध्याय बाईस शैतान यहूदा में समाया, जो इस करियोती कहलाता और बारह चेलो में गिना जाता था, उसने जाकर महायाजकों और पहरूओं के सरदारों के साथ बाचीत की, कि उसको किस प्रकार उनके हाथ पकड़वाएं, वे आननदित हुए, और उसे रुपे देने का वचन दिया, उ जिसमें फसह का मेमना बली करना अवश्य था, और येशु ने पत्रस और योहन्ना को ये कहकर भेजा के, जाकर हमारे खाने के लिए फसह तयार करो, उन्होंने उससे पूछा, तु कहा चाहता है कि हम तयार करें, उसने कहा, देखो, नगर में प्रवेश करते ही, एक मनुष जल का घड़ा उठाए हुए, तुम्हें मिलेगा, जिस घर में वो जाए, तुम उसके पीछे चले जाना, उस घर के स्वामी से कहो, कि गुरू तुझ से कहता है, कि वो पाहुन्शाला कहा है, जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसह खाऊं, वो तुम्हें एक सजी सजाई, बड़ी अटारी दिखा देगा, वहां तयारी करना, उन्होंने जाकर, जैसा उसने उनसे कहा था, वैसा ही पाया, और फसह तयार किया, जब घड़ी पहुची, तो वो प्रेरितों के साथ भोजन करने बैठा, और उसने उनसे कहा, मुझे बड़ी लालसा थी, कि दुख भोगने से पहले, ये फसह तुम्हारे साथ खाऊं, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं, कि जब तक वो परमेश्वर के राज्य में पूरा न हो, तब तक मैं उसे कभी न खाऊंगा, तब उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और कहा, इसको लो और आपस में बाट लो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं, कि जब तक परमेश्वर का राज्य न आए, तब तक मैं दाखरस अब से कभी न पीऊंगा, फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके तोड़ी, और उनको ये कहते हुए दी के, ये मेरी देह है, जो तुम्हारे लिए दी जाती है, मेरे स्मरण के लिए यही किया करो, इसी रिती से उसने बियारी के बाद कटोरा भी ये कहते हुए दिया के, ये कटोरा मेरे उस लोहु में, जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है, नई वाचा है, पर देखो, मेरे पकड़वाने वाले का हाथ, मेरे साथ मेज पर है, क्योंकि मनुष्य का पुत्र, तो जैसा उसके लिए ठहराया गया है, जाता ही है, पर हाए उस मनुष्य पर, जिसके द्वारा वो पकड़वाया जाता है, तब वे आपस में पूश्टाश करने लगे के, हम में से कौन है, जो ये काम करेगा, उसने उनसे कहा, अन्य जातियों के राजा उन पर प्रभुता करते हैं, और जो उन पर अधिकार रखते हैं, वे उपकारक कहलाते हैं, परन्तु तुम ऐसे न होना, वरन जो तुम में बड़ा है, वो छोटे की नाई और जो प्रधान है, वो सेवक के नाई बने, क्योंकि बड़ा कौन है वो जो भोजन पर बैठा या वो जो सेवा करता है क्या वो नहीं जो भोजन पर बैठा है पर मैं तुम्हारे बीच में सेवक के नाई हूँ परंथु तुम वो हो जो मेरी परिक्षाओं में लगातार मेरे साथ रहे और जैसे मेरे पिता ने मेरे लिए एक राज्य ठहराया है, वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ठहराता हूँ, कि तुम मेरे राज्य में मेरी मेज पर खाओ पियो, वरन सिंहासनों पर बैठ कर इसराइल के बाहर गोत्रों का नयाय करो, शमोन हे शमोन, देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है, कि गेहूं की नाई फटके, परन्तु मैंने तेरे लिए बिनती की, कि तेरा विश्वास जाता न रहे, और जब तु फिरे, तो अपने भ भाईयों को स्थिर करना, उसने उससे कहा, हे प्रभु, मैं तेरे साथ बंदिग रह जाने, वरन मरने को भी तयार हूं, उसने कहा, हे पतरस, मैं तुझसे कहता हूं, कि आज जब तक तु तीन बार मेरा इनकार न कर लेगा, कि मैं उसे नहीं जानता, मुर्ग बांग न और उसने उनसे कहा, कि जब मैंने तुम्हें बटूए और जोली और जूते बिना भेजा था, तो क्या तुमको किसी वस्तू की घटी हुई थी? उन्होंने कहा किसी वस्तू की नहीं उसने उनसे कहा परंतु अब जिसके पास बटुआ हो वो ले और वैसे ही जोली भी और जिसके पास तलवार न हो वो अपने कपड़े बेच कर एक मोल ले क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि ये जो लिखा है कि वो अपराधियों के साथ गिना गया उसका मुझमें पूरा होना अवश्य है क्योंकि मेरे विशय की बातें पूरी होने पर हैं उन्होंने कहा हे प्रबु देख यहाँ दो तलवारे हैं उसने उनसे कहा बहुत हैं तब वो बाहर निकलकर अपनी रीती के अनुसार जैतुन के पाहड पर गया और चेले उसके पीछे हो लिये उस जगे पहुँचकर उसने उनसे कहा प्रार्थना करो कि तुम परिक्षा में न पड़ो और वो आप उनसे अलग एक धेला फेंकने के टपे पर गया और घुटने टेकर प्रार्थना करने लगा हे पिता यदि तू चाहे तो इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले तो भी मेरी नहीं परन्तु तेरी ही इच्छा पूरी हो तब स्वर्ग से एक धूत उसको दिखाई दिया जो उसे सामर्थ देता था और वो अत्यंत संकट में व्याकुल होकर और भी हिर्दय वेदना से प्रार्थना करने लगा उसका पसीना मानो लोहू की बड़ी-बड़ी बूंदों की न्याई भूमी पर गिर रहा था तब वो प्रार्थना से उठा और अपने चेलों के पास आकर उन्हें उदासी के मारे सोता पाया और उसने कहा क्यों सोते हो उठो प्रार्थना करो की परिक्षा में न पड़ो वो ये कही रहा था कि देखो एक भीड आई और उन बारों में से एक जिसका नाम यहूदा था उनके आगे आगे आ रहा था ये यिशू के पास आया कि उसका चुमा ले यिशू ने उससे कहा हे यहूदा क्या तू चुमा लेकर मनुष्य के पुत्र को पकड़वाता है उसके साथियों ने जब देखा कि क्या होने वाला है तो कहा हे प्रभू क्या हम तलवार चलाएं और उन में से एक ने महायाजक के दास पर चला कर उसका दाहिना कान उड़ा दिया इस पर हीशु ने कहा अब बस करो और उसका कान छू कर उसे अच्छा किया तब हीशु ने महायाजकों और मंदिर के पहरूं के सरदारों और पुर्णियों से जो उस पर चड़ाए थे कहा क्या तुम मुझे डाकू जानकर तलवारें और लाठियां लिये हुए निकले हो जब मैं मंदिर में हर दिन तुम्हारे साथ था तो तुमने मुझे पर हाथ न डाला पर ये तुम्हारी घड़ी है और अंदिकार का अधिकार है फिर वे उसे पकड़ कर ले चले और महायाजक के घर में लाए और पत्रस दूर ही दूर उसके पीछी पीछी चलता था और जब वे आंगन में आग सुलगा कर इकठे बैठे तो पत्रस भी उनके बीच में बैठ गया और एक लॉंडी उसे आग के उजियाले में बैठे देख कर और उसकी ओर ताक कर कहने लगी ये भी तो उसके साथ था परन्तु उसने ये कहकर इनकार किया के हे नारी मैं उसे नहीं जानता थोड़ी देर बाद किसी और ने उसे देख कर कहा तू भी तो उनी में से है पत्रस ने कहा हे मनुष्य मैं नहीं हूँ कोई घंटे भर के बाद एक और मनुष्य द्रिडता से कहने लगा निश्च ये भी तो उसके साथ था क्योंकि ये गलीली है पत्रस ने कहा हे मनुष्य मैं नहीं जानता कि तू क्या कहता है वो कही रहा था कि तुरंत मुर्ग ने बांग दी तब प्रभू ने घूम कर पत्र की ओर देखा और पत्रस को प्रभू की वो बात याद आई जो उसने कही थी कि आज मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वो बाहर निकल कर फूट फूट कर रूने लगा जो मनुष्य ये शु को पकड़े हुए थे वे उसे ठठों में से पूछा कि भविष्यवाणी करके बता कि तुझे किसने मारा और उन्होंने बहुत सी और भी निंदा की बातें उसकी विरोध में कही जब दिन हुआ तो लोगों ने पुर्णिये और महायाजक और शास्त्री इकठे हुए और उसे अपनी महासभा में लाकर पूछा यद यदि मैं तुमसे कहूं तु प्रतीती न करोगे और यदि पूछू तो उत्तर न दोगे परन्तु अब से मनुष्य का पुत्र सर्व शक्तीमान परमेश्वर की दाहिनी और बैठा रहेगा इस पर सब ने कहा तो क्या तु परमेश्वर का पुत्र है उसने उनसे कहा तुम आप ही कहते हो क्योंकि मैं हूँ तब उन्होंने कहा अब हमें गवाई का क्या प्रयूजन है क्योंकि हमने आप ही उसके मुझ से सुन लिया है अध्य है तेईस तब सारी सभा उठकर उसे पीला तुसके पास ले गई और वे ये कहकर उस पर दोश लगाने लगे कि हमने इसे लोगों को बहकाते और कैसर को कर देने से मना करते और अपने आपको मसी कहते हुए सुना है पीला तुसने उससे पूछा क्या तू यहुदियों का राजा है उसने उसे उत्तर दिया कि तू आप ही कह रहा है तब पिलातुस ने महायाजकों और लोगों से कहा मैं इस मनश्य में कुछ दोश नहीं पाता पर वे और भी दृड़ता से कहने लगे ये गलील से लेकर यहां तक सारे यहूदियों में उपदेश दे दे कर लोगों को उकसाता है ये सुनकर पिलातुस ने पूछा क्या ये मनश्य गलीली है और ये जानकर कि वो हेरोदेश की रियासत का है उसे हेरोदेश के पास भेज दिया क्योंकि उन दिनों में वो भी यरुशलेम में था हेरोदेश येशु को देखकर बहुत ही प्रसन्न हुआ क्योंकि वो बहुत दिनों से उसको देखना चाहता था इसलिए कि उसके विशे में सुना था और उसका कुछ चिन्न देखने की आशा रखता था वो उससे बहुतेरी बातें पूछता रहा पर उसने उसको कुछ भी उत्तरना दिया और महायाजक और शास्त्री खड़े हुए तन मन से उस पर दोश लगाते रहे तब हेरोदेश ने अपने सिपाहियों के साथ उसका अपमान करके ठठों में उड़ाया और भड़कीला वस्तर पहना कर उसे पीलातुस के पास लोठा दिया उसी दिन पीलातुस और हेरोदेश मित्र हो गए इसके पहले वे एक दूसरे के बहरी थे पीलातुस ने महायाजकों और सरदारों और लोगों को बुला कर उनसे कहा तुम इस मनिश्य को लोगों को बहकाने वाला ठहरा कर मेरे पास लाए हो देखो मैंने तुम्हारे सामने उसकी जाच की पर जिन बातों का तुम उस पर दोश लगाते हो उन बातों के विशे में मैंने उसमें कुछ भी दोश नहीं पाया है ना हैरोदस ने क्योंकि उसने उसे हमारे पास लोटा दिया है देखो उससे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि वह मनुश्य दंड के योग के पाया जाए इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ तब सब मिलकर चिलाओ थे के इसका काम तमाम कर और हमारे लिए बरअब्बा को छोड़ दे वो किसी बलवे के कारण जो नगर में हुआ था और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था पर पीलात उसने यीशु को छोड़ने की इच्छा से लोगों को फिर समझाया परन्तु उन्होंने चिला कर कहा उसे ग्रूस पर चड़ा ग्रूस पर उसने तीसरी बार उन से कहा क्यों उसने कौन सी बुराई की है मैंने उसमें मित्यू के दंड के योगे कोई बात नहीं पाई इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ परन्तु वे चिला कर पीछे पढ़ गे कि वो ग्रूस पर चहाया जाए और उनका चिलाना प्रबल हुआ सो पिलात उसने आग्या दी कि उनकी बिनती के अनुसार किया जाए और उसने उस मनुष्य को जो बलवे और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था और जिसे वे चाहते थे छोड़ दिया और यिशू को उनकी इच्छा के अनुसार सौप दिया जब वे उसे लिये जाते थे तो उन्होंने शमौन नाम एक कुरैनी को जो गाउं से आ रहा था पकड़ कर उस पर प्रूस लाद दिया के उसे यिशू के पीछे ले चले लोगों की बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और बहुत से इस्त्रियां भी जो उसके लिए छाती पीठती और विलाब करती थी यिशू ने उनकी ओर फिर कर कहा हे यरुशलेम की पुत्रियों मेरे लिए मत रो परन तू अपने और अपने बालकों के लिए रो क्यूंकि देखो वे दिनाते हैं जिनमें कहेंगे धन्य हैं वे जो बांज हैं और वे गरब जो नाजने और वे स्तन जिनोंने दूद न पिलाया उस समय वे पहाडों से कहने लगेंगे की हम पर गिरो और तीलों से की हमें ठाप लो क्यूंकि जब वे हरे पेड के साथ ऐसा करते हैं तो सूखे के साथ क्या कुछ न किया जाएगा वे और दो मनुष्यों को भी जो कुकर्मी थे उसके साथ घात करने को ले चले जब वे उस जगह जिसे खोपड़ी कहते हैं पहुचे तो उन्होंने वहाँ उसे और उन कुकर्मियों को भी एक को दाइनी ओर दूसरे को बाई ओर प्रूसों पर चगह तब यूश्यों ने कहा ए पिता इने एक शमा कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं और उन्होंने चिठीया डालकर उसके कपड़े बाट लिये लोग खड़े खड़े देख रहे थे और सर्दार भी ठठा करके कहते थे कि इसने औरों को बचाया यदि ये परमेश्वर का मसी है और उसका चुना हुआ है तो अपने आपको बचा ले सिपाही बीपास आकर उसका सिर्का देकर उसका ठटा करके कहते थे यदि तू यहूदियों का राजा है तो अपने आपको बचा और उसके उपर एक पत्त Quindi लाया थे ये यहूदियों का राजा है जो कुकर्मी लटकाए गए थे, उनमें से एक ने उसकी मिंदा करके कहा क्या तू मसी नहीं, तो फिर अपने आपको और हमें बचा रहा है इस पर दूसरे ने उसे डाट करका क्या तू परमिश्वर से भी नहीं डरता तू भी तो वही दंद पा रहा है हम तो नायानुसार दंड पा रहे, क्योंकि हम अपने कामों का ठीक फल पा रहे पर इसने खोल अनुचित काम नहीं किया तब उसनी कहा इश्वर, जब तू अपने राज्य में आए, तो मेरी सुधी लेना उसने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा और लगभग दो पहर से तीसरे पहर तक सारे देश में अंधिहारा चाया रहा और सूर्य का उजयाला जाता रहा और मंदिर का परदा बीच से फट गया और येशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा ए पिता मैं अपनी आत्मा तेरे हातों में सौपता हूँ और ये कहकर प्राण छोड़ दिये सूबेदार ने जो कुछ हुआ था देखकर परमेश्वर की बढ़ाई की और कहा निश्चय ये मनुष्य धर्मी था और भीड जो ये देखने को इकठी हुई थी इस घटना को देखकर छाती पीटती हुई लोट गए और उसके सब जान पहचान और जो इस्तरियां गलील से उसके साथ आई थी दूर खड़ी हुई ये सब देख रही थी और देखो यूसुफ नाम एक मंत्री जो सज्जन और धर्मी पुरुष्ट था वो उनके विचार और उनके इस काम से प्रसन्न ना था वो यहूदियों के नगर अरी मतेया का रहने वाला और परमेश्वर के राज्जे की बाट चोहने वाला था उसने पीला तुस के पास जाकर यूशु की लोथ मांग ली और उसे उतार कर चादर में लपीटा और एक कब्र में रखा जो चटान में खोदी हुई थी और उसमें कोई कभी न रखा गया था वो तयारी का दिन था और सब्ट का दिन आरंभ होने पर था उन इस्त्रियों ने जो उसके साथ गलील से आई थी पीछे पीछे जाकर उस कब्र को देखा और ये भी कि उसकी लोथ किस रीती से रखी गई है और लोट कर सुगंधित वस्तुएं और इत्र तयार किया और सब्ट के दिन तो उन्होंने आज्या के अनुसार विश्राम किया अध्याय चौबीस परंतो सप्ता के पहले दिन बड़े भोर को वे उन सुगंधित वस्तुएं को जो उन्होंने तयार की थी लेकर कब्र पर आई और उन्होंने पत्थर को कब्र पर से लोड़का हुआ पाया और भीतर जाकर प्रभू येशु की लोथ न पाई जब वे इस बात से भोचक्की हो रही थी तो देखो दो पुरुष जलकते वस्त्र पहने हुए उनके पास आखड़े हुए जब वे डर गही और धर्ती की ओर मुँ जुकाए रही तो उन्होंने उनसे कहा तुम जीते को मरहुँ में क्यों ढूंडती हो वो यहाँ नहीं परं तुम जी उठा है स्मर्ण करो उसने गलीर में रहते हुए तुमसे कहा था कि अवश्य है कि मनुष्य का पुत्र पापियों के हाथ में पकड़वाया जाए और कुरूस पर चड़ाया जाए और तीसरे दिन जी उठे तब उसकी बातें उनको स्मर्ण आई और कबर से लोटकर उन्होंने उन ग्यारें को और और सब को ये सब बातें कह सुनाई जिनोंने प्रेरितों से ये बाते कहीं वे मर्यम, मगदलीनी और योअन्ना और याकूब की माता मर्यम और उसके साथ की और इस्त्रियां भी थी परन्तु उनकी बातें उन्हें कहानी सी समझ पड़ी और उन्होंने उनकी प्रतीती ना की तब पत्रस उठकर कब्र पर दोड़ गया और छुक कर केवल कपड़े पड़े देखे और जो हुआ उससे अचंभा करता हुआ अपने घर चला गया देखो उसी दिन उनमें से दो जन एमाउस नाम एक गाम को जा रहे थे जो यरुशलेम से कोई साथ मिल की दूरी पर था और वे इन सब बातों पर जो हुई थी आपस में बादचीत करते जा रहे थे और जब वे आपस में बादचीत और पूश्टाश कर रहे थे तो येशु आप पास आकर उनके साथ हो लिया परंतु उनकी आखें ऐसी बंद कर दी गई थी कि उसे पहचान न सके उसने उनसे पूछा ये क्या बाते हैं वे उदास से खड़े रह गए ये सुनकर उनमें से किलियु पास नाम के व्यक्ति ने कहा क्या तू येरुशलेम में अकेला परदेशी है जो नहीं जानता कि इन दिनों में उसमें क्या क्या हुआ है उसने उनसे पूछा कौन सी बाती उन्होंने उससे कहा येशु नासरी के विशे में जो परमेश्वर और सब लोगों के निकट काम और वचन में सामर्थी भविश्चद वक्ता था महायाजकों और हमारे सरदारों ने उसे पकड़वा दिया कि उस पर मृत्यू की आग्या दी जाए और उसे क्रूस पर चड़वाया परन्तो हमें आशा थी कि यही इस्राइल को छुड़कारा देगा इन सब बातों के सिवाए इस खटना को हुए तीसरा दिन है और हम में से कई स्त्रियों ने भी हमें आश्चरे में डाल दिया है जो भोर को कबर पर गई थी और जब उसकी लोत ना पाई तो ये कहते हुए आई कि हमने स्वर्ग दूतों का दर्शन पाया जिनोंने कहा कि वो जीवित है तब हमारे साथियों में से कई एक कबर पर गए और जैसा स्त्रियोंने कहा था वैसा ही पाया प्रन्तु उसको ना देखा तब उसने उनसे कहा हे निर्बुद्ध्यों और भविष्य द्वक्ताओं की सब बातों पर विश्वास करने में मंद मत्यों क्या अवश्चन था कि मसीह ये दूख उठा कर आपनी महिमा में प्रवेश करे तब उसने मूसा से और सब भविष्य द्युक्ताओं से आरंब करके सारे पवित्र शास्त्रों में से अपने विशे में की बातों का अर्थ उन्हें समझा दिया इतने में वे उस गाम के पास पहुँचे जहां वे जा रहे थे और उसके ढंग से ऐसा जान पड़ा कि वो आगे बढ़ा चाहता है परन्तु उन्होंने ये कहकर उसे रोका कि हमारे साथ रह क्योंकि संद्या हो चली है और दिन अब बहुत धल गया है तब वो उनके साथ रहने के लिए भीतर गया जब वो उनके साथ भोजन करने बैठा तो उसने रोटी लेकर धन्यवाद किया और उसे तोड़ कर उनको देने लगा तब उनकी आखें खुल गई और उन्होंने उसे पहचान लिया और वो उनकी आखों से छिप गया उन्होंने आपस में कहा जब वो मार्ग में हमसे बाते करता था और पवित्र शास्त्रा अर्थ हमें समझाता था तो क्या हमारे मन में उत्तेजना नाउत्पन हुए वे उसी घड़ी उठकर यरुशलेम लोट गए और उन ग्यारें और उनके साथियों को इकठे पाया वे कहते थे प्रभू सचमुच जी उठा है और शमोन को दिखाई दिया है तब उन्होंने मार्ग की बातें उन्हें बता दी और ये भी कि उन्होंने उसे रोटी तोड़ते समय क्यों कर पहचाना वे ये बातें कही रहे थे कि वो आप ही उनके बीच में आखड़ा हुआ और उनसे कहा तुम शान्ती मिले परंतूबे घबरा गए और डर गए और समझे कि हम किसी भूत को देखते हैं उसने कहा क्यों घबराते हो और तुम्हारे मन में क्यों संदेह उठते हैं मेरे हाथ और मेरे पाउं देखो कि मैं वही हूँ मुझे चूकर देखो आत्मा के हड़ी मांस नहीं होता जैसा मुझ में देखते हो ये कहकर उसने उन्हें अपने हाथ पाउं दिखाए जब आनंद के मारे उनको प्रतीती न हुई और वे आश्चरे करते थे तो उसने उनसे पूछा क्या यहां तुम्हारे पास कुछ भोजन है उन्होंने उसे भूनी मचली का टुकड़ा दिया उसने उसे लेकर उनके सामने खाया फिर उसने उनसे कहा ये मेरी वे बाते हैं जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी कि अवश्य है कि जितनी बातें मूसा की व्यवस्था और भविश्य द्वक्ताओं और भजनों की पुस्तकों में मेरे विशय में लिखी है सब पूरी हूँ तब उसने पवित्र शाष्त्र बूझने के लिए उनकी समझ खोल दी और उनसे कहा यो लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मरे हुओं में से जी उठेगा और यरूशलेम से लेकर सब जातियों में मन फिराव का और पापों की क्षमा का प्रचार उसी के नाम से किया जाएगा तुम इन सब बातों के गवाह हो और देखो जिसकी प्रतिक्या मेरे पिता ने की है मैं उसको तुम पर उतारूँगा और जब तक स्वर्ग से सामर्थ न पाओ तब तक तुम इसी नगर में ठहरे रहो तब वो उन्हें वैत नेहा तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठा कर उन्हें आशीश दी उन्हें आशीश देते हुए वो उनसे अलग हो गया और स्वर्ग पर उठा लिया गया वे उसको दंडवत करके बड़े आनंद से यरुशलेम को लोट गये और लगातार मंदिर में उपस्तित होकर परमेश्वर की स्तुति किया करते थे युहन्ना रचित सुसमाचार अध्याए एक आदी में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था यही आदी में परमेश्वर के साथ था सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन हुआ और जो कुछ उत्पन हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन ना हुई उसमें जीवन था और वो जीवन मनुश्यों की जोती थी और जोती अंधकार में चमकती है और अंधकार ने उसे ग्रहन ना किया एक मनुष्य परमेश्वर के ओर से आ उपस्थित हुआ जिसका नाम युहन्ना था वो गवाही देने आया कि जोती की गवाही दे कि सब उसके द्वारा विश्वास लाएं वो आप तो वो जोती ना था परन्तु उस जोती की गवाही देने के लिए आया था सच्ची जोती जो हर एक मनुष्य को प्रकाशित करती है जगत में आने वाली थी वो जगत में था और जगत उसके द्वारा उत्पन हुआ और जगत ने उसे नहीं पह जाना वो अपने घर आया और उसके अपनों ने उसे ग्रहन नहीं किया परन्तु जितनों ने उसे ग्रहन किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया अर्थार्थ उन्हें जो उसके नाम पर विश्वास रखते हैं वे ना तो लोहू से ना शरीर की इच्छा से ना मनुष्य की इच्छा से परन्तु परमेश्वर से उत्पन हुए हैं और वचन देहेधारी हुआ और अनुग्रह और सच्चाई से परिपूर्ण होकर हमारे बीच में टेरा किया और हमने उसकी ऐसी महिमा देखी जैसी पिता के इकलावते की महिमा युहन्ना ने उसके विशय में गवाही दी और पुकार कर कहा ये वही है जिसका मैंने वर्णन किया कि जो मेरे बाद आ रहा है मुझसे बढ़ कर है क्योंकि वो मुझसे पहले था क्योंकि उसकी परिपूर्णता से हम सब ने प्राप्त किया अर्थात अनुग्रे पर अनुग्रे इसलिए कि विवस्था तो मुझसा के द्वारा दी गई परन्तु अनुग्रे और सच्चाई युशु मसी के द्वारा पहुची पर मेश्वर को किसी ने कभी नहीं देखा एक लौता पुत्र जो पिता की गौद में है उसी ने उसे प्रगट किया युहन्ना की गवाही ये है कि जब यहूदियों ने यरुशलेम से याजकों और लेवियों को उससे ये पूछने के लिए भेजा कि तू कौन है तो उसने ये मान लिया और इनकार नहीं किया परन्तु मान लिया कि मैं मसी नहीं हूँ तब उन्होंने उससे पूछा तो फिर तू कौन है क्या तू एलिया है उसने कहा मैं नहीं हूँ तो क्या तू वो भविश्य द्वक्ता है उसने उत्तर दिया कि नहीं तब उन्होंने उससे पूछा फिर तू है कौन ताकि हम अपने भेजने वालों को उत्तर दें अपने विशे में क्या कहता है उसने कहा जैसा यशाया भविश्य द्वक्ता ने कहा है मैं जंगल में एक कि तुम प्रभु का मार्ग सीधा करो। ये फरीसियों की ओर से भेजे गए थे। उन्होंने उससे ये प्रश्न पूछा के। मेरे बाद आने वाला है, जिसकी जूती का बंध मैं खोलने के योग्य नहीं। ये बातें यर्दन के पार पैतनिया में हुई। जहां यूहन्ना पप्तिस्मा देता था। दूसरे दिन उसने ईश्यू को अपनी ओर आते देख कर कहा। मेरे पीछी आता है, जो मुझसे श्रेष्ट है, क्योंकि वो मुझसे पहले था। और मैं तो उसे पहचानता न था। परम्तु इसलिए मैं जल से बप्तिस्मा देता हुआ आया। कि वो इस्राइल पर प्रकट हो जाए। और युहन्ना ने ये गवाही दे कि मैंने आत्मा को कबूतर की नाई आकाश से उतरते देखा है और वो उस पर ठहर गया। और मैं तो उसे पहचानता नहीं था। परन्तु जिसने मुझे जल से बप्तिस्मा देने को भेजा उसी ने मुझसे कहा कि जिस पर तु आत्मा को उतरते देखे वही पवित्र आत्मा से बप्तिस्मा देने वाला है। और मैंने देखा और गवाही दी है कि यही परमेश्वर का पुत्र है। दूसरे दिन फिर युहन्ना और उसके चेलों में से दोजन खड़े हुए थे। और उसने येशु पर जो जा रहा था दृष्टी करके कहा, देखो ये परमेश्वर का मेम्डा है। तब वे दोनों चेले उसकी ये सुनकर येशु के पीछे हो लिए। येशु ने फिरकर और उनको पीछे आते देखकर उनसे कहा, तुम किसकी खोज में हो। उन्होंने उससे कहा, हे रब्बे, अर्थार्थ, हे गुरु, तु कहा रहता है। उसने उनसे कहा, चलो तो देख लोगे। तब उन्होंने आकर उसके रहने का स्थान देखा, और उस दिन उसी के साथ और ये दसमें घंटे के लगभग था। उन दोनों में से जो युहन्ना की बात सुनकर येशु के पीछे हो लिये थे। एक तो शमौन पत्रस का भाई अंद्रियास था। उसने पहले अपने सगे भाई शमौन से मिलकर उससे कहा के हमको। हमको क्रीस्त मसीह मिल गया। वो उसे येशु के पास लाया। येशु ने उस पर द्रिश्ट्री करके कहा के तू युहन्ना का पुत्र शमौन है। तू कैफा अर्थात पत्रस कहलाएगा। दूसरी दिन येशु ने गलील को जाना चाहा और फिलिपुस से मिलकर कहा मेरे पीछे हो ले। फिलिपुस तो अंद्रियास और पत्रस के नगर बैच सैदा का निवासी था। फिलिपुस ने नतनेल से मिलकर उससे कहा के जिसका वर्णन मूसा ने व्यवस्था में और भव विश्य द्वक्ताओं ने किया है, वो हमको मिल गया है, वो यूसुफ का पुत्र येशु नासरी है। नतनेल ने उससे कहा क्या कोई अच्छी वस्तु भी नासरत से निकल सकती है। फिलिपुस ने उससे कहा चल कर देख लें। येशु ने नतनेल को अपनी ओर आते देख कर उसके विशय में कहा ये सचमुच इसराइली है इसमें कपट नहीं नतनेल ने उससे कहा तु मुझे कहां से जानता है येशु ने उसको उत्तर दिया उससे पहले कि फिलिप्पुस ने तुझे बुलाया जब तू अंजीर के पेड के तले था तब मैंने तुझे देखा था नतनेल ने उसको उत्तर दिया कि ए रब्बी तू परमेश्वर का पुत्र है तू इसराइल का महाराजा है येशु ने उसको उत्तर दिया मैंने जो तुझे से कहा कि मैंने तुझे अंजीर के पेड के तले देखा तू इसलिए विश्वास करता है तू इससे बड़े एकाम देखेगा फिर उससे कहा मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि तुम स्वर्ग को खुला हुआ और परमेश्वर के स्वर्ग दूतों को ऊपर जाते और मनुष्य के पुत्र के ऊपर उतरते देखोगे अध्याय दो फिर तीसरे दिन गलील के काना में किसी का ब्याह था और यिशू की माता भी वहाँ थी यिशू और उसके चेले भी उसी ब्याह में नेवते गए थे जब दाखरस घट गया तो यिशू की माता ने उससे कहा के उनकी पास दाखरस नहीं रहा यिशू ने उससे कहा हे महिला मुझे तुझ से क्या काम अभी मेरा समय नहीं आया उसकी माता ने सेवकों से कहा जो कुछ वे तुमसे कहे वही करना वहां यहूदियों के शुध करने की रीती के अनुसार पत्थर के छै मटके धरे थे जिनमें दो दो तीन तीन मन समाता था येशू ने उनसे कहा मटकों में पानी भर दो सो उनोंने मुहा मुह भर दिया तब उसने उनसे कहा अब निकाल कर भोज के प्रधान के पास ले जाओ वे ले गए, जब भोज के प्रधान ने वो पानी चखा, जो दाखरस बन गया था, और नहीं जानता था कि वो कहां से आया है, परंतु जिन सेवकों ने पानी निकाला था, वो जानते थे, तो भोज के प्रधान ने तूले को बुला कर उससे कहा, हर एक मनुष्य पहले अच्छा दाखरस देता है, और जब लोग पी कर छक जाते हैं, तब मध्यम देता है, परंतु तूने अच्छा दाखरस अब तक रख छोड़ा है। और वहां कुछ दिन रहे, यहूदियों का फसा का पर्व निकट था, और येशू यरुशलेम को गया, और उसने मंदिर में बैल और फेड और कबोतर के बेचने वालों और सर्राफों को बैठे हुए पाने, और रसियों का गुणा बना कर, सब भेडों और बैलों को मंदिर और सर्राफों के पैसे दिठा दे और पीडों को फुलट दे और कबोतर बेचने वालों से कहा, इन्हें यहां से ले जाओ, मेरे पीता के भवन को बेवपार का घर मत बनाओ, तक उसकी चेलों को समर्णा आया कि लिखा है, तेरे घर की धुन मुझे खा जाएगी, इस पर य यहुदियों ने उससे कहा, तू जो यह करता है, तो हमें कौन सा चिन दिखाता है, यिशु ने उनको उद्दर दिया कि इस मंदिर को धा दो, और मैं उसे तीन दिन में खड़ा कर दूँगा, यहुदियों ने कहा, इस मंदिर के बनाने में 46 वर्ष लगे हैं, और क्या तू उसे तीन दिन में खड़ा कर देगा, परंतु उसने अपने देह के मंदिर के विशे में कहा था, सो जब वो मुर्दों में से जी उठा, तो उसके चेलों को स्मरण आया, कि उसने ये कहा था, और उन्होंने पवित्र शास्त्र और उस वचन की, जो यिशु ने कहा था, प्र जब में था, तो बहुतों ने उन चिन्नों को जो वो दिखाता था, देखकर उसके नाम पर विश्वास किया, परंतु यिशु ने अपने आप को उनके भरोसे पर नहीं छोड़ा, क्योंकि वो सब को जानता था, उसे प्रियोजन ना था के मनुष्य के विश्य में कोई गवाही दे, क्योंकि वो आप ही जानता था के मनुष्य के मन में क्या है, अध्याए टीन फरीसियों में से निकूदे मुस्णाम एक मनुष्य था, जो यहूदियों का सरदार था, उसने रात को यिशु के पास आकर उससे कहा, हे रब्भी, हम जानते हैं कि तु परमेश्वर की ओर से गुरु होकर आया है, क्योंकि कोई इन चिन्हों को जो तू दिखाता है, यदि परमेश्वर उसके साथ ना हो, तो नहीं दिखा सकता, यिशु ने उसको उत्तर दिया, मैं तुससे सच-सच कहता हूँ, यदि कोई नए सिरे से ना जन्में, तो परमेश्वर का राज्ये देख नहीं सकता, निकूदे मुझने उससे कहा, मनुष्य जब बुढ़ा हो गया, तो क्यों खर जन्म ले सकता है, क्या वो अपनी माता के गर में दूसरी भार प्रवेश्व करके जन्म ले सकता है, यिश्व ने उत्तर दिया के, मैं तुझ से सच सच कहता हूँ, जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा से नजन्में, तो वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता, क्योंकि जो शरीर से जन्मा है, वो शरीर है, और जो आत्मा से जन्मा है, वो आत्मा है, अचंभा नकर, कि मैंने तुझ से कहा, कि तुम्हें नए सिरे से जन्म लेना अवश्य है, हवा जिधर चाहती है, उधर चलती है, और तू उसका शब्द सुनता है, परन्तु नहीं जानता कि वो कहां से आती और किधर को जाती है जो कोई आत्मा से जन्मा है वो ऐसा ही है निकूदेमुस ने उसको उत्तर दिया कि ये बाते क्यों कर हो सकती है ये सुनकर यिश्यू ने उससे कहा तू इसराइलियों का गुरु होकर भी क्या इन बातों को नहीं समझता मैं तुझसे सच सच कहता हूँ कि हम जो जानते हैं वो कहते हैं और जिसे हमने देखा है उसकी गवाही देते हैं और तुम हमारी गवाही ग्रहन नहीं करते जब मैंने तुमसे पृत्वी की बाते कहीं और तुम प्रतीती नहीं करते तो यदी मैं तुमसे स्वर्ग की बाते कहूँ तो फिर कैसे प्रतीती करोगे और कोई स्वर्ग पर नहीं चड़ा केवल वही जो स्वर्ग से उतरा अर्थात मनुष्य का पुत्र जो स्वर्ग में है और जिस रीती से मूसा ने जंगल में सांप को उँचे पर चड़ाया उसी रीती से अवश्य है कि मनुष्य का पुत्र भी उँचे पर चड़ाया जाए ताकि जो कोई विश्वास करे उसमें अनन्त जीवन पाए क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परन्तु अनन्त जीवन पाए परमेश्वर ने अपने पुत्र को जगत में इसलिए नहीं भेजा कि जगत पर दंड की आज्या दे परन्तु इसलिए कि जगत उसके द्वारा उधार पाए जो उस पर विश्वास करता है उस पर दंड की आज्या नहीं होती परन्तु जो उस पर विश्वास नहीं करता वो दोशी ठहर चुका इसलिए कि उसने परमेश्वर के एक लोते पुत्र के नाम पर विश्वास नहीं किया और दंड की आज्या का कारण ये है कि जोती जगत में आई है और मनुश्यों ने अंधकार को जोती से अधिक प्रिय जाना क्योंकि उनके काम बुरे थे क्योंकि जो कोई बुराई करता है वो जोती से बैर रखता है और जोती के निकट नहीं आता ऐसा नहो कि उसके कामों पर दोश लगाया जाए परंतु जो सच्चाई पर चलता है वो जोती के निकट आता है कि उसके काम प्रकट हों कि वे परमेश्वर की ओर से किये गए हैं इसके बाद यिश्यू और उसके चेले यहुदिया देश में आये और वो वहाँ उनके साथ रहकर बब्तिस्मा देने लगा और युहन्ना भी शालेम के निकट एनोन में बब्तिस्मा देता था क्योंकि वहाँ बहुत जल था और लोग आकर बब्तिस्मा लेते थे क्योंकि युहन्ना उस समय तक जेल खाने में नहीं डाला गया था वहाँ युहन्ना के चेलों का किसी यहुदी के साथ शुद्धी के विशे में वाद विवाद हुआ और उन्होंने युहन्ना के पास आकर उससे कहा ए रब्बी जो व्यक्ति यर्दन के पार तेरे साथ था और जिसकी तुने गवाही दी है देख वो बब्तिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं युहन्ना ने उत्तर दिया जब तक मनिश्य को स्वर्ग से नद दिया जाए तब तक वो कुछ नहीं पासकता तुम तो आप ही मेरे गवाह हो कि मैंने कहा मैं मसी नहीं परंतु उसकी आगे भेजा गया हूँ जिसकी दुलन है वही दूला है परंतु दूले का मित्र जो खड़ा हुआ उसकी सुनता है दूले के शब्द से बहुत हर्षित होता है अब मेरा ये हर्ष पूरा हुआ है अवश्य है कि वो बड़े और मैं घटूं जो उपर से आता है वो सर्वोत्तम है जो पृत्वी से आता है वो पृत्वी का है और पृत्वी की ही बाते कहता है जो स्वर्ध से आता है वो सब के उपर है जो कुछ उसने देखा और सुना है वो उसी की गवाही देता है और कोई उसकी गवाही ग्रहण नहीं करता जिसने उसकी गवाही ग्रहण कर ली उसने इस बात पर ज्छाब दे दी है कि परमेश्वर सच्चा है क्योंकि जिसे परमेश्वर ने भेजा है वो परमेश्वर की बाते कहता है क्योंकि वो आत्मा नाप नाप कर नहीं देता पिता पुत्र से प्रेम लगता है और उसने सब वस्तुवे उसके हाथ में दे दी है जो पुत्र पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है परन्तु जो पुत्र की नहीं मानता वो जीवन को नहीं देखेगा परन्तु परबेश्वर का क्रोध उस पर रहता है अध्याय चार फिर जब प्रभू को मालूम हुआ कि फरीसियों ने सुना है कि येश्व युहन्ना से अधिक चेले बनाता और उन्हें बब्तिस्मा देता है यद्पी येश्व आप नहीं बरन उसके चेले बब्तिस्मा देते थे तब वो यहुदिया को छोड़ कर फिर गलील को चला गया और उसको सामरिया से होकर जाना आवश्य था सो वो सुखार नाम सामरिया के एक नगर तक आया जो उस भूमी के पास है जिसे याकूब ने अपने पुत्र यूसुफ को दिया था और याकूब का कुवा भी वही था सो येशु मार्ग का थका हुआ उस कुवे पर यूही बैठ गया ये बात छटे घंटे के लगभग हुई इतने में एक सामरिय इस्त्री जल भरने आई येशु ने उससे कहा मुझे पानी पिला क्योंकि उसके चेले तो नगर में भोजन मोल लेने को गए थे उस सामरिय इस्त्री ने उससे कहा तू यहूदी होकर मुझ सामरी इस्त्री से पानी क्यों मांगता है? क्योंकि यहूदी सामरीयों के साथ किसी प्रकार का वेहवार नहीं रखते थे यिशु ने उत्तर दिया यदि तू परमेश्वर के वरदान को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला तो तू उससे मांगती और वो तुझे जीवन का जल देता स्त्री ने उससे कहा हे प्रभू, तेरे पास जल भरने को तो कुछ है भी नहीं और कुआ गहरा है तो फिर वो जीवन का जल तेरे पास कहां से आया? क्या तु हमारे पिता याकूब से बड़ा है जिसने हमें कुवा दिया और आप ही अपनी संतान और अपने टूरों समित उसमें से पिया? यिश्यू ने उसको उत्तर दिया के जो कोई ये जल पियेगा वो फिर पियासा होगा परन्तु जो कोई उस जल में से पियेगा जो मैं उसे दूँगा वो फिर अनंत काल तक पियासा न होगा वरन जो जल मैं उसे दूँगा वो उसमें एक सोता बन जाएगा जो अनंत जीवन के लिए उमड़ता रहेगा स्त्री ने उससे कहा हे प्रभु वो जल मुझे दे ताकि मैं पियासी ना होग और ना जल भरने को इतनी दूर आऊँ येशु ने उससे कहा जा अपने पती को यहां बुलाला स्त्री ने उत्तर दिया कि मैं बिना पती की हूँ येशु ने उससे कहा तू ठीक कहती है कि मैं बिना पती की हूँ क्योंकि तू पांच पती कर चुकी है और जिसके पास तू अब है वो भी तेरा पती नहीं है ये तू ने सच कहा है स्त्री ने उससे कहा हे प्रभू मुझे ग्यात होता है कि तू भविशे द्वक्ता है हमारे बाब दादा ने इसी पाहाड पर भजन किया और तुम कहते हो कि वो जगा ज़ा भजन करना चाहिए यरुशलेम में है येशु ने उससे कहा हे नारी मेरी बात की प्रतीतिकर कि वो समय आता है कि तुम न तो इस पाहाड पर पिता का भजन करोगे न यरुशलेम में तुम जिसे नहीं जानते उसका भजन करते हो और हम जिसे जानते हैं उसका भजन करते हैं क्योंकि उद्धार यहूदियों में से है परन्तु वो समय आता है वरन अब भी है जिसमें सच्चे भक्त पिता का भजन आत्मा और सच्चाई से करेंगे क्योंकि पिता आपने लिए ऐसे ही भजन करने वालों को धूंडता है परमेश्वर आत्मा है और अवश्य है कि उसके भजन करने वाले आत्मा और सच्चाई से भजन करें स्तिरी ने उससे कहा मैं जानती हूँ कि मसीही जो कृस्तुस कहलाता है आने वाला है जब वो आएगा तो हमें सब बातें बता देगा येश्यू ने उससे कहा मैं जो तुझ से बोल रहा हूँ वही हूँ इतने में उसके चेले आ गए और अचंभा करने लगे कि वो उस्त्री से बातें कर रहा है तो भी किसी ने ना कहा कि तू क्या चाहता है या किसली उससे बातें करता है तविस्त्री अपना घड़ा छोड़ कर नगर में चली गई और लोगों से कहने लगी आओ एक मनुश्य को देखो जिसने सब कुछ जो मैंने किया मुझे बता दिया है कहीं यही तो मसी नहीं है वे नगर से निकल कर उसके पास आने लगे इतने में उसके चेले यिशु से ये बिनिती करने लगे कि हे रबी कुछ खा ले परंतु उसने उनसे कहा मेरे पास खाने के लिए ऐसा भोजन है जिसे तुम नहीं जानते तब चेलों ने आपस में कहा क्या कोई उसके लिए कुछ खाने को लाया है यिशु ने उनसे कहा मेरा भोजन ये है कि अपने भेजने वाले की इच्छा के अनुसार चलूं और उसका काम पूरा करूं क्या तुम नहीं कहते कि कटनी होने में अब भी चार महीने पड़े हैं देखो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी आखें उठाकर खेतों पर द्रिष्टी डालो कि वे कटनी के लिए पक चुके हैं और काटने वाला मजदूरी पाता और अनंत जीवन के लिए फल बटोरता है कि बोने वाला और काटने वाला दोनों मिलकर आनंद करें क्योंकि इस पर ये कहावत ठीक बैठती है कि बोने वाला और है काटने वाला और मैंने तुम्हें वो खेत काटने के लिए भेजा जिसके लिए तुमने परिश्रम नहीं किया औरोंने परिश्रम किया और तुम उनके परिश्रम के फल में भागी हुए उस नगर के बहुत सामरियों ने उस तरीके कहने से जिसने ये गवाही दी थी के उसने सब कुछ जो मैंने किया है मुझे बता दिया विश्वास किया तब जब ये सामरी उसके पास आये तो उससे बिनिती करने लगे के हमारे यहां रहे सो वो वहां दो दिन तक रहा और उसके बचन के कारण और भी बहुतेरों ने विश्वास किया उन्होंने उस तरी से कहा अब हम तेरे कहने ही से विश्वास नहीं करते क्योंकि हमने आप ही सुन लिया और जानते है कि यही सचमुच में जगत का उद्धार करता है फिर उन दो दिनों के बाद वो वहां से कूच करके गलील को गया क्योंकि यिश्व ने आप ही साक्षी दी के भविश्य द्वक्ता अपने देश में आदर नहीं पाता जब वह गलील में आया तो गलीली आनंद के साथ से मिले जितने काम उसने यिरुशलेम में पर्व की समय किये थे उन्होंने उन सब को देखा था क्योंकि वे भी पर्व में गये थे